नमस्कार दोस्तों, आज की क्लास में हम लोग Construction Material का पूरा फुल रिवीजन करेंगे। पहले ही मैंने फ्री ऑफ कॉस्ट पूरा आपको Construction Material पढ़ा रखा है, ठीक है ना। उसको आप लोगों ने देखा होगा, नहीं भी देखा होगा तो एग्जाम टाइम के लिए एक तरीके से क्वेश्चन आंसर का जो सेट होता है, कैसे क्वेश्चन को लिखा जाए, अटेम्प्ट किया जाए, उन सब से जुड़ा हुआ ये लेक्चर होगा। पिछले बहुत ही कम लेक्चर में मैंने पूरा Construction Material कवर किया था। ये भी बताया था कि सिविल इंजीनियरिंग के लिए कितना ही महत्वपूर्ण सब्जेक्ट है आपको आगे के लिए, क्योंकि मटेरियलिस्टिक प्रॉपर्टी को समझना बहुत ज़्यादा जरूरी है, यहीं से आपकी शुरुआत होती है, ठीक है। <clears throat> और सिविल इंजीनियरिंग में जो आप अभी आपके फर्स्ट ईयर में या अभी तक आपको जो सब्जेक्ट पढ़ाए गए हैं अभी तक, वो सब सब्जेक्ट अच्छे हैं, उनका यूज होगा, वो अप्लाइड हैं, जैसे applied mathematics, applied physics, applied chemistry, ये सब आप लोगों ने पढ़ा होगा। उसमें अंतर बस इतना है कि उनका थोड़ा बहुत एप्लीकेशन मिलेगा आपको आगे, लेकिन ये जो सब्जेक्ट है ये धीरे धीरे बढ़ते हुए आपको एक्चुअली सिविल इंजीनियरिंग की तरफ पूरा घुमाएगा, ठीक है ना। इसमें मैंने आपको बताया था, सब कुछ डिटेल में पढ़ाया है। जो कंप्लीट वीडियो है उनकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वीडियो के मिल जाएगी, जिसमें पूरा कुछ <clears throat> पूरा चैप्टर वाइज वीडियोस का लेक्चर मिल जाएगा। फ्री है आपके, अगले सेमेस्टर से थोड़े बहुत पैसे हम लोग चार्ज करते हैं, लेकिन इस सेमेस्टर में इन चीज़ों को फ्री रखा जाता है। आज की क्लास में पूरे जितने चैप्टर आपके Construction Material या Building Material हैं उनको एक साथ एक ही वीडियो में कवर किया जाएगा, with question and answer, plus लिखने के तरीकों को भी ध्यान में रखते हुए। Important Question और उनका सेशन इसी में हम लोग पूरा डिस्कशन कर लेंगे, ठीक है ना। <clears throat> जिस पीडीएफ से मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ, पीडीएफ मैं इसलिए ले रखा हूँ, देखिए मैं जनरली पीडीएफ से नहीं पढ़ाया हूँ, आपको भी पता होगा, पीछे मैंने पूरा लिख लिख के पढ़ाया था, लेकिन मैं लिख के इसलिए इसको लाया हूं ताकि आप देखें कि लिखा कैसे जाता है एग्जाम में। लिखने का तरीका भी आपको एग्जाम में आना चाहिए। मैं आपको एक चीज बता दूं, एग्जाम में अच्छे नंबर पाने के लिए इस वीडियो को पूरा देखना है, पूरा देखना है, प्लस एक कोई एक कोई पेपर लेकर के आपको उसको बैठ के लिख लेना है। जानते हो तुमको अपने तुम्हारे diploma या बीटेक के semester Exam में तुम लिखते कैसा हो इसका बड़ा मायने रखता है। इससे मतलब नहीं कि तुम्हें नॉलेज कितनी है, ये अपनी जगह पर एक बात है, नॉलेज होनी अच्छी चीज है, बट आपको यदि लिखना सही से आ रहा है तो आपके नंबर हमेशा दूसरों से अच्छे आएंगे, जान लीजिए आपके नंबर हमेशा दूसरों से अच्छे आएंगे। यानी कोई टॉपर होगा तो वो दो चीजें जानता होगा, एक नॉलेज होगी उसके पास, दूसरा वो लिखता अच्छा होगा। ये कॉमन बात है, ये चीज का हमेशा ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे कि यदि <clears throat> जिस जिस मैं आपको पढ़ा रहा हूं इस पीडीएफ से, इस पीडीएफ को आप लेना चाहते हो तो आप Civil Tech Solution के एंड्रॉइड ऐप से इस पीडीएफ को ले सकते हैं। इस पीडीएफ को आप Civil Tech Solution के एंड्रॉइड ऐप से ले सकते हैं पूरा। ये आपका एंड्रॉइड ऐप है, प्ले स्टोर पे मिल जाएगा। और ये सारे पीडीएफ और बाकी जानकारी हमारी वेबसाइट Civil Tech Solution डॉट इन पर भी बहुत सारी जानकारी आपको मिल जाती है, नोट्स वगैरह भी मिल जाते हैं। तो आप चाहें तो यहाँ से देख सकते हैं, चाहे तो एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे तो इस पर भी बहुत सारे मटेरियल, पेड कोर्सेज और बहुत कम पैसे मिल जाते हैं, ठीक है। <clears throat> मुद्दे पर आते हैं। अब शुरू करने वाले हैं हम लोग आज पूरा, और क्या क्या पढ़ेंगे उन सारी चीजों की जानकारी भी हम लोग यहाँ पे देखेंगे, पूरी सब कुछ, ठीक है ना। <clears throat> अब देखिए यहाँ पे पूरा यहाँ पे क्या क्या कहानी होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग शुरुआत करते हैं सबसे पहले कि क्या क्या पढ़ने वाले हैं। चैप्टर पूरे एक साथ आपके सामने यहाँ पर लिखे हुए आपको दिखाई दे रहे होंगे कि क्या क्या चैप्टर हैं आपके, ठीक है ना। तो इसमें सबसे पहले मैं अगर चैप्टर्स की बात कर लूँ तो सबसे पहला चैप्टर हम लोग का जो है, जिसको हम लोग कहेंगे <clears throat> वो है बिल्डिंग स्टोन, दूसरा है ब्रिक एंड टाइल्स, तीसरा चैप्टर है सीमेंट, फिर timber and wood based products, उसके बाद पेंट्स, मेटल्स और उसके बाद आपका मिसलेनियस मटेरियल। इतने चैप्टर हम लोग को एक साथ कंप्लीट करने हैं आज एक सिंगल वीडियो में, ठीक है ना। ट्रू मैराथन है, रियल मैराथन है। यदि आप वीडियो को देख रहे हैं तो एक बार खटाक से शेयर कर दीजिए, अपने दोस्तों तक पहुंचा दीजिए, लोगों तक पहुंचा दीजिए, ताकि क्या हो जाए, उनको मिल जाए लिंक, कुछ हमें भी पता चले कि कितने लोग देख रहे हैं। कमेंट्स अच्छा डालना, मजेदार कमेंट डालना, ताकि अगले सब्जेक्ट का भी इसी तरह से रिवीजन क्लास तुमको फटाक से मिल जाए, ठीक है। चलो इन चैप्टर्स में वन बाई वन हम लोग चीजों को शुरू करते हैं, ठीक है ना। अब शुरू करते हैं। सबसे पहला चैप्टर हम लोग का क्या है, बिल्डिंग स्टोन है। सबसे पहला चैप्टर हम लोग का क्या है, बिल्डिंग स्टोन है। और बिल्डिंग स्टोन में हम लोग के पास क्वेश्चन वाइज पहला क्वेश्चन हमारे पास यहाँ पर आ गया, पहला क्वेश्चन। और वो पहला क्वेश्चन क्या है आप लोग पढ़िए और देखिए कि क्या पूछ रहा है हमसे। ये बहुत ही रिपीटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बारंबार इसके बारे में पूछा गया है। क्या है हम लोग के सामने क्वेश्चन, अच्छे इमारती पत्थर की विशेषताओं का वर्णन करिए। एक अच्छा इमारती पत्थर होता है तो उसकी विशेषताएं क्या क्या होती हैं, वो कैसा होना चाहिए, उसके बारे में हम लोगों से पूछ रहा है। अब क्या वो विशेषताएं हैं, उन विशेषताओं की बात करें, दो तरीका होगा इस क्वेश्चन को लिखने का। <coughs> चाहे तो आपके पास समय है तो आप बढ़िया से लिखिए, समय कम है तो आप विशेषताओं को कम शब्दों में, जैसे अगर ये जूनियर इंजीनियर का एग्जाम होता ना, उसमें ज़्यादा लिखने की जरूरत नहीं होती है, एग्जामिनर कॉपी ठीक से चेक करता है, वो ये देखता है कि क्या करना है। लेकिन डिप्लोमा के एग्जाम में या फिर आपके सेमेस्टर एग्जाम में आपको पॉइंट्स पहले बनाना है। देखिए एग्जामिनर के पास वक्त नहीं है कि वो आपकी राम कहानी पढ़े, आप हमेशा हेडिंग तैयार रखिएगा और उसके बाद उसके बारे में थोड़ी सी जानकारी, ठीक है। अब ये सब बातें मैंने मेन क्लास में नहीं करी है, मेन क्लास में मैंने हर चीज़ को ठीक से पढ़ा के बताया, इससे जानो ऐसे करो। यहाँ पे मैं जानकारी पर कम और आपके लिखावट शैली पर थोड़ी नॉलेज पर ज़्यादा बात करूंगा, ठीक है ना।
इसमें बोला क्या गुण है अच्छे इमारती पत्थर की विशेषताएं क्या है, ये पीडीएफ पूरा ले लीजिएगा। पत्थर की संरचना यानी उसका स्ट्रक्चर कैसा है, यानी पत्थर का पिंड अस्तरित, स्तरित अथवा पत्रित यानी फोलिएटेड हो सकता है। यानी ये कैसी होती है फोलिएटेड चट्टानें, स्ट्रेटिफाइड, अनस्ट्रेटिफाइड, ये मैंने ऑलरेडी बता रखा है। लेयर में स्ट्रेटिफाइड है, अगर नहीं लेयर है उसमें तो अनस्ट्रेटिफाइड है, अदरवाइज फोल्ड्स यानी पत्तियों के रूप में चिपका हुआ है तो फोलिएटेड कहते हैं। अस्तरित चट्टानें आग्नेय चट्टानों से प्राप्त होती है, इनकी रचना, पत्थरों की रचना यानी पहली बात होती है स्ट्रक्चर, और स्ट्रक्चर में जो है वो रवेदार यानी क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर होता है या एमॉर्फस स्ट्रक्चर होता है। अस्तरित चट्टानें ठोस, अधिक कठोर और मजबूत होती हैं। अब हम लोग कहें कि अच्छे इमारती पत्थर, देखो अच्छे इमारती पत्थर उसको कहेंगे जिसकी संरचना ज्यादातर अस्तरित हो, यानी हम लोग संरचना के बारे में बताएंगे संरचना किसको कहते हैं, इतना ना लिखें तो हम बस एक लाइन लिख सकते थे। एक अच्छा पत्थर अनस्ट्रेटिफाइड, अनस्ट्रेटिफाइड यानी अस्तरित, यानी उसमें कोई स्तर ना हो, अस्तरित होना चाहिए। साथ साथ वो पत्थर मतलब देखने में उसका गठन, उसका जो बनावट है, संरचना है, उसमें लेयर या क्लीवेज ना पाया जाए तो ज्यादा अच्छा, ये चीज आप बता देंगे। तो उसके बाद आता है टेक्सचर के बारे में बात करता है। टेक्सचर, उसका टेक्सचर का मतलब होता है कि वो किन चीजों से मिलके बना है, <clears throat> उसमें रोए हैं, उसमें दाने हैं या उसमें फोल्स हैं, तीनों चीजें हो सकती हैं। तो अगर पत्थर रवेदार है, क्रिस्टलाइन है, देखिए रवेदार का मतलब होता है ऐसा पत्थर, देखो पत्थर बहुत बड़ी चीज है, वो छोटी छोटी चीजों से मिलकर बना होगा, वो छोटी चीजें हो सकता है छोटे छोटे दाने हो, तो दाने जब रहते हैं चिपके ना तो उनको अलग करना आसान होता है, लेकिन जब रेसे आपस में ऐंठ जाएं यानी रवे बने हो तो उन वो आसानी से विघटित नहीं होते हैं। यानी ऐसा पत्थर जिसका गठन कैसा हो, रवेदार हो, रवेदार मतलब क्रिस्टलाइन, साथ में होमोजीनियस हो, समांग हो, और सुसंगत का मतलब होता है एक तरीके से वर्केबल हो, उस पर काम वाम करना आसान हो, तो ऐसे पत्थर कहते हैं अच्छे पत्थर। ये सघन कणों वाले होते हैं, इनका अपक्षय कम होता है यानी ये जल्दी डीके नहीं करते हैं। साथ साथ में खुले गठन वाले पत्थरों का अपक्षय शीघ्र होता है। आग्नेय तथा कायांतरित पत्थर घने गठन वाले होते हैं, ठीक है ना। <coughs> ये इनकी बात हो रही है। ज्यादातर आग्नेय चट्टानें अच्छी होती हैं, मैं आपको मोटा मोटा बता रहा हूँ। स्तरित चट्टानें भी अच्छी हैं, लेकिन कुछ जगहों पे उनका प्रयोग उतना अच्छा नहीं है। जबकि रूपांतरित चट्टानें जो होती हैं, जिनके बारे में मैंने आपको बताया है, तीन तरह की चट्टानें होती हैं। मोटा मोटा मैंने तो चट्टानों को बताया तो बहुत सारी चीजें बताई हैं मेन क्लास में, लेकिन आप जब लिखिएगा तो आप लिखिएगा तीन तरह से वर्गीकरण। ये चट्टानों को वर्गीकरण वाला क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है, क्लासीफाई द रॉक्स. तो मैं आपको मोटा मोटा बता दे रहा हूँ रॉक को क्लासीफाई करने का जो तरीका है, ये आपने पहले इनको खत्म कर दीजिए। पहले एक चीज हुई, पत्थर की संरचना कैसी होनी चाहिए, वो पत्थर जो होता है वो अस्तरित हो और उसमें कोई खाली क्लीवेज प्लेन ना पाया जाए। दूसरी चीज, पत्थर का <clears throat> टेक्सचर यानी रमेदार हो, होमोजीनियस टाइप का पत्थर हो। इसके अलावा यदि हम लोग बात करेंगे और चीजें, दो, दो दूसरा गठन है, तीसरा सामर्थ्य। देखिए पत्थरों पर कंप्रेशन बल ज्यादा काम करते हैं, अतः अच्छे पत्थर की, मैं वही लाइन पॉइंट कर रहा हूं जो एग्जाम में आपको ज्यादा इंपॉर्टेंट तरीके से लिखनी है। अच्छे पत्थर की संपीड़न सामर्थ्य अधिक होनी चाहिए और एक अच्छे इमारती पत्थर की संदलन सामर्थ्य एक हजार केजी पर स्क्वायर सेंटीमीटर से अधिक होनी चाहिए, या इसी को लिखते हैं कि 100 न्यूटन पर स्क्वायर मिलीमीटर से अधिक होनी चाहिए, ऐसा हम लोग बोलते हैं, ठीक है ना। इसके बारे में अब मोटा मोटा कहें तो किन चट्टानों का होता है, तो आग्नेय और कायांतरित चट्टानों की सामर्थ्य अच्छी होती है। कायांतरित मैंने बोला ना, आपका आग्नेय होता है इग्नियस, इग्नियस एक होता है आपका सेडिमेंट्री और एक होता है आपका एक होता है आपका मेटामॉर्फिक, जिसको कायांतरित कहते हैं। तो एक चीज जान लीजिएगा, इसमें लेयर्स होती हैं, इसमें क्या होता है, ये स्ट्रेटिफाइड होता है, जनरली स्ट्रेटिफाइड, जबकि ये दोनों चट्टानें कैसी होती हैं, ज्यादातर अनस्ट्रेटिफाइड हो भी सकता है, ये वाला तो अनस्ट्रेटिफाइड कंफर्म है, मेटामॉर्फिक में कई बार स्ट्रेटिफाइड भी मिलता है, फिर भी ये टेम्परेचर प्रेशर पा करके काफी मजबूत हो जाता है। <coughs> तो हम लोग बात करेंगे संपीड़न सामर्थ्य किसकी अच्छी होती है, इसकी और इसकी अच्छी होती है, जबकि ये जो जिसमें लेयर होती है वो उतना अच्छा नहीं होता है, ठीक है। <clears throat> तो ये संपीड़न सामर्थ्य ये जरूर लिखिएगा कि अच्छे पत्थर की 1000 केजी पर स्क्वायर सेंटीमीटर से अधिक सामर्थ्य होती है। फिर कठोरता, चिमड़पन तथा अपघर्षण, पत्थर घिसाव में मजबूत हो, जल्दी घिसे ना। चिमड़पन मतलब उस पर जैसे मतलब कोई पत्थर दबा रहे हैं नहीं टूट रहा है, दबाने पर नहीं टूटा, आज झटका मारे टूट गया। झटका का मतलब होता है उसमें इंपैक्ट यानी चिमड़पन, घिसाव मतलब अपघर्षण, कठोरता मतलब उसमें पेनिट्रेशन या फिर <clears throat> एब्रेशन रेजिस्टेंस, ये चीजें भी उसके अंदर होनी चाहिए, क्योंकि सड़क की गिट्टी हो, रेल मार्ग की गिट्टी हो, पत्थरों का अपघर्षण प्रतिरोध आदि, क्योंकि सड़कों पर लगातार गाड़ियां चलती हैं, घिसाव होता है, अगर वो घिसने वाला पत्थर उसमें यूज कर देंगे तो दिक्कत हो जाएगा। यानी हमने अभी पत्थर के कौन कौन से गुणों को समझा अच्छे पत्थर का, एक हमने सबसे पहला पढ़ा उसका स्ट्रक्चर, दूसरा टेक्सचर, तीसरा हमने उसका पढ़ा स्ट्रेंथ, और चौथा पढ़ा ना हमने उसका हार्डनेस, इंपैक्ट एंड एब्रेशन। और उसके कौन कौन से गुण हैं जो उसको अच्छा बनाते हैं। ड्यूरेबिलिटी, आज कोई पत्थर मजबूत है कल भी रहेगा, कल भी रहेगा, तो किसी चीज का लगातार मजबूती बनाए रखना उसकी ड्यूरेबिलिटी कहलाता है। यानी हो सकता है आज कोई पत्थर बहुत मजबूत हो लेकिन समय के साथ उसमें क्या आ जाए, दिक्कत आने लगे, तो ऐसी पत्थर दिक्कत होता है। तो हमें ऐसा पत्थर चूज करना चाहिए। एक अच्छे पत्थर के अंदर ये सब धूप, वर्षा, तापक्रम आदि झेलने का क्षमता होना चाहिए, क्योंकि इसके साथ पत्थर की स्ट्रेंथ और बाकी चीजें प्रभावित होने लगती हैं, ठीक है ना। तो पत्थर का एक गुण ये भी है कि ड्यूरेबिलिटी, यानी पूछा है अच्छे इमारती पत्थर की विशेषताएं, विशेषताओं में कहेंगे कि ड्यूरेबल होना चाहिए, यानी ड्यूरेबिलिटी अच्छी होनी चाहिए। उसके अंदर संरंध्रता एवं जल अवशोषण कम होना चाहिए, क्योंकि यदि वो पानी ज्यादा सोखेगा, संरंध्रता का मतलब उसमें छिद्र हो, छोटे छोटे पोरस हो वो।
तो अगर पोरोसिटी, देखिए पोरोसिटी एंड वाटर एब्जॉर्प्शन, अगर ये दोनों ज्यादा हैं तो ये नुकसान करेगा। यानी हम लोग कह सकते हैं कि पत्थर को 10% से अधिक पानी नहीं सोखना चाहिए, ये चीज का ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। जितना ही उसके अंदर पोरोसिटी रहेगी वो पानी उतना ही अधिक सोखेगा और ऐसा पत्थर खराब भी बहुत जल्दी होगा, ठीक है। अगली चीज पत्थर का भार है। ज्यादातर पत्थर से हम उम्मीद करते हैं कि वो भारी हो, क्योंकि भारी पत्थर जब होते हैं तो रिटेनिंग वॉल है, <clears throat> ऐसा डैम वगैरह है या कोई हैवी स्ट्रक्चर हार्बर है, इन जगहों पर हैवी पत्थर यूज किए जाते हैं। प्रतिधारक दीवार यानी रिटेनिंग वॉल, बंदरगाह या फिर बांध, पुल, इन सब जगहों पर हैवी स्टोन की जरूरत पड़ती है। बहुत सारी चीजें आप अभी नहीं जानते हैं, जैसे इन स्ट्रक्चर को अभी आप नहीं पढ़े, अभी आपको मिला ही नहीं होगा, लेकिन चिंता मत करिए, अगर Ashwini Sharma बने रहे तो आपको सब मिलेगा, ठीक है ना। तो इसलिए बिंदास रहिए, ये सब के बारे में पोस्टमार्टम कर दिया जाएगा अगले कुछ सेमेस्टर में। बाकी यार देखो, ऐसे पढ़ते रहो, एग्जाम देते रहो, लेकिन अगर जानना है तुमको, खोपड़ी में चीजें बैठानी है, तो इस बंदे की उम्र पे मत जाना। उम्र भी ज्यादा है, बस थोड़ा सा मेंटेन रखता हूँ, उम्र पे मत जाना। जबरदस्त चीजें तुमको सिविल इंजीनियरिंग में मिलेंगी इस चैनल पे। खास करके मैं अपनी बात करता हूँ, बहुत समय दिया है मैंने इस फील्ड में, बहुत ज़्यादा। जब जब ये मूछें थोड़ी थोड़ी आई है ना, जब नहीं आई थी तब से पढ़ा रहा हूँ, बस इतना जान लेना। <clears throat> तो ये भार इसका अच्छा होना चाहिए पत्थर का। उसके बाद हम लोग यदि बात करें भार के अलावा, तो इसके अंदर वर्केबिलिटी, यानी देखो पत्थर कोई कितना भी अच्छा हो, लेकिन यदि उसके अंदर वर्केबिलिटी नहीं है, वर्केबिलिटी का मतलब समझते हो, ये तुमको बाद में बहुत मिलेगा। वर्केबिलिटी यानी होता है, ये केवल यही पत्थर में नहीं, वर्केबिलिटी कंक्रीट की, वर्केबिलिटी पेंट की, किसी भी चीज में वर्केबल का मतलब होता है कि इस पर काम करना आसान हो। लाइक पत्थर बहुत बढ़िया है लेकिन इसका कुछ हो ही नहीं सकता, ये इतना ज्यादा कठोर है कि हम इसको काट छांट के अपने आकार में ढाल ही नहीं सकते। तो जब वर्केबिलिटी नहीं रहेगी ना, अब कोई चीज बहुत ज्यादा वर्केबल हो जाए ना तो इसका मतलब वो कमजोर है, ये भी एक दिक्कत है। वर्केबिलिटी और स्ट्रेंथ एक दूसरे के पूरक होते हैं, एक साथ दोनों नहीं मिलती है। ये होना चाहिए कि स्ट्रेंथ अच्छी खासी हो, उसके बाद वर्केबिलिटी भी उसके अंदर थोड़ी हो ताकि काम भी उस पर किया जा सके। यानी <clears throat> इसको दीवार में टिकाने के लिए इसकी काट छांट, छटाई, गड़ाई, घिसाई, पॉलिशिंग इत्यादि जरूरी है। इस वजह से हम लोग कहते हैं कि इसे वर्केबल भी होना चाहिए। साथ साथ इसकी अग्नि प्रतिरोधकता, अग्नि प्रतिरोधकता का मतलब होता है कि ये पत्थरों के अंदर एक खराब गुण होता है, पत्थरों के अंदर एक खराब गुण होता है, और वो खराब गुण है, ईंटों के कंपेयर में पत्थर एक ही मामले में मार खाते हैं, हमेशा ईंट से मजबूत रहेगा।
इसलिए लोग अब ईंटों का घर बनाते हैं, क्योंकि उपलब्धता पत्थरों की एक तो कम है, दूसरा अगर पत्थर के अंदर एक कमी पूछा जाए कि वो किस मामले में पीछे है, चलो उपलब्ध है दोनों, ईंट भी उपलब्ध है पत्थर भी उपलब्ध है ज्यादा, तो फिर हम किसका यूज करें। तो ये चीज हमेशा ध्यान रखिएगा, पत्थर के अंदर अग्नि प्रतिरोधकता नहीं होती, हीट पाके पत्थर ज्यादा एक्सपेंड करता है, हीट का ट्रांसफर तेज करता है, गर्म जल्दी होता है, चटक के टूट सकता है गर्मी पा करके, क्योंकि कहीं ना कहीं इसमें भी रस होता है, सैप होता है। पत्थरों के अंदर एक रस होता है जिसको खदानी रस यानी क्वेरी सैप बोलते हैं। वो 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 जो चिपचिपा सा पदार्थ पत्थरों के अंदर पाया जाता है उसको क्वेरी सैप बोलते हैं। वो चटकता है तो टूट जाता है पूरा पत्थर। तो उसकी अग्नि प्रतिरोधकता और विद्युत कुचालकता दोनों क्या होता है, पत्थर की अग्नि अथवा सीधे तापमान पर शीघ्र चटक जाते हैं, यानी तापमान मिलने पे इनमें चटकन जल्दी होती है, टूटते जल्दी है, ठीक है। अच्छा इमारती पत्थर विद्युत का कुचालक, यानी उसके अंदर विद्युत का कुचालक होना चाहिए, इलेक्ट्रिक ट्रांसफर ना करे, साथ साथ <clears throat> होना चाहिए। स्लेट और संगमरमर विद्युत के अच्छे कुचालक होते हैं। संगमरमर जानते हैं ना आप, मार्बल वगैरह जो घरों में फर्श लगाते हैं आप अपने मार्बल के, उस पर इलेक्ट्रिसिटी कम कंडक्ट होती है या सबसे कम कह सकते हैं, कुचालक कह सकते हैं। उसके बहुत सारे स्विच वगैरह बनते हैं ताकि, क्योंकि वो ना गर्म होते हैं जल्दी, ठंडा रहता है। मार्बल का लोग फर्श लगवाते हैं, ठंडा रहेगा, क्योंकि वो हीट और इलेक्ट्रिसिटी दोनों का ही नॉन कंडक्टिव मटेरियल होता है, ठीक है। इसके अलावा पत्थर का रंग रूप, जैसे ग्रेनाइट पत्थर है, रंग रूप के लिए बहुत फेमस है। आज भी घरों में अगर कोई काम करना होता है, सुंदरता वाले पत्थर लगवाने पड़ते हैं या किचन के स्लैब वगैरह लगाने पड़ते हैं, तो लोग कहते हैं ग्रेनाइट लगवाइए। रीजन, क्योंकि ग्रेनाइट का कलर अच्छा होता है, उसका अपीयरेंस सुंदर होता है। तो पत्थर का रंग रूप आकर्षक होना चाहिए। प्राकृतिक पत्थर अनेक रंगों में मिलते हैं। अधिकतर यादगारी व ऐतिहासिक भवनों इनमें प्रयुक्त पत्थरों के रंग से प्रसिद्ध, जैसे आगरा का सफेद संगमरमर से बना हुआ ताजमहल। यानी अगर बात करें कि अगर अगर ताजमहल केवल सामान्य पत्थर का होता तो उतना फेमस नहीं होता, लेकिन <clears throat> वही ताज बना किससे, मार्बल से, वो भी व्हाइट मार्बल से, जिसकी चमक, जिसकी खूबसूरती आज तक बरकरार है, ठीक है। लास्ट चीज आती है उपलब्धता तथा लागत, यानी जो भी पत्थर, एक अच्छा पत्थर वही कहा जाएगा जिसके अंदर ऊपर के सारे गुण हो, वो अपीयरेंस अच्छा हो, उसकी अग्नि प्रतिरोधकता अच्छी हो, लेकिन वो मिलबे ना करे, अवेलेबल ही ना रहे। देखिए, कॉस्ट कम हो और आसानी से अवेलेबल हो, ये हर एक Construction Material का एक गुण है। कोई पूछे कि एक अच्छा ईंट क्या होगा, अरे भैया ईंट भी वही हो जो उपलब्धता हो, कोई भी चीज कितनी भी अच्छी रहे लेकिन उपलब्ध नहीं है तो फिर वो हमारे लिए एक अच्छा मटेरियल नहीं है। वांछित पत्थर के लिए उपयुक्त चट्टानों से हर जगह उपलब्ध नहीं है, दूर से पत्थर लाने पर पर्याप्त परिवहन व्यय आता है और दिक्कत पड़ती है, इसलिए यह महत्वपूर्ण है कि पत्थर सस्ता तथा आसानी से उपलब्ध हो। तो I hope आपको पत्थरों की, अच्छे पत्थर की क्वालिटी अच्छे से समझ में आ गई होगी।
अब बात करते हैं हम लोग कि अगला क्वेश्चन स्टोन से क्या पूछता है हम लोगों से, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन क्या पूछा, अगला क्वेश्चन पूछा कि पत्थरों का, और इसके इस अगले क्वेश्चन से पहले मैं आपको चीज एक बताना चाहता हूं। यहाँ पे थोड़ी सी जगह हमारे पास, हम लोग पत्थरों का क्लासिफिकेशन देख लेते हैं। तो जब भी पूछो कि पत्थरों का वर्गीकरण कीजिए यानी क्लासिफिकेशन कीजिए, तो आप कैसे करेंगे? तो क्लासिफिकेशन में हमेशा ध्यान रखिएगा कि आप तीन तरह से पत्थरों को निम्न तीन आधारों पर बांटा जा सकता है, ऐसे लिखेंगे, पत्थरों को निम्न तीन आधारों पर बांटा जा सकता है। पहला <clears throat> भूगर्भीय वर्गीकरण या उत्पत्ति के आधार पर, जिसको बोलते हैं जियोलॉजिकल, क्या बोलते हैं, जियोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, यानी इसको बोलते हैं उत्पत्ति के आधार पर वर्गीकरण। दूसरा आपका होता है फिजिकल, फिजिकल, और तीसरा होता है आपका केमिकल। और यहाँ पर जियोलॉजिकल, फिजिकल और केमिकल अगर हम लोग बात कर ले यहाँ पे, तो जियोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में चट्टानों को तीन वर्गों में बांटा गया है। अब देखो मैं हिंट कर रहा हूँ, इसमें लिखने के लिए तुम एक एक दो दो लाइन बढ़ा के लिख सकते हो। जियोलॉजिकल में तीन होती है, एक होता है इग्नियस यानी आग्नेय चट्टान, एक होता है सेडिमेंट्री यानी स्तरित, इसको बोलते हैं तलछटी चट्टाने या अवसादित चट्टाने, और तीसरा होता है मेटामॉर्फिक यानी रूपांतरित या कायांतरित चट्टाने, मेटामॉर्फिक यानी रूपांतरित या कायांतरित चट्टाने। फिजिकल क्लासिफिकेशन की यदि हम लोग बात करें तो फिजिकल क्लासिफिकेशन में होता है जिसको बोलते हैं भौतिक वर्गीकरण। इसमें स्तरित यानी स्ट्रेटिफाइड, इसमें बोलते हैं स्ट्रेटिफाइड यानी बोलते हैं इसको स्तरित चट्टाने, और दूसरा होता है आपका अनस्ट्रेटिफाइड यानी इसको बोलते हैं हम लोग अस्तरित चट्टाने। इसमें एक फोलिएटेड भी होता है, नहीं भी लिखेंगे तो चलेगा, अस्तरित। और तीसरा होता है केमिकल, इसमें होता है आर्गिलेसियस यानी मृतिकामय चट्टाने, मतलब रासायनिक रूप से उसमें क्या पाया जा रहा है, आर्गिलेसियस यानी मृतिकामय चट्टाने। दूसरा होता है आपका <clears throat> कैलकेरियस यानी चूनामय चट्टाने, और तीसरा होता है आपका सिलिसियस यानी सिलिकामय चट्टाने। यहाँ पे एक चीज ध्यान रखिएगा, चट्टाने आग्नेय, अवसादी या फिर रूपांतरित हो सकती हैं। आग्नेय चट्टाने वो चट्टाने होती हैं जो मैग्मा, जो पृथ्वी पर पिघला हुआ मैग्मा आता है उसके जमने से जो चट्टान बनती है वो आग्नेय चट्टान। अब इस पर हम और बातें की हैं कि वो गहराई पे जमती है तो क्या कहते हैं, बाहर आ जाती है तो क्या कहते हैं, लेकिन वो सब यहाँ मत लिखिएगा आप, याद है तो लिख देंगे तो अच्छी बात है, नहीं तो कोई बात नहीं। अवसादित चट्टानें वो होती हैं जो आग्नेय चट्टानों के कटाव से और उसके डिपॉजिट से बनती हैं। आग्नेय चट्टानें पानी से, धूप से, धूल से परिवहित होकर दूसरी जगह पर इकट्ठी होकर नए चट्टान का निर्माण करती हैं, उनको हम लोग अवसादी चट्टानें कहते हैं। लेकिन जब कोई आग्नेय चट्टान या अवसादी चट्टान लंबे समय तक पृथ्वी के अंदर दब जाए, भूकंप वगैरह से उलट पलट हो जाए पृथ्वी और दब जाए उसके अंदर, <clears throat> तो उससे एक नई चट्टान का निर्माण होता है जिसे कायांतरित चट्टान कहते हैं, और चट्टानों का रूप रंग फिजिकली बदल चुका होता है, ठीक है।
फिजिकली अगर चट्टानों को बांटें, ये तो उत्पत्ति ऐसे हुई इनकी, उस आधार पर तीन हुआ। फिजिकली या तो चट्टानों में <clears throat> स्तरित मतलब लेयर होती हैं, और या तो चट्टानें उनमें जिनमें कोई लेयर ना पाया जाता उनको अस्तरित चट्टानें कहते हैं। अब देखते हैं कि चट्टान के अंदर पाया क्या जा रहा है। यदि मृतिका की मात्रा ज्यादा है तो उसको आर्गिलेसियस रॉक कहेंगे, यदि उसके अंदर चूना की मात्रा है तो उसे कलकेरियस रॉक कहेंगे, यदि उसके अंदर सिलिका की मात्रा है तो उसे सिलिसियस रॉक कहेंगे। ये हमने एक और क्वेश्चन आपको लगे हाथ करा दिया क्लासिफिकेशन ऑफ रॉक का, ठीक है ना। इसी तरीके से तीसरा क्वेश्चन हम लोग के सामने आया हुआ है, पत्थरों के खनन स्थल का चुनाव करते समय सावधानियां लिखें। यानी कहीं पर भी पत्थर आप वैसा करना चाह रहे हैं, यहाँ से पत्थर निकालना है, ठीक है ना, और आप उस जगह पे विस्फोट वगैरह कराना चाह रहे हैं, खनन वगैरह कराना चाह रहे हैं, उस स्थिति में क्या सावधानियां रखेंगे आप? तो खनन स्थल जहां आप बनाएंगे, जहां से पत्थर निकालना है, क्या क्या सावधानियां रखेंगे? खनन में वर्षा जल नहीं रुकना चाहिए, मतलब जहां से पत्थर निकालना है वहां पानी बारिश का रुके, ये सही नहीं है। <clears throat> विस्फोटन कार्य प्रातःकाल अथवा देर सायकाल नहीं करना चाहिए, बहुत सवेरे सवेरे या एकदम शाम को विस्फोट नहीं करना। पत्थर को जब निकाला जाता है ना तो विस्फोट कराया जाता है, ठीक है। तो विस्फोट एकदम सवेरे सवेरे कर दें, पता ना चले कौन कहाँ है काम। कुछ लोग अपना नित्य क्रिया मूल्य उस समय मत करिए, हो सकता है एक्टिव ना रहे लोग, ठीक है ना। एक पारी में दस छिद्रों से अधिक में विस्फोटन नहीं किया जाएगा, विस्फोटन एक के बाद एक होना चाहिए, सभी विस्फोट एक साथ नहीं होने चाहिए। यानी जब पत्थरों को तोड़ा जाता है ना तो जगह जगह पर ड्रिल करके, ये सब मैंने पढ़ाया हुआ है, ड्रिल करके <clears throat> उसमें बारूद भरा जाता है या फिर डायनामाइट भरा जाता है, उनको विस्फोट कराते हैं, चट्टान में विस्फोट होता है, चट्टान टूट जाती है, उसी पत्थर को हम लोग पत्थर के रूप में यूज कर लेते हैं। ये विस्फोटन कराते समय एक साथ दस ड्रिल करें और बारी बारी से सबको उड़ा दें, ये तरीका है, एक साथ नहीं। विस्फोटन कार्य अधिकृत एवं प्रशिक्षित कर्मचारी की देखरेख में होना चाहिए, मतलब एक ट्रेंड आदमी होना चाहिए एक्सप्लोजन कराने के लिए। विस्फोटन क्षेत्र के 200 मीटर के घेरे में लाल झंडी लगा देनी चाहिए, यानी जहां विस्फोट होने वाला है उसके 200 मीटर चारों तरफ घेरे में लाल झंडा लगाइए कि इसके अंदर एंट्री बैन है, नहीं जाना है किसी को, क्योंकि आप नहीं जानते हैं <clears throat> पहाड़ी क्षेत्रों में लोग पता नहीं इधर उधर कहीं कोई पड़ा हुआ है, कोई हल्का पत्थर तोड़ रहा है, उसी में आप विस्फोट करा दिए, अगला मर जाए दब के, गिरता है तो कहाँ तक जाएगा कोई जानता है। तो पहाड़ों पर हमेशा लाल झंडी। दूसरा, सायरन बजाकर यानी भोंपू बजाकर निकटवर्ती क्षेत्र के लोगों को पूर्व सूचना देनी चाहिए और अनाधिकृत लोगों के विस्फोटन क्षेत्र में प्रवेश पर रोक लगा देना चाहिए। मतलब कोई भी वहां आए जाए ना रोक, जैसे कंस्ट्रक्शन साइट पे जहां बिल्डिंग विल्डिंग बनती है, मजदूर वगैरह चढ़े हुए हैं, तो तरीका यह है कि कोई भी जो उससे रिलेटेड काम करना हो वहां ना जाए, क्योंकि चोट लग सकती, गिर सकता है। कई बार कोई ईंट फेंकने जा रहा था, गिरने वाला था, कहा गया हाँ गिरा रहे हैं दो मिनट में, गिराने जा रहा है तब तक कोई आदमी घूमते टलते पहुंच गया। ये चीज नहीं होनी चाहिए। तो स्थल चयन के समय ये सावधानियां आपको बरतनी चाहिए। ये दोनों तीन क्वेश्चन मैंने स्टोन के आपको बताया अभी तक, तीनों आप तैयार रखिएगा अच्छे से, ठीक है ना। अब अगला अगला क्या हम लोगों से पूछ रहा है, पत्थरों के टेस्ट वगैरह से रिलेटेड क्वेश्चन कई बार आ जाते हैं। यानी <clears throat> आगे अभी इसके बारे में चार पॉइंट हमने लिखे सायरन बजाकर, और कुछ और पॉइंट है उनको भी देख लीजिए आप, ठीक है। वो पॉइंट क्या क्या है उनको भी देखिएगा। कह रहा कि बारूदी सामग्री भरे छिद्रों के पास से पलीता वाला यानी फ्यूज मैन के अतिरिक्त अन्य सभी श्रमिकों को हटा देना चाहिए। आप जानते हैं जब ड्रिल किया जाता है और उसमें गन पाउडर या कोई चीज भरी जाती है तो उससे एक वायर निकाला जाता है, उसी वायर में आग लगाते हैं और वो क्या करता है, विस्फोट कराता है। तो जो वायर लगाता है वो एक ही आदमी बस वहां जाए, बाकी लोगों को हटा दीजिए। सभी पलीतों की निर्धारित लंबाई रखनी चाहिए। पलीता मतलब होता है फ्यूज वायर जिसको बोलते हैं। फ्यूज वायर ऐसा होता है कि वो एक समान क्रम से जलता है, जैसे उसके जलने की दर एक सेंटीमीटर पर सेकंड होती है। एक सेकंड मतलब एक सेकंड में वो केवल एक ही सेंटीमीटर जलेगा। यानी कि आग लगाएं, जब वो पकड़ने लगा भागना तब तक विस्फोट हो गया। काफी लंबा रखा जाता है ताकि वो जले आराम से, तो ये खास तरह का तार होता है, ठीक है। <clears throat> अविस्फोटित छिद्रों यानी मान लीजिए कहीं पर हम आग लगाए हैं, पलीता जला, अरे यार देर हो गया तो जल जाना चाहिए था, हट गए हम वहां से, जल जाना चाहिए था, लेकिन नहीं जला, यानी उसको बोलते हैं एक्सप्लोजन नहीं हुआ। तो कम से कम आधा घंटा तक प्रतीक्षा करने के बाद ही उस पर आगे की कार्रवाई की जाएगी। अविस्फोटित छिद्रों में पानी भरकर निशान लगा देना चाहिए और इसके बगल में नया छिद्र करके विस्फोट करना चाहिए। नए छिद्र में विस्फोट होने पर पुराने छिद्र में भी विस्फोट हो जाएगा। नहीं, कई बार लगाते हैं हम लोग गन पाउडर वगैरह भरते हैं लेकिन विस्फोट होता नहीं, तब दिक्कत हो जाती है। विस्फोटन क्षेत्र में प्राथमिक उपचार यानी फर्स्ट एड की व्यवस्था होनी चाहिए। यानी ये सब सावधानियां वो हैं जो खनन के दौरान आपको अपनानी पड़ती है, इस चीज का ध्यान रखिएगा। खनन के दौरान ये सब चीजें आपको अपनानी पड़ती हैं, ठीक है। अगली चीज जो है, आगे आप लोग को जो क्वेश्चन पूछा गया है वो भी देखा जाए हम लोग क्या क्या पूछा गया है। बोला है <clears throat> कि उत्खनन की विधियों को समझाइए। बोला गया हम लोग से क्वेश्चन में कि उत्खनन की विधियों को समझाइए तथा खुदाई में <clears throat> तथा खुदाई में प्रयोग होने वाले औजारों का विवरण दीजिए। देखिए औजारों का विवरण है डायग्राम वाला क्वेश्चन, औजारों के डायग्राम बनाने पड़ेंगे। तो वो आप गैंती है, छेंदी है।
तमाम चीजें उसमें लगती हैं, ठीक है ना। तो उनका आप डायग्राम बना करके बना सकते हैं, लेकिन वैसे क्वेश्चन अगर आ गए तो कोशिश करिएगा दूसरा कर लीजिए, ठीक है ना। समय लगता है उसमें, छोटे छोटे हैं, ऐसा नहीं कि बहुत अच्छा डायग्राम बनाना है, लेकिन खाली अगर उत्खनन की विधियों को पूछा तो ये भी कई बार पूछता है और पांच नंबर में पक्का होता है। तो <clears throat> खनन की कितनी विधियां, एक हस्त खुदाई है, दूसरा आपका हीटिंग है, तीसरा फन्नी या पच्चड़ विधि, नलिका विधि और विस्फोटन। मैं हल्का हल्का सबको समझा रहा हूँ, ठीक है। <clears throat> पहला हस्त खुदाई यानी डिगिंग, इसमें औजारों की मदद से हाथ से मैनुअली क्या करते हैं मजदूर लोग, खोदते हैं, या जैसे पत्थर पड़ा है चट्टान, उससे हाथ से मैनुअली खोद खोद के निकालना बहुत ही समय लेवा और श्रम साध्य विधि है पत्थर निकालने की। पत्थर निकालने की सबसे ज्यादा समय लेने वाली सबसे स्लो मेथड है कौन, हस्त खुदाई विधि, ठीक है ना। तो यहाँ पर हम लोग बस इतना बोल दें, यह बहुत विधि धीमी है और श्रम साध्य है। खुदाई के लिए गैंती, सब्बल, हथौड़ा इत्यादि प्रयोग किए जाते हैं। तो ये पढ़ेंगे आप ना, तो जो मैं बोला हूँ वो बातें इसको समझाता रहा हूँ, ठीक है ना। उसके बाद दूसरा है तापीय विधि। तापीय विधि में किया जाता है कि जिस पत्थर को तोड़ के अलग करना हो उस पत्थर पर क्या किया जाता है, पूरा रख करके घास फूस उस पर लगा दी जाती है आग, और आग लगाने से पत्थर क्या होता है, गर्म होता है और चटक के अपने आप ही टूट जाता है। बात समझ में आ रही ना? यानी ऐसा पत्थर जो अपने आप चटक के टूट जाए तो वैसी केस में हम लोग कहते हैं कि ये क्या है, <clears throat> इसको हम लोग हीटिंग मेथड से किए हैं। चट्टान से छोटे पिंडों में पत्थर प्राप्त करने के लिए काफी सरल विधि है। ताप बढ़ने से पत्थर भी अन्य पदार्थों की भांति फैलता है, इसी तथ्य पर तापी विधि आधारित है। चट्टान के ऊपर लकड़ी, झाड़ियां, घास फूस रखकर कई घंटे तक लगातार आग जलाई जाती है। आग के कारण चट्टान ऊपरी भाग गर्म होकर फैलता है जबकि निचला भाग ठंडा है। जैसे चट्टान काफी भारी है, ऊपर आग लगाया तो ऊपर फैल रहा है और नीचे वाला अंदर, जैसे बड़ा पत्थर है तो अंदर ठंडा रहेगा, सतह पे गर्मी हो गई, तो उसकी वजह से ये चट्टान क्या होगा, भद्दी ध्वनि के साथ चट्टान मुख्य भाग से अलग हो जाता है। यानी ये आपका कौन सा मेथड है, ये आपका <clears throat> उत्खनन की हीटिंग मेथड है। अब यदि हीटिंग मेथड के बाद यदि हम लोग बात करें तो अगला है फन्नी या पच्चड़ विधि, यानी वेजिंग मेथड इसको बोलते हैं, बाई वेजिंग। इसमें क्या किया जाता है, पत्थर का ये चट्टान मान लीजिए ऐसा बड़ा सा टुकड़ा है, तो इसमें ना ड्रिल करके लकड़ी ठोक दी जाएगी, फिर ड्रिल करके लकड़ी, फिर ड्रिल करके लकड़ी, ड्रिल करके जगह जगह पर जब ऐसे ड्रिलिंग कर करके लकड़ी का खूंटी ठोका जाता है तो इसको ठोकते रहना, तो ये बड़ा सा ब्लॉक पूरा कट करके निकल आएगा बाहर। यानी मृदु स्थिति यानी नरम चट्टान हो और दरार खाई चट्टानों को फन्नी विधि से सफलता से तोड़ा जा सकता है। चट्टान की दरार 10 से 15 सेंटीमीटर के अंतराल पर लोहे की कुंद सिरे यानी ब्लंट एज वाली फन्नी रखकर इन्हें घन की चोट से चट्टान में ठोक दिया जाता है, जिससे दरार अधिक चौड़ी और गहरी हो जाती है और चट्टान उस रेखा पर चटक कर मुख्य पिंड से अलग हो जाती है। फिर सब्बलों से चटके हुए भाग को अलग करके छोटे बड़े खंडों में तोड़ लिया जाता है। जैसे ये इसको ठोकते गए हम, इसमें कई सारे ड्रिल कर के और इसमें ठोकते गए थोड़े से, एक टाइम पे ये पूरा क्रैक कर जाएगा और फिर उसके बाद तोड़ के अपने अनुसार इसको बदलनी है। तो हमने विधियों के दिन नाम लिखे हैं तो सबसे पूरी विधियों के नाम ऊपर लिखे थे। पहला था डिगिंग, दूसरा है हीटिंग, तीसरा है वेजिंग। वेजिंग के बाद चौथा आपका चैनलिंग और पांचवा आ जाएगा आपका एक्सप्लोजन। यानी इतने सारे मेथड आपके हैं। बात करें अगला मेथड, तो अगला जो होता है इसमें देखिएगा नलिका विधि, चैनलिंग मेथड। जब पत्थरों के चैनलिंग में होता क्या है, ब्लॉक अगर बड़े बड़े पत्थर का बड़ा बड़ा, देखो विस्फोटन का सबसे बड़ा नुकसान यह है कि टूटेगा तो सब टूट जाता है। अब संगमरमर यदि तुम्हें निकालना है, संगमरमर की चट्टान है उससे पत्थर निकालना है, तो तुम क्या करो, वहां ब्लास्ट करा दोगे ले जा करके? ब्लास्ट नहीं कराते हैं, उसको काटते हैं, जिस आकार में चाहिए उस आकार के काटते हैं, क्योंकि बड़े बड़े तुक्कर पत्थरों को जोड़ा थोड़ी जा सकता है कि फेविकोल लगा के जोड़ रहे हैं, मतलब जोड़ा जा सकता है बट ये कि हमको ब्लॉक बड़ा मिलना चाहिए पत्थर का, ठीक है। तो यहाँ पे बड़े माप के पिंड यदि चाहिए ब्लॉक के लिए तो नलिका विधि अपनाई जाती है। इस विधि में चट्टान के ऊपरी सतह पर लंबी एवं कम चौड़ी तथा पर्याप्त गहरी नलियां काट ली जाती है। नाली काटने के लिए मशीन जिसे चैनलर कहते हैं का प्रयोग किया जाता है। इस नली में फन्नियां ठोककर चट्टान का भाग मुख्य पिंड से अलग कर लेता है। इस तरह चट्टानों को तोड़ने के लिए कम श्रमसाध्य तथा उपयुक्त विधि, मतलब बड़ा सा चट्टान रहे ऐसे पूरा, तो इसमें ना ऐसे पतली पतली नालियां, कम गहराई वाली ऐसे नालियां काट ली गई, फिर इधर से काट लिया गया नाली, तो जब दोनों को काट लेंगे तो फिर इनको ठोकेंगे तो ये पूरा पार्ट क्या होता है, अलग निकल आता है, इसको बोलते हैं चैनलिंग। और लास्ट आता है विस्फोटन विधि यानी बाई ब्लास्टिंग। पत्थरों को बड़े पैमाने पर प्राप्त करने के लिए इस विधि का प्रयोग किया जाता है। बड़े पैमाने पे तो मात्रा बड़ी हो, एक गहरे छिद्र में बारूद डालकर चट्टानों को जला दिया जाता है। बात समझ आ रही ना? तो ये सब था पूरा आपका विधि पत्थरों का। अब लास्ट चीज आता है पत्थरों के विभिन्न परीक्षणों को लिखें, इनमें किसी एक को समझाइए। यानी पत्थर के जितने परीक्षण हैं उन सबको लिखिए और किसी एक को समझाइए। आप जानते हैं पत्थर पर बहुत सारे टेस्ट किए जाते हैं, ठीक है। पत्थर के अंदर जितने गुण होते हैं वो सारे उसके टेस्ट में है, समझिए। देखिए गुण और टेस्ट एक ही होते हैं। जब पत्थरों का गुण पूछा तो आपने बोला कि इसकी सामर्थ्य 1000 केजी पर स्क्वायर सेंटीमीटर से अधिक होनी चाहिए, यानी ये टेस्ट भी तो है, संदलन सामर्थ्य परीक्षण यानी कंप्रेशन स्ट्रेंथ टेस्ट भी करना पड़ेगा, तभी तो सामर्थ्य पता चलेगी। जब भी क्वालिटी पूछे तो यदि आपको टेस्ट याद है ना तो अच्छा रिजल्ट बता दीजिए। क्वालिटी पूछे तो टेस्ट, मान लीजिए आपने याद किया कि पत्थर पे इतने चार टेस्ट होते हैं, तो वाटर एब्जॉर्प्शन टेस्ट होता है, अच्छा, यानी अच्छा वाटर एब्जॉर्प्शन तब होगा जब 10% से कम हो, तो गुण भी तो हुआ कि 10% से कम वाला अच्छा पत्थर होगा। टेस्ट का रिजल्ट याद है तो गुण भी याद है, समझिए। पत्थरों के इतने सारे टेस्ट हैं। सबसे पहले पत्थरों का इकाई भार यानी भारीपन जानने के लिए टेस्ट किया जाता है, specific gravity of test stone.
स्पेसिफिक ग्रेविटी टेस्ट मतलब होता है जो स्टोन भारी होगा उसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी ज्यादा होगी। अभी स्पेसिफिक ग्रेविटी क्या होती है आप जानते होंगे, पानी की तुलना में कोई चीज, कोई भी चीज, जैसे मैं मैं बोलूं कि लोहे का स्पेसिफिक ग्रेविटी कितना है, तो मैं आपको बता दूं 7.85 के आसपास। स्टील का मैं बता रहा हूं, लोहे का नहीं, सात से आठ के बीच में लोहे का होता है। स्टील जो होता है उसका 7.85 लिया जाता है, ठीक है। इसका मतलब है पानी अगर इतना पत्थर, इतना लोहा और इतना पानी लें दोनों, तो इसकी तुलना में, पानी की तुलना में ये लगभग सात दशमलव आठ पाँच गुना ज्यादा भारी होगा, ठीक है ना। इसी तरीके से जल अवशोषण परीक्षण भी पत्थरों का किया जाता है, यानी वो पानी कितना सोख रहा है। इन परीक्षणों से पत्थर के बहुत सारे गुणों की क्या मिलती है, जानकारी मिलती है। तो उसके बाद आता है आपका चिरस्थायी परीक्षण या टिकाऊपन ज्ञात करने के लिए ड्यूरेबिलिटी टेस्ट किया जाता है। इसको एक केमिकल में डुबा के ये सब मैं पढ़ा चुका हूँ। कठोरता परीक्षण, यानी ये सब पूरा टेस्ट नहीं पूछता है, कोई एक आध टेस्ट आपको लिखने के लिए आएगा, या जैसे बोला ना कि सभी परीक्षणों का नाम लिखिए, किसी एक को समझाइए। कठोरता परीक्षण कितना हार्ड है, मो स्केल पर कठोरता मापी जाती है, नाखून से और चाकू से खुरच करके, याद करिए ये वाला है। अपघर्षण परीक्षण, इसके लिए लॉस एंजलिस मशीन में या डोरी टेस्टिंग मशीन जिसपे कुम्हार का चक्के की तरह था घुमाते थे तो देखते थे कितना घिसा हुआ है, 20 minus loss in weight divided by three formula होता था। समघात परीक्षण, ये आपका इंपैक्ट टेस्ट जानने के लिए 14 केजी का हथौड़े को पत्थर के सैंपल के ऊपर पटका जाता है, देखते हैं कि कितनी आघातों में ये पत्थर टूटा। फिर आता है सन्निघर्षण परीक्षण, घिसन या चिमड़पन के लिए, जिसको एट्रिशन टेस्ट बोलते हैं। <clears throat> एट्रिशन टेस्ट सड़क की गिट्टी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट टेस्ट था, जिसमें एक 45-45 डिग्री पर इंक्लाइंड कुछ सिलेंडर थे, उसमें पत्थर की गिट्टी भर के उनको घुमाया जा रहा था, देखते थे कितना लॉस हुआ है। संदलन सामर्थ्य परीक्षण यानी संपीड़न सामर्थ्य के लिए क्रशिंग स्ट्रेंथ करते हैं, पत्थर का क्यूब बनाते हैं 50 50 सेंटीमीटर का, इसका क्यूब और 50 सॉरी 5 सेंटीमीटर का इसका क्यूब बना के पत्थर का पांच गुणा पांच गुणा पांच का, उसके ऊपर टेस्ट करते हैं और पता चलता है आपको क्या कि इसकी संदलन सामर्थ्य कितनी। ये सब टेस्ट जो है आप हल्का फुल्का पढ़े होंगे रिवीजन में, खाली इनका किसी एक के बारे में जानना है। और उसके बाद आपका आता है अम्लीय परीक्षण, यानी अगर पत्थरों को जैसे ताजमहल के ऊपर एसिडिक रेन होती है तो उसका रंग खराब हो रहा है, ठीक है ना, तो वो रंग सही इसका कैसे होगा, <clears throat> मतलब रंग उड़ेगा कि नहीं ये जानने के लिए उसको पहले ही कुछ एसिड टेस्ट करके पता कर लिया जाता है। फिर आता है कणों का आपसी बंधन ज्ञात करने के लिए सीमेंटेशन टेस्ट किया जाता है कि पत्थर मजबूती से जुड़ा तो रहेगा, जल्दी खराब तो नहीं होगा। और इतने सारे टेस्ट में से किसी एक टेस्ट को आपको पत्थर के समझा देना है, आप समझा लेंगे बड़े आराम से। कौन सा पत्थर समझाना है आप बताइए इसमें से, ठीक है ना।
बोला किसी एक को समझाइए, और किसी एक को समझाने के लिए मैंने हल्का फुल्का तो सबके बारे में बताया, लेकिन किसी एक को यदि आपको लिखना हो किसी एक पत्थर को, तो इनमें से कोई भी एक टेस्ट, सबसे यही वाला टेस्ट आसानी से है। इसके लिए सबसे सरल तरीका है पत्थरों का जल अवशोषण ज्ञात करने के लिए, या फिर आपका इकाई भार ज्ञात करने, सभी आसान है, कोई एक नहीं है। जो आपको अच्छा लिख लिख लीजिए। कठोरता ज्ञात करने के लिए हार्डनेस टेस्ट किया जाता है, आप घर से जो आप कहें वो एक मैं बता दूं, बताया हूं सबके बारे में उसी तरह, लेकिन करने की जो प्रक्रिया है कि कैसे इसको किया जाता है, चलिए इसको ले लेते हैं। आपका अपघर्षण परीक्षण, घिसन प्रतिरोध, जिसको एब्रेशन टेस्ट बोलते हैं, यह डोरी टेस्टिंग मशीन द्वारा किया जाता है। इसमें एक मशीन होती है जो एक कीलक पे रुकी रहती है और इस पर पत्थर का एक टुकड़ा रख करके, एक टुकड़ा सिलेंड्रिकल टुकड़ा जिसकी हाइट 50 मिलीमीटर और <clears throat> आपका ऊंचाई भी 50 मिलीमीटर और डाई 50 मिलीमीटर, और इसके ऊपर 1250 ग्राम का वेट रख करके इस चक्के को घुमाया जाता है। कुछ एक 500 से 1000 चक्कर लगाने के बाद देखते हैं कि ये घिस करके इसके भार में कितनी कमी आई है। जो कमी आती है वही उसकी हार्डनेस कहलाती है, ठीक है ना। तो हार्डनेस इस एब्रेशन वैल्यू कहलाती है, हार्डनेस नहीं एब्रेशन वैल्यू। एब्रेशन वैल्यू जितना ज़्यादा आ रही है यानी ज़्यादा घिस रहा है, इसका मतलब पत्थर खराब है। एब्रेशन वैल्यू कम आ रही है तो इसका मतलब पत्थर अच्छा यानी काफ़ी हार्ड पत्थर है, ठीक है। तो ये था पूरा का पूरा स्टोन के बारे में, लगभग पूरा ओवरव्यू हमने दे दिया स्टोन का। अब हम लोग बात करेंगे किसके बारे में, ईंटों के बारे में, ठीक है ना। अब बात करेंगे किसके बारे में, ईंटों के बारे में, यानी अगला चैप्टर हम लोग का है ईंट व टाइल। आइए अब इसको देख लेते हैं थोड़ा सा। अब ईंट और टाइलों में बहुत कुछ, फिर वही बात कि क्लासेस पुरानी में बात हो चुकी है, लेकिन थोड़ा सा और देख लेते हैं हम लोग क्या क्या है इसमें, ठीक है ना। <clears throat> इसमें क्या है, पहला क्वेश्चन देखिए हम लोगों से क्या पूछा है। सबसे पहले पूछा हम लोगों से क्या, यहाँ पे ईंट निर्माण हेतु विभिन्न चरणों का वर्णन करें। यानी ईंट जब बनाई जाती है तो उस दौरान कौन कौन से जो है स्टेप्स होते हैं उनको समझाइए, ठीक है। इसको फ्लो चार्ट के रूप में भी हम लोगों ने अपनी मेन क्लास में देखा था, या फिर इसको लिख करके। फ्लो चार्ट क्या होता है, किसी प्रक्रिया को यदि क्रम बाय क्रम बॉक्स में बंद करके इस टाइप से समझाया जाए एरो की मदद से, यानी कुछ इंडिकेटिंग एरोज और स्टेप्स के माध्यम से, तो उसको फ्लो चार्ट बोलते हैं। फ्लो चार्ट का मतलब होता है कम से कम शब्दों में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें कहना, वो फ्लो चार्ट उस काम आता है और स्पष्ट दिखता है। लिखेंगे तो शायद उतना क्लियर ना हो, बट फ्लो चार्ट बहुत ज़्यादा क्लियर काम करता है। इसमें बोला है कि विभिन्न चरणों का वर्णन करें, तो जब वर्णन करने की बात आती है तो फ्लो चार्ट उतना अच्छा नहीं है। फ्लो चार्ट आसानी के लिए, जैसे सीमेंट का फ्लो चार्ट आएगा, कैसे करेंगे मैं बताऊंगा अभी, ठीक है। <clears throat> जितनी भी प्रक्रिया है उसको आसान शब्दों में, जैसे ईंटों का उत्पादन बोला पहले यहाँ पे, और कह रहा है कि स्थल चयन और मृदा की जांच के बाद, यानी कहीं वो ऐसी जगह आप चूज कर लिए जहां से हम लोग को ईंट के लिए मिट्टी लेनी है और वहां की मिट्टी की आपने जांच भी कर ली कि इसी मिट्टी से हमको ईंट बनाना है। उसके बाद ईंट के उत्पादन यानी ईंट को बनाने की जो प्रक्रियाएं हैं उसमें कौन कौन से चरण हैं। पहला चरण है मिट्टी तैयार करना यानी प्रिपरेशन ऑफ ब्रिक अर्थ। यानी प्रिपरेशन ऑफ ब्रिक अर्थ का मतलब ईंट के लिए जो मिट्टी आपने सोचा है इसी जगह से बनेगा उसको तैयार करना। ईंटों को ढालना, मिट्टी तैयार हो गई, ईंटों को ढालना, फिर ईंटों को सुखाना और ईंटों को पकाना। यदि मैं आपको मोटा मोटा बताऊं तो इन दौरान भी बहुत सारे काम होते हैं। मिट्टी को तैयार करने में पांच स्टेप होते हैं, ये सब मैंने आपको बताया हुआ है मेन क्लास में। मिट्टी तैयार करने के दौरान सबसे पहले मिट्टी की ऊपर की सतह को सफाई करना यानी ड्रेसिंग। दूसरा सतह उसका होता है डिगिंग यानी मिट्टी, यानी इसमें केवल मिट्टी तैयार करने में पांच स्टेप होते हैं। तो इसमें हमने बोला सबसे पहला जो आता आपका होता है ड्रेसिंग होता है, वहां पे ड्रेसिंग। दूसरा होता है आपका डिगिंग, डिगिंग यानी मिट्टी को खोदना। तीसरा जो आपका होता है वेदरिंग होता है, वेदरिंग। उसके बाद आपका होता है इसका वेदरिंग हो गया मिट्टी का। अब इसको क्या करते हैं, ब्लेंडिंग, ब्लेंडिंग, और उसके बाद हम लोग इसको करते हैं पगिंग, पगिंग, ठीक है ना। इतने स्टेप, पांच स्टेप जो होते हैं होते हैं इसके किसके, मिट्टी तैयार करने के। फिर मिट्टी तैयार करने के बाद ईंटों को ढालना। मिट्टी तैयार करने का मतलब पानी वानी मिला के गूंथ करके प्लास्टिक पेस्ट बना ले, गीली मिट्टी को समझिए कि तैयार कर लिए हैं। अब ईंटों को ढालने की क्रिया होगी। ढालने के दौरान आप कई तरीके से ईंटों को ढाल सकते हैं, जिसमें मशीन मोल्डिंग और हैंड मोल्डिंग होते हैं। हाथ से ढलाई भी होती है, मशीन से भी ढलाई होती है, ठीक है। उसके बारे में डिटेल में नहीं, आपको थोड़ा थोड़ा लिखना है। इस क्वेश्चन में थोड़ा सा लिखना है, जितना याद है उतना लिख पाइए, लेकिन ये चार चरण मुख्य रूप से आपको बताने जरूरी है। ये चार चरण बताने जरूरी है। अब इनमें कितना लिख पाते हैं वो आपकी मर्जी है, लेकिन ये चार चरण बताने जरूरी है। ईंटों को सुखाने का काम उसके बाद होता है। सुखाने का मतलब ईंट को ढाल लिए, सांचे में डाल करके निकालें और ढालने के बाद <clears throat> निकाल के जब इसको ले गए तो कहीं पर इनको वन बाई वन लेयर लगा के इनको क्या कर रहे हैं आप, इनकी ढलाई कर रहे हैं। तो ढलाई करने के दौरान ये ढल जाए, उसके बाद ईंटों को जब थोड़े सूख जाते हैं, ढलाई करने के बाद इनको ड्राई मतलब थोड़ा इनका पानी सूख जाए, कड़ा हो जाए, बिस्किटिंग भी इसको बोलते हैं। सुखाने को हम लोग बिस्किटिंग बोलते हैं। कच्ची ईंटें धूप और हवा से जब सूखती हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं उसकी सुखाई। सूखने के बाद उनको भट्ठे में डाल के हो जाती है बर्निंग यानी उनकी पकाई। बात समझ में आ रही ना? तो इन्हीं सारे स्टेप को आप जितना जानते हैं उतना इसमें लिख पाइए। यही चार स्टेप मुख्य रूप से हैं, इनमें जितना ज्यादा आप लिख पाए उतना लिख पाइए। लिखने का तरीका मैंने आपको बताया कि ये पांच चीजें, जैसे मिट्टी तैयार करने के दौरान हम मिट्टी में ये करते हैं, उसके बाद ढालने के लिए हाथ से या मशीन से इनकी ढलाई कर सकते हैं। हाथ से ढालित ईंटों की सामर्थ्य मशीन ढालित तुलनों के ईंटों की तुलना में कम होती है। मशीन ढालित ईंटों की सामर्थ्य ढाई सौ के जी पर स्क्वायर सेंटीमीटर से अधिक होती है। मशीन ढालित ईंटों में कोई भी फ्रॉग या डिब्बी नहीं होती है। बहुत कुछ लिखने के लिए कि आप कितनी जानकारी जानते हैं सब लिख डालिए।
सुखाने के लिए ईंटों को हवा में सुखाया जाता है चट्टे लगाकर। इसके लिए ईंटों का ऐसा चट्टा लगाया जाए जिनके बीच से हवा का आवागमन हो पाए, साथ साथ में इसमें धूप भी पड़ती रहे। तो इस इस तरह ईंटों का थोड़ा सा कड़ा हो जाना उनकी सुखाई कहलाता है। पकाने के लिए ईंट को भट्टे में ले जाते हैं और भट्टे में तीन तरह के भट्टे होते हैं, अगर सतत सतत और आपका मतलब कंटिन्यूअस और डिसकंटिन्यूअस और सेमी कंटिन्यूअस, तीन टाइप के भट्टे होते हैं। ईंटों को पकाने के लिए पजावे का भी प्रयोग किया जाता है। लेकिन जितना जानते हो, मैं ये सब क्या बोल रहा हूँ, ये जितना बोला हूँ अभी ना वो डेढ़ पेज हो गया होगा पूरा, अगर तुम लिखने चलोगे तो। तो मैं बस इतना कहना चाहता हूँ कि इन चीज़ों, ये टू द पॉइंट, ये चार लाइनें आपको इलेबोरेट करनी है, चाहे आप जैसे इलेबोरेट कर लीजिए उत्पादन के दौरान। अब देखिए क्वेश्चन और हम लोगों से क्या पूछा यहाँ पे, अगला क्वेश्चन इनसे हम लोगों से जुड़े, ये सब आए हुए क्वेश्चन है। अगला पूछा कि प्रथम श्रेणी तथा द्वितीय श्रेणी के ईंटों में अंतर बताइए। मैं तो आपको तीनों श्रेणी के ईंटों में अंतर बताया हूं। तीनों श्रेणी का मतलब होता है ईंटों का जनरल क्लासिफिकेशन। एक बीआईएस क्लासिफिकेशन होता है, एक जनरल क्लासिफिकेशन होता है। तो जनरल क्लासिफिकेशन में first class, second class, third class और फोर्थ क्लास। फोर्थ क्लास को झामा ब्रिक्स भी बोलते हैं, यानी झामा ईंटें भी बोलते हैं। ये ईंटें फोर्थ क्लास में आती हैं, ठीक है। तो प्रथम श्रेणी के जो ईंटें होती हैं उनके बारे में कुछ जानकारी मिली है, कुछ सेकंड क्लास, यानी केवल प्रथम और द्वितीय क्लास में अंतर पूछा हम लोगों से, प्रथम और द्वितीय श्रेणी में केवल हम लोगों से अंतर पूछा है। तो एक चीज यहाँ पर जान लीजिएगा जरा, <clears throat> क्या प्रथम श्रेणी की ईंटों के बारे में जो बताएगा, द्वितीय श्रेणी में वो क्वालिटी थोड़ी कम ज्यादा होगी, तृतीय श्रेणी में सबसे घटिया होगी। और जो झामा ईंटें होती हैं, मतलब अगर हम लोग ये ना बोला होता प्रथम श्रेणी, अगर बोला होता कि ईंटों का सामान्य वर्गीकरण के लिए, बीआईएस नहीं, बीआईएस वर्गीकरण दूसरा है, उसमें ईंटों को क्लास, ईंटों को क्लास में बांटा है, क्लास उनका लेकर के उनके आगे एक नंबर लिख देगा, तो वो बीआईएस क्लासिफिकेशन हो। तो बीआईएस में ईंटों का स्ट्रेंथ बेस्ड क्लासिफिकेशन किया गया है, यानी कि उनकी सामर्थ्य के आधार पर उनका वर्गीकरण किया गया है, तो उसको कहते हैं हम लोग बीआईएस क्लासिफिकेशन, ठीक है। लेकिन बीआईएस का मतलब होता है कि क्लास 35, क्लास 40, क्लास 45, क्लास 50, ये जो आगे नंबर होता है ना, ये जो इनके आगे का नंबर बोल रहा है वो न्यूटन पर स्क्वायर मिलीमीटर में इसकी स्ट्रेंथ बताते हैं, ठीक है ना। यानी ईंटों की स्ट्रेंथ न्यूटन पर स्क्वायर एमएम में जो होती है, देखिए वैसे आप कहें जैसे ये केजी पर स्क्वायर सेंटीमीटर में है ना, तो बस इससे इधर से एक अंक जोड़ के यहाँ दशमलव लगा देंगे तो न्यूटन पर स्क्वायर एमएम में चेंज हो जाएगा। मैं इसको करके भी दिखा सकता हूँ कि कैसे, लेकिन उसकी जरूरत यहाँ Building Material में आपको नहीं पड़ेगी। तो आप जान लीजिए जो 105 केजी पर स्क्वायर सेंटीमीटर है वो 10.5 न्यूटन पर स्क्वायर एमएम में होगा। बल को नापने की कई यूनिट होती है ना, प्रेशर को या आपके स्ट्रेस को, तो ये जो है एक यूनिट से दूसरे यूनिट में बस कन्वर्ट हुआ है। तो मैंने आपको जो अभी बोला उसमें मैं बस इतना कहूंगा कि ये क्या होता है, आपने संपीड़न सामर्थ्य, फर्स्ट क्लास ब्रिक जो होती है, मोटा मोटा मैं आपको बता दूं, फर्स्ट और सेकंड मैं यहाँ बता रहा हूँ और थर्ड के बारे में हल्का फुल्का बताता जाऊंगा, तो एक साथ चीजें हो जाएंगी। आपसे केवल प्रथम और द्वितीय श्रेणी पूछा, तो पहले बोला है प्रथम श्रेणी की ईंट सामर्थ्य जो होती है 105 केजी पर स्क्वायर सेंटीमीटर से कम नहीं होती और डेढ़ मीटर की ऊंचाई से फर्श पर पटकने से टूटनी नहीं चाहिए। अगर यही चीज हम सेकंड क्लास का बोलेंगे तो बोलेंगे उसकी सामर्थ्य 75 केजी पर स्क्वायर सेंटीमीटर से कम नहीं होनी चाहिए। 70 सेकंड क्लास होता तो 70 केजी पर स्क्वायर सेंटीमीटर से कम नहीं होनी चाहिए, ना उससे ज्यादा हो, फर्स्ट रहेगी तो 105 से ज्यादा हो, और थर्ड क्लास रहेगी तो 35 केजी पर स्क्वायर सेंटीमीटर से ज्यादा हो। यानी 35-35 के अंतराल पे चीजें ली गई हैं, ठीक है ना। 35 केजी से 35 केजी जाएंगे 70, 35 केजी जाएंगे तो 105, ठीक है। यानी 105 से 70 और फिर 35, ये सामर्थ्य होता है प्रथम, द्वितीय और तृतीय श्रेणी के ईंटों का, first and second and third. ये डेढ़ मीटर की ऊंचाई से फर्श पटकने पर नहीं टूटता है, सेकंड क्लास वाला टूट भी सकता है और नहीं भी टूट सकता है, लेकिन थर्ड क्लास वाला निश्चित टूट जाएगा। तीनों बातें हो गई। आकार, यह मानक आकार की होती है, आकार में तेरह एम एम से अधिक भिन्नता न हो। बोला कि ये ईंटें मानक आकार यानी उन्नीस गुणा नौ गुणा नौ सेंटीमीटर का है या एक सौ नब्बे गुणा एक सौ नब्बे गुणा एक सौ नब्बे गुणा नब्बे गुणा नब्बे मिलीमीटर का है। तो माप में तेरह मिलीमीटर, आप तेरह मत लिखिएगा, आप लिखिएगा प्लस माइनस दो परसेंट से ज्यादा भिन्नता ना हो। यानी आप डायमेंशन टेस्ट जब ईंट का किए होंगे तब ये रिजल्ट आया होगा कि ईंट में के इसमें जो है बदलाव नहीं होना चाहिए, दो परसेंट से ज्यादा का अंतर नहीं होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद <clears throat> कोने स्पष्ट तथा तीखे हों, यानी ईंट के जो कोने हों वो एकदम एकदम किनारे एकदम स्पष्ट साइज उनका सही दिखे। रचना, इनकी रचना में कोई दरार या गड्ढा ना हो। रंग, इसका रंग विशेष लाल रंग होना चाहिए। अगर सेकंड क्लास का यही सब चीज पढ़ेंगे तो थोड़ा थोड़ा अंतर मिलेगा। कठोरता, इसकी सतह को नाखून से खरोचने पर कोई निशान नहीं बनना चाहिए, कठोर हो। ध्वनि, ईंटों को आपस में टकराने पर धात्विक ध्वनि यानी रिंगिंग साउंड उत्पन्न होना चाहिए, मेटेलिक साउंड इसको बोलते हैं। ईंटों को टकराएं तो जैसे लगे कि लोहा लड़ा रहा है, ठीक है ना। जल अवशोषण, 24 घंटे तक पानी में डालने पर एक बटा छह से अधिक जल नहीं अवशोषित करें, या फर्स्ट क्लास के लिए कह सकते हैं कि 20 परसेंट से ज्यादा जल न अवशोषित करें। होना चाहिए एक बटा पांच, यहाँ एक बटा छह दिया, उससे कोई मतलब नहीं है। द्वितीय श्रेणी की ईंटों पे जब यही बातें होंगी तो पहला पहला माप में बात करें, ये प्रथम श्रेणी की ईंट की भांति ठोस, अच्छी तरह पकी हुई तथा सीधे किनारे वाले हों, परंतु मानक मापों से कुछ कम परिशुद्ध माप की हो सकती हैं। ये भी ठीक होती हैं, ठोस होती हैं, अच्छी तरह से पकी हुई होती हैं, लेकिन इनके मापों में थोड़ा परिवर्तन देखने को मिल सकता है, यानी जो प्लस माइनस दो था वो प्लस माइनस दो दशमलव पांच या तीन हो सकता है। उसके अलावा उसके अलावा इनके अंदर कौन कौन से गुण होते हैं, तो सतह, इनकी सतह फलकें कुछ असम हो सकती हैं, रचना समान व असमान, थोड़ा दोष स्वीकार्य है। कठोरता, नाखून से कुरचने पर ईंट की सतह पर निशान न पड़े, उसमें चाकू से कुरचने पर न बोला गया था।
और इसमें नाखून से खुरचने पर नहीं। सामर्थ्य बात करें इनकी 70 केजी होती, थर्ड क्लास का मैंने आपको बताया था। दो ईंटों को टकराने पर धात्विक ध्वनि कुछ मंद हो सकती है, उतना अच्छा खनखनाहट नहीं आएगी लेकिन आएगी। जल अवशोषण उसका आप बोले थे 20 परसेंट ना, इसका 25 परसेंट के आसपास होता है, असल में होता है 22 परसेंट। आप अगर जेई वाला आंकड़ा लिखना चाहें तो 22 लिखेगा, बड़ा अच्छा लगेगा लोगों को। फिर उसके बाद देखने पर विशेष ईंट <clears throat> ईंट ईंट पर विशेष ईंट रंग ली हो, मतलब ईंट का रंग भी लगभग लाल जैसा हो। फर्स्ट क्लास वाली का रंग एकदम क्लियर रेड होता है, जिसको चेरी रोड बोलते हैं, ठीक है ना। सेकंड क्लास बाकी की तुलना में उसमें कम है, स्ट्रेंथ आप समझ गए। दो चीज टेक्निकली, एक स्ट्रेंथ और एक वाटर एरोस। जैसे उसकी अगर तीनों ईंटों की हम बात करें, first class, second class, third class, तीन तरह की ईंटों की बात करें तो इसमें फर्स्ट क्लास में होता है 105 केजी स्ट्रेंथ इसकी होती है, इसकी 70, इसकी 35, तीनों कम नहीं, मतलब इससे ज्यादा, इससे ज्यादा और इससे ज्यादा। उसके बाद अगर वाटर एब्जॉर्प्शन की बात करें तो इसका 20 परसेंट, इसका 22 परसेंट और इसका 25 परसेंट। ये आंकड़े यदि आप याद रखते हैं तो आपका जो लिखेंगे कॉपी उस पर इम्पैक्ट अच्छा पड़ेगा, एग्जामिनर अच्छा सोचेगा आपको, ठीक है। <clears throat> उसके बाद हम लोग यदि बात करें इसी तरीके से अगला ईंट टाइलों को समझाइए और उनके क्या उपयोग है। अभी तक आप ईंट को समझे हैं, ठीक है ना, ईंट को आप समझे हैं, लेकिन आप एक चीज नहीं समझे जो है टाइल। टाइल का मतलब क्या होता है? देखिए ईंटें जब कम माप की हो जाती हैं, पतली हो जाती हैं, तो उन्हीं को टाइल कहते हैं। जरूर नहीं कि टाइल का मतलब आप वही समझें कि घर में जो आप लगा रहे हैं वही टाइल है, ऐसा नहीं है। ईंटें ही कई बार पतली पतली बनती हैं, मिट्टी की ही ईंटें, लेकिन ज़्यादातर वैसी चीज़ें स्ट्रेंथ के लिए नहीं, सुंदरता के लिए कहीं पर लगाने के लिए बनाई जाती हैं, तो उनको कांचित टाइलें यानी ग्लेज टाइल बोलते हैं, ठीक है ना। तो टाइल के अगर हम लोग पूछें, यहाँ पर बोला गया है कि टाइलों को समझाइए और उनके क्या उपयोग हैं, ठीक है ना। और उपयोग की दृष्टि से टाइलों के प्रकार नीचे यहाँ बता दिया गया है। <clears throat> टाइल क्या होती है तो पहले परिभाषा लिख दीजिएगा इस क्वेश्चन में। यदि किसी मृतिका उत्पाद की मोटाई यानी क्ले प्रोडक्ट की मोटाई चार सेंटीमीटर या उससे कम हो, जैसे ईंट का मोटाई कितना होता है नौ सेंटीमीटर, यदि किसी क्ले प्रोडक्ट की मोटाई चार सेंटीमीटर या उससे कम हो रही है तो इसको टाइल कह सकते हैं। उपयोग के दृष्टिकोण से टाइलें निम्न प्रकार की होती हैं। क्या? पहला, फर्शी टाइलें, फ्लोरिंग और पेविंग यानी फर्श पर लगाने वाली टाइलें, वॉल टाइलें यानी दीवार वगैरह पर चिपकाने वाली टाइल, छत टाइलें यानी रूफिंग टाइल, या कुछ ड्रेन टाइल आती है जो नाली या निकासी में लगाई जाता है। कुछ ऐसी टाइल जैसे खपरेल वगैरह देखें, वैसे नलिका के आकार की होती है, वैसी टाइल भी होती हैं, उनकी मोटाई काफी कम होती है, लेकिन वो ड्रेन टाइल्स का उनको उनसे पानी निकाला जाता है, ठीक है।
फर्शों व दीवारों पर लगाई जाने वाली टाइलें, यानी पहली टाइल की बात करें यानी फ्लोरिंग और वॉल, तो यानी सामान्य सतहों पर वाली सरफेस अथवा दूसरा यहाँ पे, फिर उसके बाद आपका हो गया अथवा मीनाकारी सतहों पर इन सरफेस हो सकती हैं। वर्णन लिखित पहला पहले के बारे में बताया फर्शी टाइलों के बारे में। ये टाइलें फर्श पर ऊपरी आस्तरण के रूप में लगाई जाती हैं। ये चपटी और प्लान में वर्गाकार, आयताकार अथवा बहुभुजाकार होती हैं। फर्शी टाइलें सामान्यतः निन्यानवे गुणा निन्यानवे गुणा एक सौ निन्यानवे मिलीमीटर की होती हैं। बात समझ ये <clears throat> या तो निन्यानवे गुणा निन्यानवे में आएंगी या एक सौ निन्यानवे गुणा निन्यानवे में आएंगी। ये फर्शी टाइलों में जो फर्श पे आप टाइल लगवाते हैं ना, उसी टाइल की बात कर रहा है, ठीक है। इसके अलावा यदि हम लोग बात करें इसी तरीके से, तो अगली टाइल जो आपकी होती है, इनके बारे में पूरा देखिए, टाइल के बारे में पूरी कहानी लिखी गई है। एक सौ उनचास गुणा बनाई जाती है। इनकी मोटाई साढ़े छह एम एम, मतलब समझ रहे हैं, ये पॉइंट छह दशमलव पाँच एम एम का मतलब समझते हैं, चार सेंटीमीटर मैंने बोला, चालीस सेंटीमीटर बोला था। ये देख रहे हैं, ये एक सेंटीमीटर से भी क्या है, कम है, और बीस मिलीमीटर तक यानी दो सेंटीमीटर तक रखी जाती है। फर्शी टाइलों की ऊपरी सतह समतल, चमकदार, कांचित, अपघर्षण रोधी ये होनी चाहिए। ये फर्शी टाइलों को बताया नहीं जो फर्श पर लगाई जाती हैं, लेकिन कुछ टाइलें वो भी होंगी जो दीवार पर लगाई जाती हैं। इनको सैनिटरी टाइल्स भी कहा जाता है। असल में दीवार पर टाइल कब लगती है, बाथरूम वगैरह में देखें कभी, बाथरूम में जहाँ पानी गिरता है दीवारों पे, वहां पर चारों तरफ टाइल लगा दी जाती है दीवार पे। कुछ तो फर्श पे टाइल होती है जिस पर लोड आता है, पर दीवार वाली टाइल पे ना लोड नहीं आता है, वो खाली चिपका रहता है, उससे कम स्ट्रेंथ का भी चलेगा। तो ये थोड़ा <coughs> उनसे अलग टाइलें होती हैं, हालांकि लगाने को दोनों लगा सकते हैं। इनको सैनिटरी टाइल भी कहा जाता है। टाइलों की माप सौ गुणा सौ से एक सौ पचास गुणा मोटाई, इतना डेटा ना भी लिखे तो चलेगा। दीवारी टाइलें अग्नि सह मृतिका यानी फायर क्ले से बनाई जाती हैं। इनकी ऊपरी सतह ग्लेज्ड, ग्लेज मतलब कांचित होती है, अतः इन पर अलग से कोई प्रलेपन या पुताई नहीं की जाती। ये टाइलें मशीन द्वारा प्रेस करके बनाई जाती हैं। इन टाइलों को जोड़ कागज जैसे महीन रखे जाते हैं। चपटी टाइलों का उपयोग दीवारों की खड़ी फलकों पर इनकी सुंदरता बढ़ाने के लिए भी किया जाता है। ये खड़ी स्थिति में डैडो और स्कर्टिंग, ये दो शब्द याद रखिएगा, अभी आगे मिलेगा भी। डैडो क्या होता है घर में और स्कर्टिंग आप बताइएगा। वैसे आगे आपका बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन है, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में इसके बारे में आपको मिलेगा कि डैडो क्या होता है और स्कर्टिंग क्या होता है। आप ढूंढ के बताइएगा घर में आपके डैडो कहाँ है और स्कर्टिंग कहाँ है, ठीक है ना। मसाले की सहायता से दीवार की फलक पर आवश्यक ऊंचाई तक जड़ दी जाती है। डैडो कार्य के लिए सफेद अथवा रंगीन टाइलें भी प्रयोग की जाती हैं। रसोई, स्नान घर, शौचागार तथा भवन के मुख्य द्वार पर इनका उपयोग होता है। यानी जहां दीवारों पर जहां पानी गिरने की संभावना होती है उनका खास, रसोई हो चाहे बाथरूम हो चाहे शौचागार, इन जगहों पर इसका ये सब है आपका कौन सा टाइल <coughs> का वो वाला। फिर आता है रूफिंग टाइल, छत की टाइलें जो होती हैं, ये टाइलें जनरली जहाँ पे छत ढालू होती है, ये ढालू छतों पर आवरण के रूप में स्लेटों की भांति लगाई जाती हैं। कमरों को धूप वर्षा ठंड से बचाती हैं। छत पे कई बार टाइल लगा लगा के ऐसे, कभी खपरैल देखते हैं, खपरैल को भी टाइल बोलते हैं। गाँव में कभी आप देखें कच्चे मकान जिनके ऊपर ऐसे रख करके बनाया जाता है, एक के नीचे एक करके पूरा, ताकि बारिश हो तो ऊपर से निकल जाए, वो भी टाइल होती है, उनको भी टाइल बोलते हैं, ठीक है ना, उसी को समझिएगा। स्लोपी छतों पर आवरण के रूप में स्लेटों की भांति लगाई जाती है और कमरों को धूप वर्षा ठंड से बचाती है। ग्रामीण क्षेत्रों में एक खपरैल के नाम से जानी जाती है। टाइलों को इस प्रकार ढाला जाता है कि तिरछी छत पर लगाने पर एक दूसरे में आसानी से अटक जाए और तेज वर्षा व आंधी में भी अपनी जगह पर स्थिर रहे। टाइलों के नीचे लकड़ी के बत्तों अथवा बांसों का दृढ़ आधार दिया जाता है। कुछ टाइलों की तली ऊपर उभरे हुए होते हैं, टाइलों को नहीं देखते हैं, खपरैल उभरी हुई रहती है, जिस कारण ये बत्तों पर दृढ़ता से टिकी रहती है। आकार की दृष्टि से मुख्य टाइलें हैं। कई बार पॉट टाइल होती है, फिर दूसरा आपका पैन टाइल, मतलब इनकी जो बनावट है उस आधार पर, ये तो उपयोग के आधार पर है ना, उपयोग के आधार पर टाइल है कि कुछ रूफिंग है, कुछ आपका वॉल टाइल है, कुछ आपका फर्श टाइल है, लेकिन जब उनकी आकार की बात करते हैं तो ये pot tile, pan tile, Allahabadi tile, इनका नाम ना भी लिखे चलेगा। चौथा आपका होता है नाली टाइलें, यानी ड्रेन टाइलें होती हैं। ये सामान्य टाइलों से लंबी होती हैं, इनका उपयोग सीवेज व गंदा पानी ले जाने के लिए किया जाता है। यानी ऐसी टाइलें जिनसे जो नाली के रूप में प्रयोग की जाए, इनको जोड़ जोड़ के लंबी नाली बना दिया जाए, तो लंबी नाली बनाए जाने वाली टाइलों को हम लोग नाली टाइलें या ड्रेन टाइल कहते हैं। तो चारों टाइलों के बारे में बात हो गई, चौथी टाइल ये थी, ठीक है ना। थोड़ा थोड़ा बताया गया है, इसको एक बार देख लेंगे, एक बार इस पीडीएफ से रीडिंग लगा लेंगे तो वो चीज़ क्लियर हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद अगला आता है आपका <clears throat> अगला क्वेश्चन, किस प्रकार की मृदा ईंटों के निर्माण के लिए उपयुक्त होती है, समझाइए। ईंटों का निर्माण कैसे किया जाता है वो तो हमने आपको समझा दिया, ईंटों का निर्माण कैसे किया जाता है वो तो समझा दिया, लेकिन ये अगर समझाना रहे कि उसमें जो जैसे आपने मृदा का चयन किया था, उसके बाद ना उसको गूंथा फिर ढाला, लेकिन पहले ये देखें कि जो मिट्टी हमारे लिए ले रहे हैं वो ईंट के लिए सही है कि नहीं। तो वो ईंट मिट्टी के बारे में पूछा है कि ऐसी मिट्टी बताइए, यानी earth suitable for making bricks, यानी ईंट बनाने के लिए जो उपयुक्त मृदा होती है वो कैसी होती है उसके बारे में बताइए। तो चलिए बात कर लेते हैं। ईंटों के उत्पादन के लिए मृत्तिका एक महत्वपूर्ण कच्चा माल है जिसके कुछ मिश्रण के साथ सुघट्ट अवस्था में और सांचे में ढाल कर ईंट बनाई जाती है। देखिए ये सब पढ़िएगा, लेकिन मुख्य रूप से इंपॉर्टेंट ये बात है कि ऐसी ईंट, ऐसी मिट्टी जिसमें सिलिका लगभग 30 से 50 परसेंट हो, उसके बाद जो सिल्ट हो वो लगभग 20 से 35 परसेंट तक हो, एलुमिना 20 से 30 परसेंट तक, चूना 2 से 5, लौह ऑक्साइड 3 से 5 और मैग्नीशिया आदि 1 परसेंट। ये चीजें जिसके अंदर पाई जा रही हैं वो मिट्टी आपकी इंपॉर्टेंट होती है, उससे आप लोग बना सकते हैं क्या, क्ले। अगर मिट्टी में ये चीजें कम या ज्यादा हैं तो ईंट अच्छी क्वालिटी की नहीं बनेगी, ठीक है।
उसके लिए फिर ये होगा कि मिट्टी ले लीजिए, फिर बाहर से वो चीज़ उसमें ले आके मिलाइए। मान लीजिए चूना आपकी मिट्टी में नहीं है तो फिर बाहर से चूना थोड़ा बहुत मिलाइए ले आकर के। तो ये तरीका होता है। ये क्वेश्चन जो पूछा किस प्रकार की ईंटों के ईंटों के निर्माण के लिए उपयुक्त होती है, किस प्रकार की मृदा यानी कैसी मिट्टी चाहिए, ऐसी मिट्टी चाहिए, ठीक है ना। तो यानी मोटे तौर पर अगर लिखें तो बालू लगभग तीन बटा पांच, यानी ये दोनों मिला के लगभग बालू ही है, बालू या सिलिका सिल्ट मिला के ती, तीन बटा पांच यानी लगभग साठ परसेंट ये दोनों मिला के, बाकी का बीस परसेंट लगभग ये होता है, और बाकी चूना लौह ऑक्साइड मैग्नीशियम मिला के बीस परसेंट, साठ परसेंट बीस परसेंट बीस परसेंट, यानी सिलिका बालू तीन बटा पांच यानी साठ परसेंट, और इसमें लिखा नहीं है <clears throat> लिखा नहीं है यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूं आपको सिलिका, दूसरा आप लिख लीजिएगा यहाँ पे एलुमिना, एलुमिना एक बटा पांच, और इसी में तीसरा हम लोग लिख देते हैं क्या, मोटे तौर पे निम्न मात्रा ली जाती है। तीसरा आपका जो है वो है lime plus iron oxide, iron oxide plus other, ये सब मिला के होंगे एक बटा पांच, तीनों को जोड़ देंगे एक आ जाएगा, ठीक है ना, यानी सौ परसेंट आ जाएगा। इसको परसेंट में लिखेंगे साठ बीस बीस, एक बीस में एलुमिना, एक बीस में बाकी सब। तो ये ईंट में होना चाहिए, मिट्टी में होना चाहिए, तब उससे ईंट अच्छी बनेगी, ठीक है। इसी तरीके से यदि हम लोग बात करें, अगला क्वेश्चन कह रहा है, कह रहा है कि I S चौंतीस पचपन पंचानवे के अनुसार ईंटों के सामान्य परीक्षण समझाइए। देखिए ईंटों के परीक्षण करने के लिए मोटे मोटे ईंटों के पांच परीक्षण हम लोग कर सकते हैं। कौन कौन से परीक्षण कर सकते हैं? एक तो ईंट की माप चेक कर लें, उसका डायमेंशन टेस्ट, दूसरा उसका कंप्रेशन स्ट्रेंथ टेस्ट, तीसरा वो पानी कितना सोख रहा है वाटर एब्जॉर्प्शन टेस्ट, चौथा आप उसका इफ्लोरेसेंस टेस्ट यानी उत्फूलन परीक्षण कर लें, आप पांचवा उसका साउंडनेस टेस्ट कर लें या साउंड टेस्ट कर लें उसका। इतनी सारी चीजें आती हैं। देखो तीन परीक्षण तो ऊपर लिखे हैं, dimension, compressive strength, water absorption, दो और टेस्ट हैं जिसमें उत्फूलन परीक्षण और साउंडनेस टेस्ट यानी ध्वनि परीक्षण, यानी पांच तरह के टेस्ट आपको लगभग दिख गए यहाँ पे, ठीक है। अब देखिए जरा यहाँ पे इसके लिए हम लोग क्या क्या कहानी करते हैं। सबसे पहले हम लोग एक एक टेस्ट को समझते हैं। सबसे पहले परिमाप परीक्षण, कोई एक ही पूछेगा, पांचों एक साथ नहीं पूछेगा। परिमाप परीक्षण में ना बीस बीस <clears throat> ईंटें ली जाती हैं। परिमाप परीक्षण में कि ईंटें सही साइज की हैं कि नहीं, तो एक ईंट ली हो सकता है वही छोटा निकल जाए तो कहोगे पूरा ईंट खराब है, नहीं। बीस ईंटें ली जाती हैं, बीसों को एक लाइन से लगाया जाता है। वैसे ईंट की जो साइज होती है वो उन्नीस गुणा नौ गुणा नौ सेंटीमीटर होती है। तो अगर लंबाई में लगाओगे तो उन्नीस गुणा बीस ईंटें लगाओगे तो आएगा तीन सौ अस्सी सेंटीमीटर। तो बीसों ईंटों को एक साथ नापो, देखो ये तीन सौ अस्सी आ रही हैं, या फिर प्लस माइनस आठ सेंटीमीटर का यदि अंतर भी है तब भी चलेगा, यानी 380 से अगर तीन सौ बहत्तर हो या 388 हो तब भी चलेगा कि चलो ठीक है इतना टॉलरेंस है, ज्यादा है तो गड़बड़ है। फिर दूसरा ये हुआ आपका इसके डायमेंशन की बात। दूसरा यदि उसको चौड़ाई में रखें यानी 9 9 के रेंज में, तो 9 गुणा बीस होना 180 चाहिए, लेकिन लगभग 180 में प्लस माइनस चार का डिफरेंस, इसी को मैं बोल रहा था दो परसेंट, चार जो है 180 का लगभग दो परसेंट है और ये 380 का ये आठ जो है ये भी लगभग दो परसेंट है, यानी ईंट की माप में दो परसेंट से ज्यादा का वेरिएशन नहीं होना चाहिए, तो इसको कहते हैं परिमाप परीक्षण। इसी तरीके से ये तो उसकी साइज की बात हो गई, लेकिन इसी तरीके से यदि हम लोग अगला परीक्षण उसका कहें जिसको हम लोग कहते हैं संपीड़न सामर्थ्य परीक्षण, यानी <clears throat> ये परीक्षण कहता है संपीड़न जांच मशीन पर किया जाता है। इसमें ईंट ली जाती है, ईंट पर टेस्ट करना है कि कितना कंप्रेशन सह सकती है, कितना बल सह सकती है। इसके लिए ईंट में सबसे पहले जो उसका दिल्ला नहीं होता बीच में गड्ढा, वो वो कमजोर होता है, तो उसमें मसाला भर लेते हैं। मसाला किससे, एक तीन के रेशियो में, वन इस टू थ्री के रेशियो में, एक सीमेंट तीन बालू मिला के मसाला उसमें भर लेते हैं, उसकी तराई करके उसको मजबूत कर लेते हैं, ठीक है ना। उसके बाद उसको सुखा करके पूरी तरीके से और संपीड़न सामर्थ्य मशीन में लगा करके उस पर दाब लगाते हैं, जितने बल पर ईंट टूट जाती है उसमें ईंट के क्षेत्रफल से भाग देते हैं। क्षेत्रफल सेंटीमीटर में लीजिएगा, जैसे ईंट का ऊपरी क्षेत्रफल ऐसे मान लीजिए एक ईंट है और इसकी साइज है उन्नीस नौ नौ, तो ऊपर का ये हुआ नौ और ये हुआ कितना उन्नीस, तो एरिया ऊपर का कितना हुआ उन्नीस गुणा नौ, यानी आपने लिखा यहाँ पे एक सौ <clears throat> कितना इकहत्तर, एक सौ इकहत्तर स्क्वायर सेंटीमीटर इसका एरिया हुआ। यानी बल पता चला कि किस बल पे टूटा वो मशीन बता देगी, एरिया से डिवाइड कर दोगे तो पर स्क्वायर सेंटीमीटर कितना बल लगा वो आपको पता चल जाएगा। तो इसी चीज को यहाँ पर जो है वो समझाया गया है नीचे संपीड़न सामर्थ्य परीक्षण में। देखिएगा यहाँ पे लिखा गया है, पूरी बात यहाँ पर लिखी गई है, कैसे लिखी गई है आप यहाँ पे देख लीजिएगा। यह परीक्षण संपीड़न जांच मशीन में किया जाता है। पांच प्रतिदर्श लें, इन्हें 24 घंटे तक पानी में डुबाएं, डालकर भिगो लें, पानी से निकालकर घोल लें और इनकी डिब्बी यानी फ्रॉग में सीमेंट मसाला वन इस टू थ्री भरकर 24 घंटे तक गीली टाट में पड़ा रहने दें। इसके पश्चात ईंटों को बहत्तर घंटे के लिए पानी में डाल दें तराई के लिए। इस अवधि के पश्चात ईंट को पानी से निकालकर संपीड़न जांच मशीन में रखकर टेस्ट करें। मशीन में एक समय में एक ही ईंट की जांच करें। मशीन में रखते समय ईंट के ऊपर या नीचे प्लाई सीट के समान सामने टुकड़े रखें और डिब्बी का मुंह ऊपर को रहा है, मतलब जब रखेंगे ईंट को तो ऊपर की तरफ रखें फ्रॉक, और उसके बाद बल लगाएं। बल लगाने की दर 140 केजी पर स्क्वायर सेंटीमीटर पर मिनट की दर से। जैसे ये नहीं कि बल ले आके ईंट पे पटक दिए, पहले लगाओ धीरे धीरे और धीरे धीरे बढ़ाते जाओ बढ़ाते जाओ। हर मिनट हर मिनट 140 केजी का फोर्स बढ़ाओ और एक स्क्वायर सेंटीमीटर पे यानी पूरे पे बढ़ा लो। उसके बाद <clears throat> देखो भंजन के समय प्रयुक्त भार और ईंट का आधार क्षेत्रफल, इससे आ जाएगा ईंट की संदलन सामर्थ्य। पांचों ईंटों की सामर्थ्य का औसत लेकर संदलन सामर्थ्य ज्ञात करें। हस्त निर्मित ईंट की, हस्त मतलब हाथ से बनाई गई ईंट का 30 से 50 होता है, फर्स्ट क्लास होगा तो 105 से अधिक होगा, सेकंड क्लास 70 से अधिक और थर्ड क्लास 35 से अधिक। जबकि मशीन से बनी हुई ईंटों की सामर्थ्य 300 से भी अधिक हो सकती है। मशीन ढालित ईंटें जो होती हैं उनमें हाथ से मोल्डिंग नहीं होती है, ठीक है ना, तो इसको ध्यान रखिएगा। अगला कह रहा है, पहला टेस्ट हुआ अभी संपीड़न सामर्थ्य। क्वेश्चन पूछा था, क्या क्वेश्चन पूछा था हमसे कि यहाँ पे अनुसार ईंटों के सामान्य परीक्षण समझाइए। जब इतना ये क्वेश्चन बोलेगा ना तो थोड़ा सा सतर्क रहिएगा, इसलिए क्योंकि चारों टेस्ट हल्के में समझाइएगा, अगर ज्यादा नंबर का है तो, नहीं थोड़ा थोड़ा कह के निकलते बनिएगा। पांच टेस्ट हैं, पांचों समझाएंगे कितना लिखेंगे, लेकिन फिर भी इतना इतना बताइएगा कि वो समझ जाए। करिएगा मत, ये हल्का से देखिए समझाया, वैसे करने के लिए पूरा नहीं बताया, इतना लो फिर प्रतिदर्श लो, ये सब नहीं, मैंने हल्का हल्का समझा दीजिएगा। तीसरा टेस्ट है आपका जल अवशोषण, यानी पानी में डुबाना है। तो सबसे पहले <clears throat> यह परीक्षण ईंट की संलग्नता अर्थात पानी सोखने की दोष की जांच के लिए किया जाता है। अच्छी ईंट को 24 घंटे तक पानी में डुबोए रखने पर इसे अपने भार का 20% से अधिक पानी नहीं सोखना चाहिए, नहीं तो खराब ईंट है। परीक्षण के लिए पांच ईंटों को लेकर 100 से 115 डिग्री सेल्सियस पर गर्म करके सुखा लीजिए। ईंट का पांच से पांच ईंट लीजिए, पहले उसको ले जाके सुखाइए, कितना देर तक उसको ओवन में सूखने दीजिए, पूरा सूख जाए, सूख जाए ईंट, उसके बाद उसका बाहर कर लीजिए, डब्ल्यू वन आएगा। अब उसको ले जाकर 24 घंटे तक पानी में डुबा दीजिए, तो वो पानी बढ़िया से सूखे, क्योंकि पहले पूरी तरह से सूखा था, अब पूरा पानी सोख लेगा। सोखने के बाद उसका भार बढ़ जाएगा। 24 घंटे तक पानी में डुबाए, पहला भार देखो डब्ल्यू वन डब्ल्यू है। अब ईंटों को 24 घंटे तक पानी में डुबाए रखें, इस अवधि के बाद पानी से निकाल कर साफ करें, पुनः तौले, माने डब्ल्यू वन है, बाद का डब्ल्यू वन है, यानी कितना बढ़ा, डब्ल्यू वन माइनस डब्ल्यू, पहले डब्ल्यू था डब्ल्यू वन हो गया, तो बढ़ा हुआ भार प्रारंभिक भार गुणा सौ, यही होगा प्रतिशत जल अवशोषण। बात समझ रही ना। चौथा है उत्फूलन परीक्षण। उत्फूलन यानी इसको बोलते हैं इफ्लोरेसेंस टेस्ट। इफ्लोरेसेंस टेस्ट, उत्फूलन परीक्षण। इसमें ना ईंटों के अंदर यदि आप सॉल्ट ज्यादा पाए जा रहे हैं, यानी ईंट के अंदर कोई ऐसी चीज है जो सॉल्टी है, यानी इसके अंदर लवण ज्यादा है, क्षारीय पदार्थ एल्कालाइंस ज्यादा है, तो ये ईंट ना अभी मजबूत भी रहेगी, पानी भी कम सोखेगी, लेकिन बाद में ये खराब हो जाएगी। जैसे घर में कई बार देखेंगे ईंट लगा है, झड़ने लगा ईंट, सफेद होकर के टूट गया ईंट, ये सब क्यों होता है? इफ्लोरेसेंस के कारण। यानी ईंट में क्षारीयता, लवणों की अधिकता से लोना लगना जिसको बोलते हैं, कभी सुने होंगे, यानी क्षारीय पदार्थ जो इसके अंदर होते हैं, एल्कालाइंस होते हैं, इनकी मदद से ईंटों में बाद में लोना लगता है। इसके लिए ईंटें सफेद होकर झड़ने लगती हैं, तमाम दिक्कतें आ जाती हैं। तो इसके लिए देखिए पूरा नहीं समझाया क्योंकि जानता था क्वेश्चन, वैसे अगर मैं इसको पूरा समझाता तो इसके अंदर बहुत कुछ लिखने के लिए क्या क्या है। ईंट को लेके पा, पानी के ट्रे में ढाई सेंटीमीटर मोटाई पानी भर के ईंट को उसमें सीधा खड़ा किया जाता है। धीरे धीरे वो ईंट क्या करती है, पानी सोख करके उसकी सतह पर धब्बे आने लगते हैं। जब ये धब्बे ईंट की पूरी सतह के 50% से अधिक एरिया पर फैल जाए तो ये मान लीजिए कि ईंट यूज करने लायक नहीं है, ठीक है। अगला ध्वनि परीक्षण है, दो ईंटों को आपस में टकराने पर रिंगिंग साउंड निकलना चाहिए, ये बता दिया पूरा। अब हम लोग का अगला चैप्टर आता है जिसको हम लोग कहते हैं सीमेंट। अभी ईंट हम लोगों ने पढ़ा, अब अगला चैप्टर आपका आता है यहाँ पे सीमेंट, ठीक है। अब सीमेंट क्या कह रहा है इसको भी देखिएगा। ईंट पूरा जितने मतलब होने लायक थे उसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वो हमने करा दिया। सीमेंट के बारे में अगली चीज हमसे क्या बोला, पहला ही क्वेश्चन हमसे बोला है, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस ये पार्ट पार्ट में आएगा, इकट्ठे पूरा नहीं आएगा। जैसे ईंट का परीक्षण पूछा तो पांच परीक्षण आप बताएं, उसी तरीके से आप पूछ रहा है सीमेंट के परीक्षण समझाइए। ये अपने आप में बहुत बवाला क्वेश्चन है, सीमेंट के परीक्षण। किसी एक परीक्षण को समझाने में पूरा क्वेश्चन चला जाएगा, यहाँ तो पूरे परीक्षण समझाइए। तो भाई कोई एक ही देगा एग्जाम में, अगर पूरा दिया तो बस हल्का हल्का बता के निकलना कि इस परीक्षण में ये ज्ञात करते हैं, इस परीक्षण में ये ज्ञात करते हैं, क्योंकि सीमेंट के केवल पांच ही नहीं है और भी परीक्षण, ठीक है ना। तो सामान्य परीक्षणों की यदि बात करें इसमें तो सबसे पहला परीक्षण जो आपका आता है, सबसे पहला परीक्षण जो इसके अंदर आता है वो कौन सा परीक्षण है, वो है फाइननेस टेस्ट, यानी सूक्ष्मता परीक्षण। सीमेंट कितना महीन है इसके जांच के लिए, ठीक है। <clears throat> पहला परीक्षण जो सीमेंट में है वो आपका फाइननेस टेस्ट है, यानी सूक्ष्मता परीक्षण है, सीमेंट कितना फाइन है, ठीक है ना। अब उसमें क्या हम लोग से बोला गया सूक्ष्मता परीक्षण में, ठीक है ना, इसका उद्देश्य क्या होता है, वही सीमेंट समान रूप से महीन पीसा होना चाहिए। सीमेंट जितना सूक्ष्म पीसा होगा पानी मिलाने पर उसके विभिन्न घटकों में रासायनिक क्रियाएं उतनी ही तेज होंगी। जैसे कोई भी चीज है, मान लीजिए आप कोई ढेला लीजिए, उसमें पानी मिलाइए तो वो अच्छे से नहीं मिलेगा, लेकिन उसी को पीस के मिलाइए तो जल्दी मिलेगा। तो सीमेंट महीन होने से उसका पानी के साथ क्रिया करके हाइड्रेशन बहुत ही तेज होता है, ठीक है। <clears throat> इसी तरीके से इसीलिए इसको बोलते हैं हम लोग सूक्ष्मता परीक्षण, ठीक है।
उद्देश्य यही है कि इसको महीन कर दिया जाए, ठीक है। परीक्षण कैसे किया जाएगा, ये सूक्ष्मता परीक्षण के बारे में पहला चीज उद्देश्य। दूसरा ये परीक्षण, सूक्ष्मता परीक्षण दो प्रकार से किया जाता है, एक होता है सीव टेस्ट और दूसरा होता है आपका सरफेस एरिया टेस्ट, यानी इसको बोलते हैं सतही क्षेत्रफल परीक्षण। तो पहला परीक्षण जो सी होता है ना, उसमें चालनी से छाना जाता है। किस चालनी से? इसके लिए आपका 100 ग्राम सीमेंट लेते हैं और 90 माइक्रॉन की चालनी, इसको I S C number 9 बोलते हैं। नौवीं चालनी होती है, अगर चालनियों का सेट लेंगे तो नौवीं चालनी होता है जिसका साइज 90 माइक्रॉन है। इससे 15 मिनट तक छाना जाता है, यानी सीमेंट को डाले चालनी पे 15 मिनट तक छाने, या तो आप हाथ से 15 मिनट चलाइए या तो सीव सेकर लगा रहता है लैब में, उससे चलाइए। और जब 15 मिनट तक छान लें तो भाई ज्यादातर सीमेंट पास हो जाएगा, महीन रहेगा तो, तो 90% पास हो जाना चाहिए, यानी बचा हुआ 10% से अधिक नहीं होना चाहिए। चालनी के ऊपर कुछ बचेगा, कुछ पास हो जाएगा, यानी मोर देन 90% पास हो जाए। 100% भी पास हो जाए तो चलेगा, लेकिन ऊपर जो बचा है वो 10% से ज्यादा ना बचे, लेस देन 10% बचे। तो ऐसे सीमेंट को हम लोग बोलते हैं क्या, इसका कि ये फाइन सीमेंट है, सही है, ठीक है। ये हालांकि सामान्य ओपीसी के लिए वैल्यू है, जो लिखे हैं आपने 10% से अधिक नहीं होना चाहिए, ये ओपीसी के लिए है और दूसरे के लिए और भी वैल्यू अलग हो सकती है। दूसरा सतही क्षेत्रफल परीक्षण, एक चीज जान लीजिएगा, जितना ही महीन कोई चीज पीसी जाती है उसका सतही क्षेत्रफल उतना ही बढ़ता जाता है। अब इसको अगर मैं समझाने जाऊं आपको इस समय तो आप ये समझिएगा कि एक बड़ी सी बॉल होगी और उसको तोड़ के अगर छोटी छोटी कई बॉल बनाई जाए तो बड़ी बॉल का जो एरिया होगा ना वो सब छोटी छोटी बॉल के एरिया से कम होगा। कहेंगे सर इतना छोटा इसका एरिया कैसे? नहीं, मैं सबकी बात कर रहा हूं। असल में बड़ा था ना तो ये पूरा एरिया था, और छोटा बॉल जब होगा तो ये अंदर अंदर कई एरिया बाहर आ जाएगा, यानी सतही क्षेत्रफल बढ़ता है। तो इस हिसाब से दूसरा तरीका है कि अगर महीन होगा तो सही सतही क्षेत्रफल ज्यादा होगा। आप सतही क्षेत्रफल के लिए वायु पारगम्यता विधि यानी एयर परमेबिलिटी मेथड होता है, जिसमें एक ग्राम सीमेंट का जो स्पेसिफिक सरफेस एरिया है वो 2250 स्क्वायर सेंटीमीटर होना चाहिए। ये भी डाटा ओपीसी के लिए है। यदि दूसरा सीमेंट होता जैसे कि आपका <clears throat> रैपिड हार्डनिंग सीमेंट होता या क्विक सेटिंग होता तो ये 3250 स्क्वायर सेंटीमीटर पर ग्राम होता है। तो मैं ये सब चीजें हमें उतना नहीं, मैं ये बता रहा हूं कि आप फाइननेस टेस्ट जब करेंगे तो फाइननेस टेस्ट आपने किया, उसका उद्देश्य यह है परीक्षण करने के लिए दो परीक्षण है, चालनी और सतही क्षेत्रफल परीक्षण, तो दोनों आपने क्लियर कर लिया। अब यदि हम लोग इसी तरीके से बात करें तो अगला टेस्ट आपका है सघनता यानी गाढ़ापन परीक्षण। पहला तो सूक्ष्मता था, दूसरा परीक्षण आपका सघनता परीक्षण है, यानी इसको बोलते हैं हम लोग क्या, इसको हम लोग बोलते हैं क्या, गाढ़ापन परीक्षण, यानी आपका नॉर्मल और स्टैंडर्ड कंसिस्टेंसी टेस्ट। देखिए ये कोई टेस्ट नहीं है, ये बाकी टेस्ट के लिए एक जरूरी काम करता है। यानी सीमेंट का जब भी कोई टेस्ट करेंगे तो सीमेंट में पानी मिला के उसका पेस्ट बनाएंगे, उसी पर टेस्ट होगा। ये जान लीजिएगा कि कोई भी टेस्ट करने के लिए सीमेंट में पानी की मात्रा निर्धारित करनी पड़ती है और वो पानी की मात्रा गाढ़ेपन, सघनता या गाढ़ापन परीक्षण से ही निर्धारित हो सकती है। देखिए वैसे अगर गाढ़ेपन का बात करें तो सीमेंट में एक निश्चित पानी की मात्रा पर एक निश्चित गाढ़ापन प्राप्त होता है। सीमेंट में एक निश्चित पानी की मात्रा पर निश्चित गाढ़ापन प्राप्त होता है। पानी की मात्रा बढ़ाएंगे तो लूज हो जाएगा, पानी की मात्रा कम करेंगे तो और सूखा हो जाएगा। मानक गाढ़ापन कहा जाता है किसी सीमेंट में पानी की वह मात्रा जिसको मिलाने पर ऐसा पेस्ट बने जिस पेस्ट को विकाट निडल ऑपरेटस के प्लंजर द्वारा पैंतीस, तैंतीस से 35 मिलीमीटर तक धंसाया जा सके, या उस प्लंजर का जो निडल है या सॉरी जो प्लंजर है वो तली से 5 से 7 मिलीमीटर ऊपर रुक जाए। ये बात नहीं समझ में आया, कोई बात नहीं, इसको मत समझिए, बस आप यहाँ पढ़िएगा क्योंकि ये सब मेन क्लास में समझाया हूँ, ठीक है। कुछ चीजें तो छूटेंगी लेकिन हमारा एग्जाम इतने से अच्छा चला जाएगा। सघनता के लिए जब सीमेंट में पानी मिलाया जाता है तब यह पेस्ट कड़ा होने लगता है तथा सामर्थ्य ग्रहण करने लगता है, ठीक है ना, और इसके साथ ही ये अपना गाढ़ापन भी छोड़ने लगता है। अतः सीमेंट में जलयोजन की क्रिया, यानी यदि बात करें इसमें क्या होता है तो जलयोजन की क्रिया यानी हाइड्रेशन ऑफ सीमेंट के लिए इसमें पानी मिलाना आवश्यक है। अब एक चीज जान लीजिएगा, गाढ़ेपन का, मानक गाढ़ेपन का परीक्षण करने के लिए क्या खास बात होगी वो भी देख लीजिएगा। देखिएगा यहाँ पे बोला गया है <clears throat> यहाँ पे कि पानी की मात्रा सीमेंट के भार के प्रतिशत में निर्धारित की जाती है, ठीक है ना। उपयुक्त मात्रा ज्ञात करने के लिए टेस्ट किया जाता है। उपयुक्त मात्रा का मतलब हुआ पानी की एक ऐसी मात्रा जिससे एक निश्चित गाढ़ापन प्राप्त हो पाए। और निश्चित कब कहेंगे कि ये मानक गाढ़ा है, इसका गाढ़ापन इस समय मानक है ना, इससे ज्यादा गाढ़ा होना चाहिए ना इससे कम। कि देखो गाढ़ा कोई चीज होता है तो उसमें कोई चीज धंसाएंगे, प्लंजर होता है, विकाट निडल अपरेटस तुम जानते हो कि नहीं जानते हो तो बस याद कर लो, उसका प्लंजर गिराते हैं। प्लंजर यदि 35 मिलीमीटर धंस रहा है, 35 मिलीमीटर अंदर धंस जा रहा है, तो इसका मतलब इस समय का गाढ़ापन मानक है। अगर 35 से 33 तक भी चलेगा, 33 से नीचे धंस रहा है मतलब ज्यादा गाढ़ा है, 35 से ज्यादा धंस गया मतलब ज्यादा गाढ़ा है। यानी ऐसा पानी की मात्रा किसी सीमेंट में जो विकाट प्लंजर का जो प्लंजर है वो 35 मिलीमीटर तक धंसा है तो मानक गाढ़ापन का टेस्ट और वो सीमेंट कहा जाएगा। अब ये टेस्ट करने से मान लीजिए पानी की मात्रा जो मिली है वो पी परसेंटेज मिल जाती है कि इतना परसेंट, और ये हर सीमेंट के लिए अलग होता है। हो सकता है कोई सीमेंट ऐसा है जिसमें 25% पानी मिलाएं उसका गाढ़ापन बढ़िया हो जाए, हो सकता है कोई दूसरा सीमेंट हो जितना उतना ही गाढ़ापन के लिए 30% तक पानी मिलाना पड़ जाए, तो लगभग 25 से 30% वैल्यू आती है अलग अलग सीमेंट के लिए। कैसे किया जाएगा, गाढ़ापन परीक्षण विकाट उपकरण, विकाट ऑपरेटर से किया जाता है। इस उपकरण से वास्तव में सीमेंट के तीन अति आवश्यक परीक्षण किए जाते हैं। विकाट से ही तीन आवश्यक परीक्षण। पहले उपकरण तथा इसके तीन संलग्नक को भली भांति समझ लेना जरूरी है। तो एक चीज जान लीजिएगा कि आप सीमेंट के परीक्षण पूछा है तो परीक्षण बस इतना ही बताया है, पूरी बात नहीं किया है। आप चाहें तो पूरी बात पढ़ सकते हैं। मैंने फिर से मैं कह रहा हूं कि अगर जिस टॉपिक में आपको लग रहा है कि मेरा नहीं तैयार है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है मेन वीडियो की भी, आप मेन वीडियो को भी पूरी तरीके से पढ़ सकते हैं। बहुत कम ही तेरह चौदह वीडियो में पूरा Construction Material मैंने खत्म किया है और एक भी चीज बची नहीं है, सब पढ़ाया गया उसमें, ये भी जान लीजिए आप। ये था आपका गाढ़ापन परीक्षण। अगला है निर्दोषिता परीक्षण। मान लीजिए गाढ़ापन परीक्षण में आपने ये प्राप्त किया कि P परसेंट पानी मिलाने पर, कितना P परसेंट यानी जो भी आया पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, तीस जो भी है, उतना पानी मिलाने पर मानक गाढ़ापन बन जाएगा। ये आप टेस्ट से निकाल सकते हैं। तो फिर आप निर्दोषिता परीक्षण जब करने जाएंगे तो उसमें आपको ये मालूम करना पड़ता है कि सीमेंट में कोई ऐसी चीज तो नहीं है जो नुकसान कर रही है, जो सीमेंट को बाद में फुला देगी। तो कई बार सीमेंट बनता है चूना से, आपको मालूम होगा सीमेंट किससे बनता है, चूने से बनता है। तो जब ऐसी कोई चीज उसके अंदर होती है तो सीमेंट क्या होता है, एक्सपेंड करता है। बाद में क्या होता है, एक्सपेंड करता है। तो एक चीज यहाँ पर जान लीजिएगा कि निर्दोषिता परीक्षण में यह मालूम करते हैं कि इसमें फ्री लाइम यानी मुक्त चूना और मुक्त मैग्नीशिया तो नहीं है। यानी कहते हैं हम लोग कि चूने के अंदर, देखिए यहाँ पे लिखा गया है कि <clears throat> यहाँ पर लिखा गया है कि कंक्रीट में बढ़ोतरी का मुक्त अवस्था में उपस्थित चूना और मैग्नीशिया जो सीमेंट के आवश्यक घटक है कि आयतन बढ़ने के कारण होती है। इन घटकों का बुझना धीरे धीरे होता है। पानी से क्रिया करके मुक्त चूना आयतन में अत्यधिक फूल जाता है, जबकि मैग्नीशिया इसकी तुलना में कम फूलता है। तो हम कैसे जानेंगे कि सीमेंट में कहीं चूना वगैरह ज्यादा पाया तो नहीं जा रहा है जो बाद में फूलेगा? उसको करने के लिए एक उपकरण होता है जिसको बोलते हैं ली चैटिलियर उपकरण। हालांकि इसके लिए ऑटोक्लेव मशीन भी होती है, उसके बारे में मैंने आपको बताया था मेन क्लास में। आपके सिलेबस में ली चैटिलियर ही लिखिएगा साउंडनेस के लिए, ये केवल फ्री लाइम बताता है, मैग्नीशिया नहीं बता पाता है। वैसे भी मैग्नीशिया उतना ज्यादा नुकसानदायक नहीं है जितना फ्री लाइम है। तो मैं मोटा मोटा कहूं यहाँ पे सीधा सीधा शब्दों में, तो एक उपकरण है कैसा, चिमटे जैसा होता है ये। अगर मैं आपको बता दूं हल्का सा, देखो सीमेंट के इतने सारे टेस्ट पढ़ रहे हो और कोई अगर इसमें से एक ही आएगा, पूरा एक साथ आएगा तब तो थोड़ा थोड़ा लिखना पड़ेगा, एक ही आएगा तो ठीक से समझाना। ये ऐसे चिमटे जैसा होता है और ये जो खाना गोल देख रहे हो प्लान में है, अंदर ऐसे इस टाइप से, ये अंदर जो है ना वो इस टाइप से है पूरा, यानी ये खाली डब्बा जैसा है। खाली डब्बा ले लो गोल, ऊंचाई 30 मिलीमीटर, डायमीटर 30 मिलीमीटर, इसमें दो इंडिकेटर लगे हुए हैं लंबाई में, और ये कटा रहता है यहाँ से, इसी में वो पेस्ट भरा जाता है। क्या, सीमेंट का पेस्ट इसके अंदर भर दिया जाता है। कैसे भरेंगे सीमेंट का पेस्ट? पहला काम है सीमेंट में पानी मिला के पेस्ट बनाओ। कितना पानी?
सघनता में पानी कितना मिलाए थे, पी परसेंटेज पर मानक सघनता बनी थी ना, मानक सघनता में पी परसेंटेज चाहिए था। तो साउंडनेस टेस्ट जब करना पड़ेगा तो तुमको इसमें मिलाना पड़ेगा 0.78 पी पानी। पी क्या है? पानी मानक सघनता के पेस्ट के लिए पानी की मात्रा पी हो तो उसमें फिर साउंडनेस टेस्ट के लिए जो मात्रा मिलाई जाएगी वो 0.78 पी मिलाई जाएगी, ठीक है ना। इतना पानी मिलाने के बाद उसको उस इस उपकरण में भरेंगे और देखेंगे कि भरने के बाद पहले 24 घंटे तक ठंडे पानी में डालेंगे, उसके बाद इसके बीच का दूरी माप लेंगे, फिर इसको एक घंटे तक दोनों तरफ से कांच से बंद करके पेस्ट भराना, कांच से बंद करके एक घंटे तक गर्म पानी में बॉयल करेंगे, देखेंगे कि इनके बीच की दूरी क्या हो रही है, बढ़ रही है कि नहीं बढ़ रही है। तो इनके बीच की दूरी यदि यदि इनके बीच की दूरी 10 मिलीमीटर से ज्यादा बढ़ जाए तो मान लेंगे कि इसके अंदर कुछ चूना या मैग्नीशिया थे जो फैल गए। इस वजह से हम लोग कहते हैं कि इसका जो क्या है आपका जो इसके अंदर जो साउंडनेस है, यानी इसके अंदर दोष है, निर्दोष नहीं है, ठीक है। इसी तरीके से आप जमाव काल परीक्षण भी करते हैं सीमेंट का। जमाव काल परीक्षण क्या होता है सीमेंट का? सीमेंट देखो पानी मिलाने पे जमता है, ठीक है ना। इसको जमने की क्रिया जो होती है ना वो 30 मिनट के बाद शुरू होनी चाहिए। पानी डालें तुरंत सीमेंट जमने लगे तो फिर दिक्कत है। सीमेंट का तुरंत जमना बहुत बड़ी दिक्कत है, इसको 30 मिनट के बाद ही जमना चाहिए। कौन से सीमेंट को? ओपीसी को। बाकी दूसरे सीमेंट की मैं बात नहीं कर रहा हूं, ओपीसी को कम से कम 30 मिनट के बाद ही जमना चाहिए, ठीक है। हम कैसे पता करेंगे कि हमारा जो सीमेंट है वो कब जमना शुरू हुआ? तो इसके लिए हम लोग जमाव काल परीक्षण करते हैं। जमाव काल परीक्षण दो तरह से होते हैं, एक प्रारंभिक जमाव काल जो 30 मिनट तक होता है, 30 मिनट के बाद शुरू होता है। अंतिम जमाव काल वो समय होता है जब जमाव पूरी तरह से हो जाता है कंप्लीट, और उसके बाद केवल केवल वो कठोर होना शुरू करता है। सीमेंट में पानी मिलाने पे दो क्रियाएं होती हैं। सीमेंट लिए पानी मिलाए, पहले वो अपनी जगह पे जाएगा, हमने उसको ऐसे लगा दिया, ईंट ऊँट के नीचे दबा दिया, तो जमाव काल उसका जो है ना वो 30 मिनट कम से कम रहे ताकि उस उस समय ना सेट हो, 30 मिनट तक तो ना सेट हो। उसके बाद हम जब प्लेस कर लिए, लगा लिए, उसके बाद धीरे धीरे वो सेट होने लगे। लेकिन जो अंतिम जमाव काल होता है वो होता है 10 घंटे। तो दोनों टेस्ट करने पड़ते हैं कि इसका जमाव 30 मिनट के बाद शुरू हो रहा है कि नहीं, और 10 घंटे से पहले पहले खत्म हो जा रहा है कि नहीं। इसके लिए जमाव काल परीक्षण करते हैं। तो इसको जमाव काल परीक्षण में दो होते हैं, एक इनिशियल और एक final setting time. Initial setting time कैसे टेस्ट करेंगे? सीमेंट का फिर से पेस्ट बनाएंगे, और पेस्ट बनाने के लिए आप पानी की मात्रा, जैसे साउंडनेस टेस्ट के लिए रखे थे 0.78 पी ना, इसलिए जमाव काल के लिए जो पानी की मात्रा रखते हैं वो 0.85 पी रखते हैं।
जमाव काल के लिए पानी की मात्रा पॉइंट एट फाइव पी रखते हैं, और चाहे प्रारंभिक करें चाहे अंतिम जमाव काल करें। तो एक चीज जान लीजिएगा, प्रारंभिक जमाव काल के अंतर्गत, प्रारंभिक जमाव काल के अंतर्गत जैसे विकाट निडल ऑपरेटस में एक प्लंजर गिराया जा रहा था ना नीचे, देखिए ये जो आप क्लास ले रहे हैं, आप कोशिश करिए कि आप मेन क्लास कंप्लीट कर लें, जब फ्री ही है तो कर लीजिए, या ऐप डाउनलोड करेंगे ना तो जैसे कई लोगों को मिलता नहीं है कि अरे सर यूट्यूब पे पूरा मिल नहीं रहा, मिल जाएगा, प्लेलिस्ट बनी हुई है, लेकिन ना मिले तो ऐप डाउनलोड करिए, फर्स्ट ईयर की क्लास या एक रुपए में बस उस पर है, इसलिए एक रुपए किया गया है क्योंकि उससे कम रख ही नहीं सकते हैं वो, इसलिए किया गया कि वो फ्री ही है वहाँ पे एक तरीके से, ठीक है। बाकी नोट्स वगैरह भी वहाँ मिल जाती है। अगले सेमेस्टर से थोड़े बहुत पैसे दे दीजिएगा हमको, आपका मन करेगा तो, तो उससे क्या होता है हम लोग को भी सपोर्ट मिलता रहता है, हम लोग भी अच्छे अच्छे काम आपके लिए करते रहते हैं, ठीक है ना। तो अगले सेमेस्टर से थोड़े बहुत पैसे, हम एक रुपये इसलिए कि उससे कम रख ही नहीं सकते, तो एक रुपये इसलिए रखा गया कि सब एक जगह पे चीजें आपको दिख जाए, मिल जाए, ठीक है ना, इस वजह से वो एक रुपया रखा गया आपको चार्ज। उसका कोई ऐसा नहीं है, उसको फ्री कर ही नहीं, ऐप पे कुछ भी रहेगा तो पेड रहता है, ठीक है, और पीडीएफ हो सकती है लेकिन वीडियोज नहीं हो सकते हैं, तो इस वजह से ऐसा किया गया है। सीक्वेंस से पूरा मिल जाएगा मैं आपको फर्स्ट ईयर की क्लासेस सब कुछ, ठीक है। ऐप पे भी डाउनलोड करके आप वहाँ पे देख सकते हैं, केवल एक ही रुपये लगता है उसका चार्ज फर्स्ट ईयर वाला। उसके बाद में वही पाँच छः सौ रुपये में हम पूरा छः सात सब्जेक्ट आपको पढ़ा डालते हैं, ठीक है। हाँ तो और आप एक काम मेरे लिए ये फेवर करिए कि अगर अभी तक क्लास देख रहे हैं और आपको समझ में आ रहा है तो और लोगों तक वीडियो पहुंचाइए, इससे मेरी बड़ी मदद मिलती है, मुझे बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी ना। अगर देखो जब तुम कुछ अच्छा करते हो और लोग कहते हैं कि हाँ बड़ा अच्छा काम किया, तो मोटिवेशन मिलता है थोड़ा सा हम लोगों को। वैसे आपके मोटिवेशन से मैं मोटिवेटेड नहीं हूँ, मैं काम करता हूँ उससे मोटिवेट होता हूँ, लेकिन यदि आप लोग सपोर्ट बनाते हैं तो और अच्छा लगता है और मोटिवेटेड होते हैं। चैनल चल रहा है, आगे भी चलेगा, इस पर बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बहुत सारे काम आपको सीखने को मिलेंगे। जब आप इंजीनियर बनने जाएंगे उस समय बहुत सारे इस चैनल पर आपको आ, मकान के नक्शे वगैरह सारी काम, प्रैक्टिकल काम भी चलते हैं, ठीक है ना। तो वेबसाइट पर हमारी जो Civil Tech Solution dot in है उस पर ये सब भी चलता है, ठीक है। तो मैं आपको इतनी ज़्यादा जानकारी इसके बारे में अभी नहीं दे रहा हूँ क्योंकि अभी आपने शुरुआत की है अपने पढ़ाई की। लेकिन एक होता है कि मैं आपको दिन भर चीज़ें उल जलूल पढ़ाती रहूँ, एक होता है कि मैं एडवर्टाइजमेंट पे कम फोकस करता हूँ। मैं लाइव भी जल्दी नहीं आता हूँ आप लोगों से बात करने, क्योंकि मेरे अपने और भी काम चलते हैं तो मैं उसमें ज़्यादा इन्वॉल्व रहता हूँ। तो पढ़ाता हूँ, पढ़ाऊँगा, लेकिन जैसे वो होता है ना बिना मतलब कि ये कर देंगे वो कर देंगे, ऐसे करा देंगे, ऐसे दस सौ नंबर लाए, ऐसे पचास नंबर लाए, वो सब मुझे नहीं आता है, ठीक है। मैं काम की बात करूंगा आपके सामने और आपका भी समय कम लूंगा। जैसे अगर लाइव लाते हैं तो दो दो घंटे लेते हैं, एक चैप्टर शायद खत्म होता, मैं बता रहा हूँ एक चैप्टर खत्म करने में लाइव में दो घंटा लगता है, और अगर ढाई तीन घंटे में खड़ा रहता हूँ, मैं ही बोल रहा हूँ ना, कोई उधर से मुझे परेशान करने वाला है नहीं, तो उससे क्या होता है, और जागरूक बच्चे इतने से अच्छा पढ़ जाते हैं। लाइव क्लास में पढ़ाई कम हो पाती है। हाँ बोलिए कैसा लगा, समझ में आया, अच्छा, गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग, नहीं समझ में आता है मुझे, काम की बात करते हैं। आइए।
थोड़ा बात बीच बीच में इसलिए कर लेता हूं कि आप लोग बीच में बोर ना हो जाए। तो देखिए जो प्रारंभिक जमाव काल परीक्षण है उसमें हम लोग करते क्या है, उसमें भी विकाट निडल ऑपरेटस होता है और उसके अंदर मसाला भर के, जैसे प्लंजर गिराते थे ना ऐसे प्लंजर, तो प्लंजर ना गिरा के एक निडल पतली सी रहती है उसको गिराते हैं। निडल का एरिया जो होता है, क्रॉस सेक्शनल एरिया जो धंसता है, निडल मतलब सुई, वो एक स्क्वायर मिलीमीटर की क्या होती है, निडल होती है, one by one square millimetre की निडल होती है, उसको गिराते हैं। देखो मान लो हमने कहा कि जो गाढ़ापन का परीक्षण किए थे उसमें तो मोटा सा प्लंजर गिराया था, दस एम एम उसका एरिया था, दस एम एम का डाया था उसका एरिया नहीं, जो गिर रहा था उसका डायमीटर दस एम एम था। लेकिन जब हम वही चीज निडल गिराते हैं तब तो पट से पूरा धंस जाएगी, पतली सी निडल है, लेकिन इसको तुरंत नहीं गिराते हैं, उसके मॉल्ड में पेस्ट में भरेंगे। विकाट ऑपरेटस को जब छोड़ते हैं ना तो निडल धंसती है, तो तुरंत धंसाएंगे तो पूरा धंस जाएगी। लेकिन जैसे जैसे समय बीतेगा सीमेंट कड़ा होना शुरू करेगा, तो एक समय ऐसा आएगा जब लगभग 30 मिनट या 35 मिनट के बाद एक ऐसा समय आएगा जब वो धंसेगी, लेकिन 35 मिलीमीटर ही धंसेगी, पूरा अंदर तक नहीं धंसेगी, 40 मिलीमीटर तक। पूरी गहराई 40 मिलीमीटर होती है मॉल्ड की, उसमें 35 मिलीमीटर तक ही वो धंसेगी। तो हम समझ जाएंगे ये वही समय है, ये शुरू से पानी मिलाने से लेकर तब तक का समय जब विकाट निडल ऑपरेटस की निडल केवल 35 मिलीमीटर की गहराई तक धंसे, वह समय प्रारंभिक जमाव काल कहता कहलाता है। जबकि अंतिम जमाव काल वो समय होता है जब निडल धंसती थी और निडल के साथ में कॉलर यूज किया जाता है। धंसने की बात नहीं हो रही, एक निडल है ऐसे जो धंस जा रही पूरा, समझिए कटोरी में सीमेंट रखा है उस पर से गिराया जा रहा है निडल, 300 ग्राम का वेट लेके नीचे गिर रहा है, ठीक है। ये प्रारंभिक जमाव काल में निडल धंसती है, शुरू में पानी मिलाएंगे पूरा धंस जाएगी, समय बीतेगा केवल 35 मिलीमीटर धंसेगी। अब निडल के साथ कॉलर भी लगा दिया जाए और कॉलर में लगाने के बाद जब छोड़ा जाएगा इसको तो ये जब नीचे धंसेगी ना सीमेंट में, तो एक समय ऐसा आएगा कि निडल धंसना बंद कर देगी, केवल निशान छोड़ेगी। फिर और समय बीतेगा तो छोड़ेंगे ना तो सीमेंट एकदम कड़ा हो जाएगा, और 10 घंटे के बाद सीमेंट में पानी मिलाने के 10 घंटे बाद ऐसा होगा कि निडल धंसेगी ही नहीं, केवल सॉरी निडल केवल अपना निशान बनाएगी और कॉलर अपना निशान बनाएगा भी नहीं। कॉलर और निडल सोलो में दोनों निशान बनाएंगे। एक समय अंतराल ऐसा आएगा कि कॉलर अपना निशान बनाना बंद कर देगा और केवल निडल ही अपना निशान बनाएगी। वह समय पानी मिलाने से लेके तब तक का वह समय जब विकाट निडल ऑपरेटस में कॉलर और निडल की असेंबली में कॉलर अपना निशान न छोड़े, केवल निडल अपना निशान छोड़े, उस समय को ही हम लोग कहते हैं अंतिम जमाव काल यानी फाइनल सेटिंग टाइम। तो ये सब भी बताया गया है कि आपका प्रारंभिक जमाव काल क्या है, अंतिम जमाव काल क्या है, कार्यविधि क्या है उनकी करने की, ये सब एक बार रीडिंग लगा लीजिएगा, पूरा क्लियरिटी आपका आ जाएगा, ठीक है। अब अगला आ रहा है आपका अंतिम जमाव काल के बारे में देखिए क्या बोला है, यह अवधि 10 घंटे से अधिक नहीं होनी चाहिए, जबकि प्रारंभिक जमाव में 30 मिनट से कम नहीं होनी चाहिए। अंतिम जमाव काल 10 घंटे से ज्यादा ना हो और प्रारंभिक जमाव काल 30 मिनट से <clears throat> कम ना हो, तो ये दोनों में ये अंतर होता है, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिए अगला परीक्षण है सामर्थ्य परीक्षण। हमने अभी हम सीमेंट के कितने टेस्ट कर लिए, कोई एक ही टेस्ट आता है, सब आएगा तो बस थोड़ा थोड़ा बता के निकलो, पूरा पूरी बात मत करो, हल्का हल्का बता के निकलो कि टेस्ट में क्या किया जाता है, क्या होता है। अभी तक हमने टेस्ट किया फाइनेस्ट टेस्ट, उसका महीनता परीक्षण, दूसरा हमने किया उसका गाढ़ापन परीक्षण, उसका कर, कर लिया। गाढ़ापन के बाद हमने अंतिम जमाव काल, प्रारंभिक जमाव काल, और अगला टेस्ट आपका है सामर्थ्य परीक्षण, यानी आपका संपीड़न सामर्थ्य परीक्षण। इसका जो है तनन भी होता है, लेकिन अभी केवल हम लोग संपीड़न। संपीड़न में देखिए सत्तर दशमलव छह मिलीमीटर का क्यूब बनाते हैं, यानी सेवन पॉइंट जीरो सिक्स सेंटीमीटर का सेंटीमीटर का एक क्यूब बनाते हैं, ठीक है ना। इस क्यूब के ऊपर बल लगाते हैं ऐसे लगभग कितना, तीन सौ तीन सौ पचास के जी पर स्क्वायर सेंटीमीटर पर मिनट की दर से इस पर लोड लगाते हैं और देखते हैं कि किस लोड पर ये टूटता है। और इसका जो एरिया होता है क्यूब का ऊपर से, ये सात दशमलव जीरो छः गुणा सात दशमलव जीरो छः करेंगे ना, तो ये पचास स्क्वायर सेंटीमीटर क्या आएगा, एरिया आएगा इसका ऊपर का, यानी ऊपर का एरिया पचास स्क्वायर सेंटीमीटर होता है। क्यूब जब टूटता है तो उस बल बटाई पचास से भाग दे देंगे तो कितना केजी पर स्क्वायर सेंटीमीटर इसकी स्ट्रेंथ है कंप्रेशन में वो आ जाएगी, ठीक है ना। इसी तरीके से यदि हम लोग बात करें और भी इसकी सामर्थ्य, देखिए क्यूब बनाया गया है। अब क्यूब बनाते समय सीमेंट का जो क्यूब बनाते हैं, मतलब उसको एक मोल्ड में डाल के बनाते होंगे ना, सीमेंट का क्यूब कैसे बनेगा, एक मोल्ड में। देखिए यहाँ पे मशीन लगी है, इसी के अंदर रखा गया है ये सैंपल। सैंपल बनाने के लिए पानी की मात्रा जो रखते हैं, देखिए पानी की जितनी मात्राएं होंगी वो उसी पी की मात्रा से निकलेंगी। पी क्या है, मानक सघनता का पेस्ट बनाने के लिए पानी की मात्रा है पी। मानक सघनता का मतलब होता है गाढ़ापन बनाने के लिए एक निश्चित पानी की मात्रा चाहिए। उस पानी का पी बाई फोर करिएगा, पी बाई फोर और प्लस थ्री पॉइंट फाइव जोड़ करके इसमें इतना परसेंट लीजिएगा सीमेंट और बालू का कुल भार। जब ये टेस्ट किया जाता है इसमें एक तीन के मसाले में, एक तीन के मसा, एक और तीन बालू और सीमेंट का पेस्ट लिया जाता है एक तीन का, उसमें पानी मिलाते हैं। कितना पानी, P by four plus three point five पानी मिला देंगे। पानी मिलाने के बाद बनेगा एक पेस्ट। पेस्ट को एक सांचा रहता है उसमें भरेंगे, उसकी तराई करेंगे तीन दिन बाद, फिर सात दिन बाद, फिर अट्ठाईस दिन बाद, तीन बार उसको यहाँ पर लगा के टेस्ट करेंगे। देखिए प्रतिदर्श है, इसमें मशीन से लोड लगाया जा रहा है, यहाँ बता देगा कितने लोड पे टूटा है, डिवाइड कर देंगे, आपका आ जाएगा क्या, कि कितने लोड पे टूटा है, इसकी संपीड़न सामर्थ्य कितनी है। देखिए यहाँ पानी की मात्रा लिखा ना पी वाई, यहाँ पी सामान्य सघनता परीक्षण द्वारा ज्ञात किया गया पानी का मान है, वही सामान्य सघनता परीक्षण गाढ़ापन परीक्षण पहला था। तो ये था आपका। फिर उसके बाद जांच के बारे में इसके बताया है, और उसके बाद अगला, अभी इसके बाद और भी टेस्ट है सीमेंट के, ये बताया नहीं है, सीमेंट के और भी टेस्ट हैं, लेकिन हम लोग को उतना नहीं लिखना है। जब खाली पूछा सीमेंट के टेस्ट समझाइए तो ये बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया, जितने याद आ रहे हैं उतना समझा लो, जितना नहीं याद आ रहा उतना मत समझाओ, जाने दो। अभी टेंसाइल स्ट्रेंथ टेस्ट भी इसका है, इसका सीमेंट का टेंसाइल स्ट्रेंथ टेस्ट भी है, और भी टेस्ट है, इतना ही नहीं है, ठीक है, लेकिन उतना ही काफ़ी है। अब बोला अगला क्वेश्चन, सीमेंट उत्पादन की गीली विधि का वर्णन प्रवाह आरेख बनाएंगे। अब देखिए यहाँ पे प्रवाह आरेख बनाकर करें। प्रवाह आरेख क्या होता है, दिख रहा है, फ्लो चार्ट जिसको बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं हम लोग, फ्लो फ्लो चार्ट, ठीक है ना, इसको क्या बोलते हैं हम लोग, फ्लो चार्ट। तो एक चीज जान लीजिए, फ्लो चार्ट या प्रवाह आरेख क्या होता है। किसी भी, मैंने अभी पीछे बता दी कि प्रक्रिया को ऐसे बॉक्स बॉक्स में, जैसे सबसे पहले चूना पत्थर लेंगे, फिर मृतिका लेंगे 35%, फिर पानी लेंगे। इनको पहले चूना पत्थर को तोड़ेंगे और उसको टैंक में डालेंगे, फिर यहाँ मृतिका लेंगे, पानी से इसकी धुलाई करेंगे, फिर टैंक में डालेंगे। टैंक से दोनों ले आके वाश मिल यानी धावन चक्की को वाश मिल बोलते हैं, इसमें ले आके सुखाएंगे, सुखाने सॉरी उसमें पीसेंगे, पीसने के बाद उसमें से घोल निकलेगा, किसका, चूना और मृतिका पानी का घोल। इस घोल को स्लरी बोलते हैं। <clears throat> स्लरी को ले जा करके उसका जांच करेंगे कि उसमें क्या क्या चीजें और मिलानी है। मिलाने के बाद इस स्लरी को पकाएंगे और पकाने के लिए हम लोग इसको डालेंगे भट्टी में। देखिए बात यहाँ पे स्लरी का जांच और अनुपातन हुआ, उसके बाद पकाएंगे। पकाने के लिए घूर्णी भट्टी यानी रोटरी किन का प्रयोग किया जाता है। इसमें पीसा कोयला और हवा डाली जाती है ताकि इसमें आग लगी रहे। फिर इससे क्लिंकर निकलता है, क्लिंकर मतलब जले हुए सीमेंट के टुकड़े। उसके बाद क्लिंकर को ले जाके जिप्सम मिला के पिसाई कर देते हैं। पिसाई गोला चक्की या ट्यूब चक्की में होती है। फिर सीमेंट ले करके उसको तौल करके उसको भर करके सप्लाई कर देते हैं। ये गीली विधि का वर्णन है। देखिए इसी बात को बहुत डिटेल में मैंने, अगर आप Construction Material देख रहे हैं तो लेक्चर नंबर चार जरूर देखिएगा। लेक्चर नंबर चार में मैंने सीमेंट के बारे में इतना डिटेल में ये इसी इस चीज को, ये एग्जाम में लिखने के लिए है, ये कहाँ के लिए है, ये एग्जाम में लिखने के लिए है प्रवाह आरेख। लेकिन मैंने जो आपको समझाने के लिए बताया था वो जबरदस्त तरीका था। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ऐसे ही तैयार रखिएगा, ठीक है ना। अपनी भाषा में भी लिख सकते हैं कि क्या क्या स्टेप हैं, सबसे पहले क्या, सबसे पहले क्या, सबसे पहले क्या। सीमेंट बनाने के लिए चूना पत्थर, मृतिका, पानी तोड़े, संग्रह में इकट्ठा किए, ले जाके, जैसे यार यहाँ से चूना लिए, यहाँ से थोड़ा सा मिट्टी लिए, दोनों को मिला के पीस करके घोल बना लिए, घोल को ले जा करके देखें कि और कुछ मिलाना है क्या सीमेंट में। उसके बाद घोल को ले जाके भट्टी में डाले, भट्टी घूमने वाली घूर्णी भट्टी, उसमें पक रहा है। पकने के बाद उसमें से छोटा छोटा ढेला जल के निकला, उस जल को ढेले यानी क्लिंकर को ले जाके पीस दिए, पीस के उसको तौल के सीमेंट को सप्लाई कर दिए, यही तरीका है इसका, ठीक है। एक क्वेश्चन ये सीमेंट का हुआ। अब अब सीमेंट के लिए स्थलीय परीक्षण, देखिए जैसे सीमेंट में अभी आया था कि आप इसके लैब टेस्ट, सीमेंट के परीक्षणों को समझाइए क्वेश्चन था, तो वो था तो लैब में सब संपीड़न के निकाले, लीच एटिलियर निकाले, फिर कई सारे, लेकिन आपको सामान्य स्थल पर जांच करना है कि गए कहीं पर सीमेंट खरीदने, जांच करना है सही है कि नहीं, तो पूरा सीमेंट लैब में ले जाएंगे। छोटे कामों के लिए लैब टेस्ट जरूरी नहीं है। देखिए बड़े निर्माण कार्यों पर इस्तेमाल होने वाले सीमेंट का प्रयोगशाला में, लैब में परीक्षण करना आवश्यक है। बड़े बड़े कार्यों जैसे बांध, पुल, जल सेतु आदि पर सीमेंट की जांच के लिए कार्य क्षेत्र में आवश्यक रूप से प्रयोगशाला स्थापित की जाती है, उन्हें लैब बनाया जाता है बड़े कामों के लिए। छोटे अथवा कम महत्व के कार्यों के लिए सीमेंट की मौके पर ही परख कर ली जाए, मौके मतलब फील्ड में ही, इसमें कम समय लगता है और परिणाम भी तुरंत उपलब्ध होता है। सीमेंट के कुछ स्थलीय परीक्षण है। सीमेंट को ये जाना, जैसे आप अपने पापा के साथ सीमेंट खरीदने गए, तो ले आएंगे लैब में टेस्ट करने, हल्का फुल्का टेस्ट जो करना है यानी वहीं पर टेस्ट हो जाए, उस टेस्ट के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। और वो टेस्ट के बारे में लक्षण उसके कुछ है, देख लीजिए यहाँ पे। सबसे पहले उसका रंग चेक करिए सीमेंट का। आप ये सारी चीजें अगर देख लेते हैं तो लगभग पता लग जाता है। साधारण पोर्टलैंड सीमेंट का रंग विशेष प्रकार का हरा धूसर यानी गाढ़ा हरा रंग जिसको ग्रे बोलते हैं होना चाहिए। आप जानते हैं कि सीमेंट का कलर कैसा दिखता है, आपको भी मालूम है। महीनपन, सीमेंट बहुत महीन पिसा होना चाहिए, छूने से आप पता लगा लेंगे कि ये महीन है कि नहीं, ठीक है। ठंडक, सीमेंट का जो बोरा होता है उसमें हाथ डालेंगे ना तो वो ठंडा ठंडा सा लगना चाहिए। अगर वो गर्म लग रहा है इसका मतलब है ना उसमें रिएक्शन चल रहा है। यदि पानी आप डालेंगे सीमेंट में तो जानते हैं क्या होता है, पानी, लोग कहते हैं हाथ मत लगाओ सीमेंट में, हाथ कट जाएगा। क्यों कट जाएगा? क्योंकि जब सीमेंट क्रियाशील होता है या सेट हो रहा होता है तो वो गर्म हो जाता है और एकदम ताजा सीमेंट ठंडा होता है, ठीक है ना। सीमेंट के ढेर में हाथ डालने पर ठंड का अनुभव होना चाहिए, यदि ऐसा नहीं है तो सीमेंट काफी पुराना है, सीमेंट काफी पुराना है, ठीक है। <clears throat> सीमेंट काफी पुराना है का मतलब ये हुआ, यहां पर देखिएगा ऐसे, हाँ पुराना है, ठीक है। उसके बाद आपका आता है पानी में जांच, यानी पानी पानी की भरी कोई बाल्टी है, एक मुट्ठा सीमेंट लेके ऐसे घोल के डाल दिए, वो सीमेंट धीरे धीरे क्या होना चाहिए, तली में बैठ जाना चाहिए। यदि वो तली में नहीं बैठ रहा है, या तो तली में ना बैठे या तो ऐसे डालें तुरंत खट से बैठ जाए, दोनों दिक्कत है। धीरे धीरे तली में बैठना चाहिए, ठीक है ना, धीरे से तली में। यदि यह पानी की सतह पर तैरता है तो इसे अस्वीकार कर दें। ढेलों की उपस्थिति, सीमेंट के बोरे में हाथ डालेंगे तो ढेले ना हो, हो सकता है कहीं से नमी मिल गई हो, पानी या कड़ा हो गया हो, वो अब काम नहीं करेगा, जम गया है वो, तो ढेला नहीं होना चाहिए, या है भी तो खाली ऐसे दबाएं तो टूट जाए।
ढेलों नमी नहीं होनी चाहिए और नम वायु के संपर्क में आने पर इसमें छोटे छोटे ढेले बन जाते हैं। यदि ढेले अंगूठे के दाब पर न टूटे तो सीमेंट सेट हुआ माना जाना चाहिए, ऐसा सीमेंट बेकार होता है। खुरदुरापन, सीमेंट को उंगलियों से मसलने पर एक चिकना लगना चाहिए। मिलावट की जांच, मुट्ठी भर सीमेंट लेकर उसको एक लोहे की प्लेट में रखकर 20 मिनट तक गर्म करें। मिलावटी सीमेंट गर्म करने पर अपना रंग बदल देता है, ठीक है ना। और गोला जांच, सीमेंट बालू एक चार का मसाला बनाइए का गोला बनाकर इसकी तीन दिनों की बाद जांच पर यह आसानी से टूटना नहीं चाहिए। यानी कि अगर थोड़ा और समय आपके पास है जांच करने का तो गोला बना के तीन दिन तक छोड़ दीजिए और तोड़ के देखिए वो टूट जा रहा है कि नहीं। ये सब सामान्य तरीके हैं बिना ताम झाम के आसानी से सीमेंट का टेस्ट करने के लिए, ठीक है ना। जबकि लैब में टेस्ट करने के लिए समय भी चाहिए होता है, कई बार 24 घंटे सुखाना, ये करना वो करना, तमाम चीजें चाहिए होती हैं और भी बहुत कुछ। तो सीमेंट से लगभग सारे Important Questions हमको लगता है हो चुके हैं। और अब हमारा अगला चैप्टर आता है जिसको बोलते हैं प्रकाष्ठ एवं प्रकाष्ठ आधारित उत्पाद, यानी कहते हैं timber and wood based products. बात समझ में आ रही ना? यानी ये आपका चौथा चैप्टर है जिसको कहेंगे टिम्बर। इसके बाद हम लोग का कौन सा चैप्टर होगा? मेटल होगा, नहीं पेंट होगा, मेटल होगा और उसके बाद मिसलेनियस होगा। इतने टॉपिक हम लोग के होंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर हम लोग का जो अगला है प्रकाश और प्रकाश उत्पाद, उसमें क्या है तो इसके बारे में देखिएगा हम लोग का <clears throat> क्या कहानी चल रही है। अगला चैप्टर हम लोग का क्या चल रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है टिम्बर का, सबसे ज्यादा मैं कह लूं पूरे चैप्टर में इंपॉर्टेंट। तो इसका सीजनिंग, यानी टिम्बर का जो सीजनिंग होता है, ये कईयों बार मतलब रिपीटेड भी है और इंपॉर्टेंट भी मेरे हिसाब से है कि टिम्बर के अंदर सीजनिंग कैसे की जाती है। लकड़ी से नमी को निकालना, लकड़ी में देखो हरा लकड़ी में एक रस होता है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, सैप बोलते हैं। इस सैप को रिमूव करना ही कहलाता है क्या, इसमें सैप को रिमूव करना ही कहलाता है इसकी सीजनिंग। रिमूव नहीं करते हैं बल्कि इसकी मात्रा को बहुत कम करके 10 से 12 परसेंट तक ले आते हैं। तो पहले बोला है कि प्रकाश के संशोषण के क्या उद्देश्य हैं, इसकी विभिन्न विधियों का वर्णन करें। उद्देश्य क्या होगा, लकड़ी, हरी लकड़ी से यदि सैप नहीं निकलेगा और हम इसको चीर फाड़ के कोई भी चीज बना दिए तो बाद में ये सैप निकलेगा जब सूखेगी लकड़ी तो, और लकड़ी ऐंठ जाएगी, या गीली लकड़ी में फंगस या कीटों का अटैक तेजी से होता है, गीली लकड़ी सड़ भी जाती है, तमाम दिक्कतें लकड़ी के अंदर आती हैं। इसलिए इसका उद्देश्य क्या है, सीजनिंग करके हम लकड़ी में सैप की मात्रा को बिल्कुल कम कर देते हैं। और इससे क्या-क्या फायदे होते हैं, यानी हमारा संशोषण का, सीजनिंग का क्या उद्देश्य है। प्रकाश यानी लकड़ी के संशोषण मतलब होता है सीजनिंग।
सीजनिंग, इसका क्या उद्देश्य है? पहला उद्देश्य क्या है? दोष मुक्ति। संशोषित प्रकाश यानी सीजन्ड टिम्बर सिकुड़ता और टेढ़ा मेढ़ा नहीं होता है। कभी आप देखें घर में तखत देखे होंगे तो तखत पे पटरा बना होगा तो एकदम चिपका हुआ, अब बाद में देखते हैं वो सिकुड़ करके बीच में बड़ा बड़ा गैप बन जाता है, एक पटरा से दूसरे पटरा में काफी गैप होता है। क्या बनाते समय उतना गैप रखा गया होगा? नहीं, वो लकड़ी क्या हुई है? सिकुड़ी है। क्यों? क्योंकि उसकी सीजनिंग सही से नहीं हुई थी, बाद में वो सिकुड़ा। यही सब दिक्कतें हैं। तो बाद में अगर सीजनिंग की हुई लकड़ी है तो उसके अंदर क्या दिक्कत आती है? वो टेढ़ा मेढ़ा या ऐंठन फटाव तने जैसे दोष नहीं आते हैं, ठीक है ना। अब इसी तरीके से यदि दूसरा बात करें हम लोग यहाँ पे, कह रहा है कि सुकर प्रकाश, यानी अगर लकड़ी से रस निकल गया ना तो इसको काटना छांटना आसान हो जाता है, रंदा चलाना इसके ऊपर आसान हो जाता है, जिसको प्लेनर बोलते हैं। स्थिर जोड़, संशोषित लकड़ी में बने जोड़ अपनी ठीक स्थिति में बने रहते हैं और ढीले नहीं पड़ते हैं। लकड़ी ताजी है, उसके अंदर कील मार दिए, ठीक है, बाद में वो फैल गया लकड़ी, मान लीजिए सूखने पर फैल गया किसी तरह से, तो कील मारे थे, गैप बना था, वो गैप भी फैल जाएगा, यानी इस केस में खराब हो जाती है कहानी। फिर पेंटिंग करना, यानी इस पर पेंट और वार्निश उत्तम होता है, कास्ट हवा में आकर्षण आ जाता है। मतलब सीजनिंग की हुई है लकड़ी तो पेंटिंग करना भी आसान है, कीट का प्रकोप इसके ऊपर नहीं पड़ता है, जल्दी गलती नहीं है, सामर्थ्य बढ़ जाती है, इसका एज बढ़ जाता है और इसके भार में काफी कमी हो जाती है, हल्का हो जाता है, यानी आवश्यक भार कम हो जाता है, ठीक है। लकड़ी गीला रहता है तो भारी रहता है, सीजनिंग के बाद ये काफी हल्का हो जाता है, ठीक है। अब देखिएगा यहाँ पे, अब उद्देश्य क्या क्या है, तो उद्देश्य तो समझ गए, विधियां एक्चुअली क्या है, विधियां। विधियां मतलब अगर आपको लकड़ी से निकालना है इसका रस तो उसके क्या क्या तरीके हैं। देखिए मोटा मोटा बांटा जाना तो दो मुख्य तरीके होते हैं। दो मुख्य तरीके कौन कौन से होते हैं? पहला नेचुरल सीजनिंग और दूसरा होता है आर्टिफिशियल सीजनिंग। यदि हम लोग नेचुरल सीजनिंग की बात करेंगे तो लकड़ी का जो पेड़ गिराया जाता है तो उसका जो लट्ठा निकलता है, लॉग जिसको बोलते हैं, वो लेना, उसकी छाल वाल उतार के उसको तीन चार सालों तक खुली हवा में छोड़ देना, ऊपर से ढक देना ताकि बारिश न लगे उस पर, पाला ना गिरे, लेकिन उसके अंदर से हवा का संचरण होता रहे, ठीक है ना। उसको बोलते हैं एयर सीजनिंग या वायु संशोषण। तो देखिए पहला वायु संशोषण है जो एक तरह से क्या है, नेचुरल सीजनिंग है, नेचुरल सीजनिंग है, ठीक है ना। नेचुरल सीजनिंग के अंतर्गत देखिए वायु संशोषण प्रकाश के लट्ठों, स्लीपर, बल्लियों इत्यादि खुली हवा में इस प्रकार देखिए ये रखा गया है, एक ऐसे फिर एक इसके लंबवत खाली मैदान में रखा गया है। ये पूरा इस टाइप से जमीन पर रख दिया गया है कि उनमें आपस में थोड़ी दूरी बने रहे, उनके अगल बगल से हवा का संचरण होता रहे। ये चट्टों को जमीन की नमी, सीधी धूप और वर्षा से बचाना चाहिए, ये बात मैंने बताई आपको। इसके लिए चट्टों के ऊपर छप्पर प्रकार की छत डाल दें, यानी चादर वगैरह की छत डाल दें, या फिर जो छप्पर वगैरह बनता था। तो ये था आपका नेचुरल सीजनिंग। इसके अलावा होते हैं आर्टिफिशियल सीजनिंग। और आर्टिफिशियल सीजनिंग देखो ये तो केवल नंबरिंग कर दिया है, तुम चाहो तो नेचुरल सीजनिंग में एयर ड्राइंग लिख दो और फिर आर्टिफिशियल में ये सब जो बहते पानी है। बहते पानी का मतलब समझते हो? बहते पानी का मतलब समझते हो? बहते पानी का मतलब हुआ कि लकड़ी को किसी नदी वगैरह में, जैसे आपने देखा होगा <clears throat> कि नदियों में अगर लकड़ी का लट्ठा, ऐसे लकड़ी को रस्सी से बांध लो, नदी में लटका दो और वो पानी इसके अंदर से घुसेगा, फिर उधर से निकलेगा, लट्ठे के अंदर पूरा पानी क्या हो जाएगा, भिन जाएगा। तो पानी एक बार अंदर गया तो रस तो निकल जाएगा पूरा, और पानी रहेगा तो वो तो खाली बाहर रख दो धूप में, जल्दी से वो सूख जाता है। यानी पानी वाली लकड़ी जल्दी सूखती है, रस वाली जल्दी नहीं सूखती है। तो बहते पानी में अगर लकड़ी को छोड़ा जाए तो इसका एक संशोषण हो जाता है, और ये इसमें लगता है लगभग चार सप्ताह, तीन से चार सप्ताह का समय। उसमें कितना समय लगता है जानते हैं आप? एयर में इसमें लिखा है कि नहीं पता नहीं, लेकिन तीन से चार सालों तक का समय इसमें लग जाता है। इसमें तीन से चार सालों तक का समय लगता है। बहते पानी द्वारा करेंगे तो तीन तीन से चार सप्ताह तक पानी में छोड़े रखिए। एक तो ये इसका ये फायदा है ना, ये ये दोनों तरीके सरल थे, आसान थे, ठीक है। तीसरा होता है पानी में उबाल कर, पानी पूरा बड़ा बड़ा हौज लीजिए, हौज मतलब जिसके अंदर से क्या हो, पानी को उबाला जा सके, बॉयलर हो बड़े बड़े, और उसमें लकड़ी का लट्ठा डाल दीजिए तो पानी बॉयल होकर इसके अंदर जाएगा और पूरा क्या करता है, रस इसका निकाल देता है। लेकिन इसमें ना लकड़ी खराब हो जाती है, इसके रेशे खराब हो जाते हैं। तो चार से छह घंटे तक पानी में डाला जाता है, गर्म पानी प्रकाश की कोशिकाओं में पहुंच जाता है, जिसके द्वारा रस घुलकर बाहर आ जाता है। इसके बाद प्रकाश को सुखा लिया जाता है। ये बात तो सही है, लेकिन ये विधि उतनी अच्छी नहीं है। क्यों? रीजन मैंने आपको बताया, पानी में उबालने से प्रकाश की प्रत्यास्थता तथा सामर्थ्य घट जाती है। संशोषण की विधि महंगी है, बस ये कि समय कम लगता है। देखो जो जितनी अच्छी विधि है उसमें समय उतना ही ज्यादा लगता है। इसी वजह से हम लोग दूसरी विधियों को अपनाते हैं जब कम समय में काम करना हो, ठीक है ना। लेकिन फिर उसके बाद वाष्प द्वारा भी कर सकते हैं। वाष्प का मतलब होता है कि गर्म भाप को प्रवाहित किया जाए, लकड़ियों को रख करके कमरे में उसके अंदर भाप डाली जाए, भाप भी इसको निकाल देगी। इससे भी लकड़ी की क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं मिलती है। गर्म वायु द्वारा भी होता है, फिर रासायनिक होता है, विद्युत संशोषण होता है। तो ये जो गर्म वायु है ना, इसको हम लोग भट्ठा संशोषण भी कहते हैं। गर्म वायु को हम लोग भट्ठा संशोषण भी कहते हैं। और एक चीज जान लीजिएगा, ये <coughs> BIS recommended है, ये उतना बुरा भी नहीं है। एक बंद कमरे में लकड़ी के चट्टे लगा करके, बंद कमरे में लकड़ी के चट्टे लगा करके इसके अंदर क्या होती, गर्म हवा डाली जाती है, और तापमान और आर्द्रता पर, यानी इसके टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी पे पूरा कंट्रोल रखा जाता है। इससे केवल कुछ ही घंटों में, यानी केवल चार घंटों में ही लकड़ी का पूरा रस क्या होता है, निकल जाता है, निर्वात उत्पन्न करके। निर्वात का गर्म भाप डालें और इसके अंदर फिर क्या कर देते हैं हम लोग, निर्वात का मतलब होता है वैक्यूम क्रिएट कर देना। आपको नहीं मालूम है कि जब किसी चीज में वैक्यूम क्रिएट होता है, जैसे पढ़ाएंगे अभी, अभी इस पर लंबी कहानी चलनी, कम इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि फिर ज्यादा बताना पड़ जाएगा। अभी के लिए बस इतना जाना कि वैक्यूम का अपने आप में बहुत खेल है। चाहे मोटर चलाना हो, चाहे आप कभी आ, आप भी अगर अंतरिक्ष में चले जाए ना, हवा में, जानते हो पहाड़ों पे तुम लोग सुने होंगे कि माउंट एवरेस्ट पे इन्होंने चढ़ाई कर दी, तुम कहोगे यार धीरे धीरे कोई चढ़ेगा तो चढ़ ही ना जाएगा माउंट एवरेस्ट पे, कौन सी बड़ी बात है भैया। नाक मुंह से खून निकलने लगेगा तुम्हारे, क्योंकि वायुमंडलीय दाब घट जाता है ऊपर। इसका कारण बहुत सारे लोग जो पढ़े होंगे वो जानते होंगे, नहीं जानते तो चिंता मत करिए, अभी हमसे मुलाकात यदि आपकी हुई थर्ड सेमेस्टर में तब बताएंगे। थर्ड का मतलब सबके में अलग अलग, जैसे फ्लूइड मैकेनिक्स पढ़ाना हुआ, स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल्स पढ़ाना हुआ, तो उन जगहों पर इसका हम लोग अच्छे से यूज पढ़ेंगे। इसके अलावा ये सब तो तरीके थे ही, उसके अलावा जो आपका आता है वो आता है रासायनिक संशोषण। कई ऐसे केमिकल आते हैं जिनको लकड़ी के ऊपर यदि लेप लगा दिया जाए, जैसे लकड़ी का लट्ठा था, इसमें नमी थी, केमिकल लगा देंगे तो वो केमिकल नमी खींच लेते हैं। जैसे नमक, नमक जानते हैं पानी को बहुत तेजी से सोखता है, ये चीज जान लीजिए। नमक क्या होता है, पानी को बहुत तेजी से सोखता है, तो ऐस, इसको बोलते हैं केमिकल, यानी नमक की सहायता से नमी को दूर किया जाता है। सॉल्ट ला, जैसे इसमें जो आपका नीला थोथा होता है या सॉल्ट होते हैं उनका लेप कर दिया जाता है, वो नमी को खींच लेते हैं। उसके बाद विद्युत संश्लेषण, लकड़ी हो नमी हो गीला हो लकड़ी, उसके दोनों सिरों पर क्या हो जाए, विद्युत का तार लगा दिया जाए, वो सूख जाएगा लकड़ी पूरा इलेक्ट्रिसिटी से। तो इस इन सब से लकड़ी थोड़ी खराब होती है। तो कृत्रिम में लगभग लकड़ी खराब हो जाती है, एकदम खराब नहीं हो जाएगी, मतलब सामर्थ्य कम हो जाएगी। कृत्रिम में सबसे अच्छा है ये भट्ठा, यानी किन सीजनिंग जिसको बोलते हैं, ये सबसे अच्छा है किन में, जबकि एयर ड्राइड में तीन से चार साल का समय लगता है और इसमें केवल चार घंटे का। तो अगर आपको करना भी है तो सबसे एक नंबर की क्वालिटी तो किन उसकी है, एयर ड्राइंग की, नेचुरल सीजनिंग की। लेकिन अगर कृत्रिम भी करना है तो उसमें सबसे अच्छा कौन सा है, गर्म वायु द्वारा, या जिसको भट्ठा संशोषण कहते हैं। इसको याद रखिएगा। विधियां इतनी थी, इसमें से ये दोनों खास के बारे में भी मैंने आपको बताया। लकड़ी से और सा कौन सा क्वेश्चन है, कह रहा है यहाँ पे कि बहिर्जात वृक्ष के तने की संरचना समझाइए। ये भी अच्छा क्वेश्चन है, आने की संभावना है इसके भी। पीछे वाला तो बहुत इंपॉर्टेंट था, ये भी है, मैंने हम जितने लिए हैं इसमें क्वेश्चन ना वो सब इंपॉर्टेंट ही है, सबको तैयार रखिएगा।
बहिर्जात वृक्ष के तने की संरचना, इसका मतलब हुआ आपको मैंने एक बार मेन क्लास में लकड़ी का तना काटा था। बहिर्जात का मतलब होता है एक्सोजेनस ट्रीज, यानी इसको एक्सोजेनस ट्री बोलते हैं। एक्सोजेनस ट्री का स्ट्रक्चर समझाना है कैसा होता है, मैं आपको बता दूं। उसमें ये चीजें पाई जाती हैं, छाल है, पित्त है, कैम्बियम परत है, मज्जा रश्मि है, सैप कास्ट है, वार्षिक वलय, अंतःकाष्ठ है। अगर मैं इसको आपको दिखा दूं थोड़ा सा हल्का सा, तो आप यहाँ पर देख लीजिएगा, यहाँ पे ये हुआ बहिर्जात वृक्ष आपके सामने, यहाँ पर इसका काट बना हुआ है, ठीक है ना। ये यहाँ पर इसका एक्सोजेनस ट्री का क्रॉस सेक्शन यहाँ पर बना हुआ है। अब ये देख लीजिएगा यहाँ पे जरा, <clears throat> लकड़ी का तना जब आप काटते हैं, जैसे ये लकड़ी का लट्ठा है, मान लीजिए ये लकड़ी का लट्ठा है, ठीक है, गोल लट्ठा है, आप इसको काटेंगे ना तो इसका यहीं पर ये चीज, ये चीज जो ये है ना, ये वाला व्यू यही हम लोग देख रहे हैं यहाँ पे, ठीक है ना। देख रहे हैं कैसे, तो देखेंगे बाहर बाहर जो होती है ना, इसके चारों तरफ छाल लपेटी गई रहती है, तो जो बाहर बाहर खुरदुरा हिस्सा होता है उसको बाहरी छाल यानी बोलते हैं आउटर बार्क। अगर आया कि एक्सोजेनस ट्री का क्रॉस सेक्शन समझाइए या स्ट्रक्चर ऑफ एक्सोजेनस ट्री समझाइए, तो ध्यान रखिएगा आपको ये डायग्राम बनाना पड़ेगा, ठीक है ना। बाहरी छाल को आउटर बार्क बोलते हैं। बाहरी छाल को यदि आप लकड़ी के हटाएंगे ना तो पेड़ के अंदर एक पतला सा कपड़ा जैसा दिखेगा, ऐसे खींचेंगे तो जैसे लगता है कि वो वो भी एक छाल है लेकिन बाहर के अंदर है। उसको भीतरी छाल यानी इनर बार्क बोलते हैं, उसको भीतरी छाल या क्या बोलते हैं, इनर बार्क बोलते हैं। फिर दोनों छाल के अंदर एक परत होती है, आपको मालूम है लकड़ी ना बाहर से सख्त होती है ऐसे, लेकिन ठीक अंदर ना देखेंगे गोंद जैसा चिपचिपा चिपचिपा सा पदार्थ होता है, वो ताजी लकड़ी होती है जो उस परत, उसको सैप बोलते हैं, वही हटाना रहता है। जब सीजनिंग कर रहे थे तो वही हटा रहे थे, तो वो सैप ना धीरे धीरे कठोर होकर फिर लकड़ी बनता है, फिर नया सैप आता है, फिर लकड़ी बनता है, फिर नया सैप आता है। तो सबसे अंदर सबसे पुरानी लकड़ी होती है और जो बाहर लकड़ी होती है वो काफी नई लकड़ी होती है। मतलब ऐसे मत सोचिएगा कि अंदर बीच से आ रहा है पेड़ ऐसे बन रहा है, बाहर बाहर से आ आके लकड़ी ऐसे तैयार होती है, ठीक है, ये जान लीजिएगा। भीतरी छाल के ठीक अंदर होता है कैम्बियम लेयर, इसको इंग्लिश में भी मैं नाम सबका लिखता जा रहा हूं, इसको क्या बोलते हैं, कैम्बियम लेयर यानी एधा परत इसको बोलते हैं। और कैम्बियम लेयर की अंदर की लकड़ी ताजी बनी, क्योंकि कैम्बियम लेयर में जो रस होता है उसी रस से लकड़ी बनती है, तो वो कैम्बियम लेयर के ठीक अंदर वाली लकड़ी जो होती है उसको सैप वुड बोलते हैं, यानी सॉफ्ट वुड भी होता है, ये नरम लकड़ी होती है। और नरम लकड़ी के अंदर कठोर लकड़ी यानी हार्ट वुड होती है, हार्ट वुड ये अंतःकाष्ठ या हार्ड वुड भी कहते हैं इसको, हार्ड एच ए हार्ड भी कहते हैं, और हार्ट वुड मतलब अंदर की भीतरी ये होती है। और सबसे बीच में जो लकड़ी होती है कठोर, इसको हम लोग बोलते हैं पित्त, यानी इसका ये सबसे काले रंग की लकड़ी होती है, बीच का हिस्सा, ये बीच का हिस्सा होता है इसका, ठीक है ना।
अब आपने ऐसे आया तो जरूर, लेकिन पित्त से कुछ लाइनें ऐसे चली रहती हैं, ऐसे ये दिखाई देंगे, ये लाइन है, दरारों की बात हम नहीं कर रहे हैं, लाइंस की बात कर रहे हैं। इन लाइनों को हम लोग बोलते हैं जो इधर की तरफ गई, इनको मज्जा रश्मि यानी बोलते हैं मेडुलरी रेज, इंग्लिश नाम लिख दे रहा हूं, मेडुलरी रेज बोलते हैं। और ये हर साल जब सैप सूखता है एक लेयर बनाता है, फिर एक लेयर, फिर एक लेयर, हर साल लकड़ी में एक नई नई लेयर आके जुड़ती है, फिर बाहर एक नया सैप, फिर एक लेयर, एक हर साल एक नई लेयर जुड़ती है और इस लेयर को बोलते हैं वार्षिक वलय यानी एनुअल रिंग। हर साल जुड़ने वाली रिंग जो बनती है एक एनुअल रिंग बोलते हैं। यानी वृक्ष की यदि आयु बतानी रहे तो एनुअल रिंग की मदद से इसकी आयु भी हम लोग बता सकते हैं। तो मैंने आपको क्वेश्चन भी दिखाया कि क्या पूछा है और उसका पूरा आंसर भी हम लोगों ने देख लिया। यहाँ पे क्वेश्चन ये पूछा था हम लोगों से कि एक्सोजेनस ट्री का स्ट्रक्चर समझाइए, और उस स्ट्रक्चर को हमने समझा भी पूरा, उसका इंग्लिश हिंदी नाम भी देख लिया। अगला क्वेश्चन पूछा है कि विभिन्न प्रकार के प्रकाष्ठ उत्पाद का उल्लेख कीजिए, यानी लकड़ियों से क्या-क्या बनता है, विभिन्न प्रकार के प्रकाष्ठ उत्पाद, वुड बेस्ड प्रोडक्ट का उल्लेख करिए, ठीक है ना। एग्जाम के अंतिम दिन इस वीडियो को देख के जरूर जाइएगा, जिस दिन एग्जाम रहे उसके एक दिन पहले इस वीडियो को पूरा देख के जाइएगा। साथ में अगर आप एक पेपर देख पाए तो बड़ा अच्छा रहेगा। प्रीवियस ईयर का पेपर आपको मिल जाता है, नहीं तो आपको एप्लीकेशन पे मैं कोशिश करूंगा कि उसका स्कैन कॉपी डलवा दूं, ठीक है ना, <coughs> डलवा दूंगा तो देख के जाइएगा। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, लकड़ियों से कई चीजें बनाई जाती हैं, लकड़ी से ही बनता है। अगर मैं वन बाई वन चीजों की बात करूं तो लकड़ी से ही ये सब चीजें बनती हैं। ये सब चीजें क्या है मैं सबके बारे में थोड़ा थोड़ा बताऊंगा। जैसे प्लाई या विनियर, लकड़ी को मैंने बताया भी था आपको कि लट्ठा होता है, ऐसे लकड़ी का मान लीजिए ये लट्ठा है, ठीक है ना। तो एक लेथ मशीन आती है, लेथ मशीन कैसी होती है मैं आपको बता दूं, ऐसे नुकीला इसके अंदर ऐसे ऐसे नुकीला टाइप का ऐसे लगा रहता है लेथ मशीन में, ठीक है ना। और जब लकड़ी जाती है इसके ऊपर तो ये लकड़ी को पूरा छीलते हुए इसकी लेयर बनाता है, यानी लकड़ी लकड़ी को यहीं से ना पकड़ के ऐसे घुमाया जाएगा। और लेथ ये पूरा बहुत हार्ड ब्लेड होती है, तो ये लकड़ी ना ऐसे कटने लगती है, ऐसे जाके ऐसे कटने लगती है। और जब ये लट्ठा घूमेगा ना तो ये लकड़ी पूरा कटते हुए इसके ऊपर, आप ही सोचिए ये घुमाएंगे तो यहाँ एक पूरी लेयर निकलती चली जाएगी, ऐसे पूरी लेयर निकलती चली जाएगी। कैसे, अगर मैं आपको हल्का सा समझा दूं तो ये समझिएगा ऐसे।
ये आपका है, ठीक है ना, ये आपका लेथ मशीन है। मशीन का ये हिसाब है पूरा। ये बहुत ही क्या होता है, हार्ड ऐसे ब्लेड टाइप का होता है, ठीक है। और इसी से जब ये इसी पर घूमता है ना, तो ये लकड़ी का जो हिस्सा होता है, ये लकड़ी का हिस्सा काट करके इसको यहाँ से ऐसे कटना शुरू होता है लकड़ी का ये हिस्सा, और यहीं पर ये बना देता है किसको। अब ये घूमता जाएगा और यहाँ पे एक मोटी प्लाई सीट के रूप में क्या होगी, निकलती। इसीलिए प्लाई खूब लंबी लंबी चौड़ी चौड़ी एक की एक बनती है, ठीक है ना। तो लेथ मशीन पर ये प्लाई या विनियर बनाया जाता है। ये कैसी लकड़ी से बनाया जाता है, जैसे प्रकाश के मुख्य उत्पाद यानी लकड़ी से बनने वाली चीजें, पहली चीज है प्लाई। <coughs> अब इसके बारे में सुनिए, प्लाई एक से छह एम एम मोटी लकड़ी की सीट होती है जो लेथ मशीन पर लकड़ी के गोल लट्ठों को, संशोषित लट्ठों को यानी सीजन लकड़ी को रख के बनाई जाती है। इसके लिए मुख्य रूप से महंगी लकड़ी जैसे सागौन इत्यादि का प्रयोग किया जाता है। दूसरी चीज है प्लाईवुड। कई सारी ऐसी प्लाई को आपस में जोड़ करके प्लाईवुड बनाई जाती है। प्लाई की संख्या तीन, पांच, सात या नौ की विषम संख्या में, जैसे ये प्लाई बना, प्लाई एक लिए एक प्लाई, फिर उसके ऊपर दूसरा प्लाई, फिर तीसरा प्लाई, लेकिन देखिएगा एक प्लाई ऐसे तो दूसरी ऐसे, फिर तीसरी ऐसे, एक दूसरे से लंबवत, यानी प्लाइयों को तीन, पांच, सात, नौ की विषम संख्या में एक दूसरे के ऊपर रखकर और किसी एडहेसिव यानी सरेस से जोड़ करके प्लाईवुड का निर्माण किया जाता है। और ये भी मतलब एक हार्ड, ये बहुत पतला होता है तो ये हार्ड वुड की तरह, लकड़ी की तरह हो जाएगा। लेमिनेटेड बोर्ड, अगर एक प्लाई फिर दूसरा प्लाई और उसके बीच में कुछ नरम लकड़ी कोर में भर करके एक टुकड़ा बनाया जाए तो उसको हम लोग लेमिनेटेड बोर्ड बोलते हैं। इस बोर्ड को ब्लॉक बोर्ड जो होता है वो लेमिनेटेड बोर्ड की तरह ही होता है, लेकिन उसमें जो ये ब्लॉक्स होते हैं, लेमिनेटेड बोर्ड में ब्लॉक की जो चौड़ाई होती है ना वो 75 मिलीमीटर तक होती है। कोर में, कोर में जो लकड़ी भरी जाती है, दोनों तरफ प्लाई है, बीच में कुछ 75 मिलीमीटर के बड़े बड़े दफ्ते भरे जाते हैं, जबकि ब्लॉक बोर्ड में ये छोटे छोटे ब्लॉक्स के रूप में भरा जाता है, ठीक है ना। बैटन बोर्ड में बत्ते भरे जाते हैं। हार्ड बोर्ड या फाइबर बोर्ड में, हार्ड बोर्ड या फाइबर बोर्ड में क्या किया जाता है, लकड़ी का बुरादा लेंगे, ठीक है ना, लकड़ी का बुरादा लेंगे या लकड़ी का छीलन लेंगे, उसके साथ गोंद मिलाएंगे। दफ्ती देखें, जिससे पर पहले एग्जाम देने जाते थे, पहले भूतकाल में याद करिए, एग्जाम देते समय जब आप बच्चे थे तो एक छोटा सा दफ्ती का टुकड़ा लेके जाते थे, उस पर रख के लिखते थे, वो फाइबर बोर्ड का बना होता था। तो फाइबर मतलब लकड़ी के रेशे या फाइबर को गोंद के साथ मिला करके हाइड्रोलिक प्रेस में दबा करके फाइबर बोर्ड बनाया जाता था। ये सब लकड़ी के प्रोडक्ट है। क्या इतना ही है? नहीं, और भी प्रोडक्ट है लकड़ी के, लेकिन वो सबको बारे में हमको नहीं जाना, जितना आ रहा है उतना अभी के लिए लिख लीजिए, एग्जाम के लिए इतने पर्याप्त है, ठीक है। अब <coughs> अगला चैप्टर हम लोग का क्या है बताइए।
पेंट एंड वार्निश। अगला चैप्टर हम लोग का क्या है? Paint and varnish. Paint और वार्निश में सिर्फ बड़े ही लिमिटेड क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा नहीं है, थोड़ा सा तैयार कर लेंगे, हम लोग का काम हो जाएगा। अब आइए पेंट और वार्निश की बात कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन हम लोग का पेंट और वार्निश से पूछा क्या? पहला क्वेश्चन हम लोगों से पूछा, हम्म चलिए पहला क्वेश्चन पूछा कि रोगन, रोगन मतलब होता है पेंटिंग, रोगन मतलब पेंटिंग। पेंटिंग करने के क्या उद्देश्य है? एक अच्छे पेंट के गुण लिखिए। देखिए रोगन हिंदी शब्द है, पेंट इंग्लिश शब्द है, इसको याद रखिएगा। तो रोगन करने के क्या उद्देश्य हैं, तो उत्तर मैं लिखने जा रहा हूं यहाँ पे, इसके क्या ऑब्जेक्ट है पेंटिंग के। पहली बात, क्या क्या फायदे होंगे, क्या क्यों आप पेंट करते हैं? अरे बड़ी आसान सा सवाल है, अपने मन से भी लिख सकते हो। आकर्षक सतह मिलती है, पेंट संरचना को सुंदरता तथा आकर्षण देता है। दोष रहित, यानी संरचना, जैसे मान लीजिए कहीं पर गड्ढा है, गुच्ची है, रंग अलग अलग है, जैसे कोई भी चीज है जो गंदा सा दिख रहा है, पेंट कर दो। सतही दोषों को ढक देता है। गांठों वाली लकड़ी भी पेंट के उपचार से स्वीकार हो जाती है। जिस लकड़ी में गड्ढा था, गांठ बनी हुई थी, पेंटिंग कर दो, सब सही है, ठीक है ना। कुप्रभावों से सुरक्षा, यानी मौसम का कोई प्रभाव है तो नहीं पड़ता है। संक्षारण, यानी लोहे का कोई चीज है उस पर जंग लगने का खतरा है, पेंटिंग कर दो, संक्षारण नहीं होगा। कीट वगैरह लकड़ी में यदि लगने हो, मतलब इंसेक्ट्स वगैरह, उससे बच जाएगा। पेंटिंग करने के बाद उसकी उपयोगिता क्या होती है, बढ़ जाती है। उपयोगिता मतलब और जगह यूज होने लगता है। सुखदायक, देखने में भी अच्छा लगता है और वातावरण भी सही होने लगता है, और उसकी आयु भी बढ़ जाती है। किसकी? उस लकड़ी पर यदि पेंटिंग बराबर हो रही है समय से, तो वो अच्छा क्या हो जाएगा, उसकी एज भी बढ़ जाती है। अब एक अच्छे पेंट के गुण क्या है, एक अच्छे पेंट के अंदर क्या गुण होना चाहिए? आच्छादन क्षमता, यानी इसको बोलते हैं कवरिंग कैपेसिटी। इंग्लिश वाले लोगों के लिए मैं माफी चाहूंगा कि हिंदी में नोट्स है, लेकिन <coughs> लेकिन मैं आपको बता दूं, अगले सेमेस्टर से आप लोग का जो टेक्निकल सब्जेक्ट्स होते हैं ज़्यादातर वो इंग्लिश हिंदी दोनों में मिलते हैं, ठीक है ना। नोट्स भी हिंदी इंग्लिश दोनों में मिलती है आपकी। इस चैनल पे आपको इंग्लिश में भी नोट्स आगे मिल जाती है पूरी, और हिंदी में भी मिल जाती है, आप जिसमें कंफर्टेबल हो पढ़ें। फर्स्ट ईयर में चूंकि ये होता है कि एक आध दो सब्जेक्ट ही वैसे हैं जिनको नोट्स की जरूरत है, बाकी में उतना नोट्स, फिजिक्स मैथ केमिस्ट्री आप पहले से पढ़े होते हैं, इंटरमीडिएट में भी पढ़े होते हैं, तो उतना ही तक का आता है। जो सीबीएसई बोर्ड से है वो अगर मैथ फिजिक्स केमिस्ट्री जरा सा भी पढ़ा है तो अप्लाइड वाला वो कर जाएगा, उसको दिक्कत उसमें नहीं आएगी, ठीक है। <coughs> तो फर्स्ट ईयर की नोट्स ऐसा होता है कि आ, मतलब केवल Construction Material, वो भी मिक्स लैंग्वेज में है, जहाँ जरूरत है वहाँ इंग्लिश की टर्मिनोलॉजी बताता हूँ। तो देखिए मेन चीज होता है आच्छादन क्षमता, जिसको कवरिंग कैपेसिटी बोलते हैं, कि पेंट कितना सतह घेर रहा है। अच्छा खासा सतह को घेरे, एक डब्बा पेंट ले आते हैं, उसमें आप तारपीन का तेल मिलाते हैं, जिसको हम लोग सॉल्वेंट बोलते हैं, थिनर बोलते हैं। वो यदि नहीं मिलाएंगे तो उतना अच्छा पेंट आपका ज्यादा नहीं चल पाएगा। यानी एक अच्छे पेंट का पहला गुण है कि उसकी कवरिंग कैपेसिटी अच्छी होनी चाहिए, यानी ज्यादा एरिया तक है। तरलता, यानी काफी लिक्विड हो, यानी ब्रश से लगाने में बहुत गाढ़ा ना लगे, हल्का लगे।
दाग धब्बे, जैसे ब्रश चलाते हैं अगर बहुत गाढ़ा रहेगा ना तो ब्रश का ही निशान खुरचा खुरचा सा दिखाई देगा। चिकना पेंट चाहिए तो थोड़ा लूज भी रहे, दाग धब्बे ना बने। सतही पकड़, पेंट अच्छे तरीके से सतह से चिपक जाए। शुष्कता यानी ये जल्दी से सूख जाए, एक बार पेंट किए पता चला तीन दिन तक गीला है, सूखे भी ड्रायर उसमें मिला होना चाहिए। फटान, सूखने पर इसमें दरारें फफोले फटान ना पड़े। चमक, पेंट की चमकीली चिकनी सतह होनी चाहिए, दिखने में आकर्षक हो। पेंट में दुर्गंध, जैसे नया पेंट होता है ना तो एक गंध सी आती है, वो कुछ दिनों बाद समाप्त हो जानी चाहिए, बनी ना रहे। स्थिरता यानी वायुमंडलीय प्रभावों से धूप धूल आदि से इसका रंग फीका ना पड़े। हालांकि ऐसा हो जाएगा तो क्या जन्मजुग्गी पेंट थोड़ी बन जाएगा, मतलब खराब तो होगा ही लेकिन जल्दी ना हो, ठीक है। कीटनाशक हो पेंट, यानी कहीं पर अगर कर दिए हैं तो जल्दी नुकसान ना हो उस सतह का। फिर उसके बाद हम लोग का <coughs> फिर उसके बाद हम लोग का आयु इसका बात आता है पेंट का। आयु अधिक हो पेंट की, मतलब ये जल, जल्दी खराब ना हो। उसके बाद आपका आता है उपयुक्तता, लकड़ी लोहे सभी प्रकार के कार्यों पर हो जाए। मितव्ययी मतलब थोड़ा सस्ता हो और आसानी से उपलब्ध हो। यानी ये सब एक पेंट, अच्छे पेंट के गुण थे, इसके ऊपर पेंट की जरूरत थी, क्यों पेंट करें, और एक अच्छा पेंट है तो ये सब गुण उसके अंदर हो। ये दोनों क्वेश्चन है, दोनों क्वेश्चन का आंसर आपके सामने है। आसान था, कुछ समझाने जैसा बहुत नहीं है। अगला क्वेश्चन आपका पूछा कि पेंट के विभिन्न घटक कौन कौन से हैं, पेंट में क्या क्या चीजें पाई जाती हैं और उनके बारे में आपको बताना है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है दोस्त, सब इंपॉर्टेंट मैंने पहले ही कहा है, लेकिन बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है। पेंट देखिए किससे किससे मिलके बना होता है। सबसे पहले बेस, फिर आता है उसके अंदर व्हीकल, फिर आता है उसमें कलरिंग पिगमेंट, फिर आता है सॉल्वेंट या थिनर, इनर्ट फिलर और शोषक। सबके बारे में हल्का हल्का बता दूं। मैंने आपको एग्जाम्पल उस समय भी दिया था मेन क्लास में कि देखो मेन क्लास में मैंने ये सब बताया था डिटेल में कि सब्जी बनाते हो तुमने तो तुम किसका सब, मैंने पूछा तुम्हारे घर में आज किस चीज की सब्जी बनी, तो कोई कहे सर नमक हल्दी और तेल की सब्जी बनी है। बड़े बेवकूफ आदमी हो, अरे मेन मटेरियल क्या हो बताओ ना, तो तुम कहोगे अच्छा ये पूछ रहे थे। तो पेंट में भी एक मेन मटेरियल होता है जिसको बोलते हैं बेस। क्या बोलते हैं? बेस। और बाकी सब चीजें उसको घोलने के लिए, उसको कलर देने के लिए, उसको मिलाने के लिए, उसमें कुछ ऐसी चीजें जैसे सोयाबीन की सब्जी बना दी है, देख रहे हैं आलू कम है, महंगा भी है, सोयाबीन सस्ता है, डाल दो। कहने का मतलब ये हुआ कि ऐसी चीजें जो ऐसे ही डाल के पेंट को बढ़ा दी जाती है उनको अक्रिय पूरक। देखो आधार तो मुख्य पदार्थ है, व्हीकल यानी वो तेल जो पेंट को लिक्विड फॉर्म में बनाए रखता है उसको बोलते हैं व्हीकल। रंग वर्णक मतलब कुछ कलर जो पेंट को कलर देते हैं। विलायक या तरलक, पेंट को लगाते समय जब दीवार पे पेंट को लगाने जाते हो तो उसको तुम कुछ तेल मिला के थोड़ा और लूज करते हो जो उसकी कवरिंग कैपेसिटी बढ़ाता है। देखो वाहक, व्हीकल और विलायक जैसा एक जैसा लगता है कई बार। व्हीकल वो होता है जो पेंट को लिक्विड स्टेट में बनाए रखता है, मतलब <clears throat> उसको तरल अवस्था में बनाए रखता है। पेंट सूखा थोड़ी होता है, डिस्टेम्पर को छोड़ के पेंट सूखा नहीं होता, वो उसको लिक्विड फॉर्म में आप तुम खरीदते हो। लेकिन बाद में उसकी लिक्विडिटी को और बढ़ाने के लिए उसमें थिनर मिलाते हो या सॉल्वेंट मिलाते हो, जैसे तारपीन का तेल या मिट्टी का तेल जिसको केरोसिन बोलते हैं। लास्ट में एक चीज होती है ड्रायर। कुछ ऐसे पदार्थ जैसे लिथार यानी मुर्दा पंख होता है, हम सब में एक एक एग्जाम्पल लेते हैं। ये सुखाता है पेंट को, जल्दी पेंट सूख जाए उसके लिए। मैं बताऊं आपको, बेस के रूप में धातुओं के ऑक्साइड प्रयोग किए जाते हैं। वाहक धातुओं के ऑक्साइड जैसे जिंक का ऑक्साइड हो गया, आयरन का ऑक्साइड हो गया, लेड का ऑक्साइड हो गया। वाहक या कैरियर के रूप में अलसी का तेल, पोस्त का तेल, नट का तेल। रंग वर्णक में आप जो रंग चाहते हो, जैसे क्रोमियम मिलाएंगे हरा रंग मिलेगा, लैम्प ब्लैक से ब्लैक कलर, येलो ऑकर से पीली पीला रंग मिल जाएगा इसको, या फिर आपका <clears throat> cobalt blue से ब्लू कलर मिल जाएगा। ये सब पेंट के रंग हो गए। थिनर के रूप में यदि हम लोग बात करें तो मिट्टी का केरोसिन या फिर तारपीन का तेल इसके रूप में। अक्रिय पूरक के रूप में धातुओं के ऑक्साइड ही प्रयोग किए जाते हैं, जैसे सिलिका या एल्यूमिना भारी मात्रा में अक्रिय पूरक में यूज किया जा सकता है। ड्रायर के रूप में लिथार यानी मुर्दा पंख का प्रयोग सबसे ज्यादा किया जाता है। तो जितना बताया हूं उतना लिख लोगे दोस्त, ये क्वेश्चन भी तुम्हारा क्लियर हो जाएगा। और अब हमारे सामने है अगला चैप्टर जिसका नाम है मेटल्स। कैसा लग रहा है दोस्तों? यदि आपको लग रहा है कि एफर्ट डाल रहे हैं शर्मा जी, शर्मा जी यदि एफर्ट डाल रहे हैं तो कृपया करके वीडियो को मैं फिर से कह रहा हूं लाइक करिए और शेयर कर दीजिए इसकी लिंक को जहां तक आप कर सकते हैं पूरा। अब मेटल्स में दो तरह के मुख्य रूप से मेटल्स हैं, <coughs> फेरस, नॉन फेरस। ऐसे मेटल जिनके अंदर लोहा पाया जाता हो, फेरस पाया जाता हो, वो फेरस मटेरियल। कुछ ऐसे मेटल जो लोहे से नहीं बनते हैं वो नॉन फेरस। एग्जाम्पल के तौर पे स्टील है, कास्ट आयरन है, माइल्ड स्टील है, ये सब लोहे से बने हुए हैं। लेकिन वहीं पर पीतल है, तांबा है, सोना है, ये सब <coughs> नॉन फेरस है। कहेंगे सर सोना, सोने का नाम तो नहीं लिए होते। जाहिर सी बात है नहीं लेना चाहिए क्योंकि Construction Material में सोना नहीं, लेकिन बाकी पीतल के हैंडल वगैरह बनते हैं दरवाजे के, कई जगहों पे पीतल का, एल्युमिनियम का, इन सब का प्रयोग होता है, लेकिन कुछ फेरस मटेरियल का सबसे ज्यादा प्रयोग होता है। ठीक है, इन्हीं से जुड़ा हुआ एक क्वेश्चन हमारे सामने यहाँ पे आता है जो कहता है कि मृदु इस्पात यानी माइल्ड स्टील के गुण व उपयोग लिखिए। इंपॉर्टेंट मैं इसलिए इस क्वेश्चन को ले रखा हूं क्योंकि माइल्ड स्टील आपको फ्यूचर में बार बार मिलने वाला है, मिलेगा, और इसको क्वेश्चन को आना भी चाहिए एग्जाम में, आता है चाहे नहीं आता है लेकिन आना चाहिए। ठीक है, अब मृदु इस्पात के गुण और दोष में यदि हम लोग बात करें, कौन कौन से गुण है, कौन कौन से दोष है इसके अंदर। देखो मृदु इस्पात होता है वो स्टील जिसमें कार्बन की मात्रा 0.15 से 0.3% के बीच हो। इसके क्या क्या गुण है और कहां कहां उपयोग होता है। <clears throat> ये डक्टाइल है और मेलिएबल है। मेलिएबल और डक्टाइल का मतलब इसको पीट पीट के चादरों में बदला जा सकता है और खींच के तारों में भी बदला जा सकता है। इसके अंदर आघात वर्धनीयता यानी मेलिएबिलिटी और तन्य यानी डक्टिलिटी का भी गुण है।
गुण, इसकी संरचना रेशेदार होती है, मतलब रेशेदार का मतलब होता है रवेदार इसको कहेंगे। ये ये एक तरीके से स्ट्रक्चर जो होता है वो फाइबर्स से बना होता है, ठीक है ना। इसका कठोरीकरण एवं टेम्परिंग आसानी से नहीं किया जा सकता। ये <coughs> जो माइल्ड स्टील होता है इसकी हार्डनिंग उतनी आसानी से नहीं हो सकती, ये काफी डक्टाइल होता है, थोड़ा लूज होता है, स्ट्रेन आसानी से होती है। इसके अंदर मेटालिक प्रॉपर्टी सबसे ज्यादा होती है। मेटालिक प्रॉपर्टी का मतलब खींचना, काटना, मोड़ना, मेटल के गुण। जो चीज मुड़ ना पाए वो तो पत्थर ना हो गया। तो जब कार्बन कंटेंट बढ़ता है, अशुद्ध लोहा जब होता है, माइल्ड स्टील में तो काफी कम कार्बन होता है, इसका नाम ही है माइल्ड, तो कार्बन की मात्रा काफी माइल्ड होती है इसमें। <clears throat> इसकी वेल्डिंग और फोर्जिंग आसानी से की जा सकती है। इसका स्थायी चुंबकीकरण किया जाता है, इसको चुंबक में बदला जा सकता है, ठीक है। इसके अलावा इस पर आसानी से जंग लग जाता है, यानी देखो लोहा है तो जंग लगेगा, <clears throat> जंग लग जाता है, आसानी से मोड़ा जा सकता है। इसकी प्रत्यास्थता काफी अच्छी होती है, यानी इलास्टिसिटी का गुण इसके अंदर अच्छा होता है। उपयोग क्या है? निर्माण कार्यों में बेलित खंड, जितना भी तुम लोग अपने घर में कभी कभी गाटर पटिया वाली छत देखे हो जिसके अंदर आई सेक्शन की बीम बनाई जाती, कभी ऐसा गाटर देखे हो आई सेक्शन वाला, आई वाला? या घरों में कभी ऐसा देखे हो कि ऐसे टाइप का एंगल बना हो? एंगल कई बार घरों में, दरवाजों में, खिड़कियों में ऐसे एंगल प्रयोग होता है। तो ये सब जो बनते हैं ना वो किसके बनते हैं? माइल्ड स्टील यानी रोल्ड सेक्शन के बनते हैं ये सब। यानी निर्माण कार्यों में बेलित खंड यानी रोल्ड सेक्शन, जैसे गोल, वर्गाकार छड़ें, चैनल, टी आदि में होता है। इसका उपयोग मृदु इस्पात की पाइप संरचना, पाइप बनाने में, ढलवा छतों के लिए सदा व लहरियादार मृदु इस्पात की चादरें काफी उपयोग की जाती हैं। लोहे की सीट भी बनती हैं जिनका प्रयोग हम लोग छतों में प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना। जितना भी तुम कंक्रीट में देखते हो, पहले छड़ें बनती थी, पहले छड़ें चिकनी वाली आती हैं जिनको हम लोग बोलते थे क्या, प्लेन छड़। और अब जो छड़ें आ रही हैं वो H Y S D bars आ रही हैं, यानी ऐसी छड़ें जो ऊपर से खुरदुरी रहती हैं, खुरदुरा छड़ होता है, छड़। एक पहले प्लेन छड़ आता था, तो प्लेन वाली जो होती थी ना वो माइल्ड स्टील की बनती थी, जबकि अब वाली जो खुरदुरी होती हैं वो मीडियम कार्बन या हाई कार्बन स्टील की छड़ें होती हैं, ठीक है ना। आरसीसी कार्यों में मृदु इस्पात की गोल छड़ें प्रयोग की जाती हैं, औद्योगिक भवनों में विभिन्न औजार बनाने में। ये था माइल्ड स्टील के प्रयोग और उसकी गुण, दोनों चीजें। अब वही चीज ढलवा लोहे का पूछ दिया, ढलवा लोहे का गुण पूछ दिया। ढलवा लोहा जानते हैं क्या होता है? देखो लोहा जब निकलता है ना तो वो कच्चा लोहा निकलता है जिसको पिग आयरन बोलते हैं। इसमें कार्बन काफी ज्यादा होता है, चार से छह परसेंट। जब इसमें कार्बन थोड़ा कम किया जाता है, दो से चार परसेंट, तो ये थोड़ा, ये एकदम पत्थर समझ लो, पत्थर की तरह, माने इसमें धातु वाले गुण ही नहीं है बिल्कुल। कार्बन कम करोगे तो हार्डनेस कम होगी, दो से चार परसेंट पर बनेगा कास्ट आयरन, <clears throat> बनेगा ये कास्ट आयरन।
कास्ट आयरन। और इसको हम लोग बोलेंगे क्या, ढलवा लोहा। ढलवा का मतलब जो ढाला जा सके। और ये माइल्ड, अभी इसके अंदर कार्बन ज्यादा है, ये भी जल्दी मुड़ता कटता नहीं है। माइल्ड स्टील तो बहुत आसान था, मोड़ना काटना सब आसान था, फोर्जिंग वेल्डिंग सब हो जा रही थी। हाँ, इस पर ना आसानी से वेल्डिंग होती है, ना मोड़ा जा सकता है। इसका ना पत्थर का टुकड़ा बनता है जिस पर रख के पत्थर ठोका जाए, नहीं एनविल बन जाता है। या ऐसी जगह है जहां पर मोड़ने ओड़ने का झंझट ना हो, पत्थर का तरह लोहा एकदम मजबूत चाहिए तो वैसा। और ये ब्रिटल होता है, माने झटका लगने पे मुड़ता नहीं है, टूट जाता है, ऐसा लोहा, इसको ढलवा लोहा कहते हैं। यह गलनी या पिघलने वाला लोहा पिघलता है, इस पर जंग सरलता से नहीं लगती। देखो जितना ही अच्छा धातु रहेगा वो जंग जल्दी खाता है, जैसे माइल्ड स्टील, इस पर जंग नहीं लगेगा। इससे चुंबकीकृत नहीं किया जा सकता, इसे गर्म करके तुरंत तेजी से ठंडा करके कठोर बनाया जा सकता है, परंतु इसकी कठोरता कम नहीं की जा सकती। नमक के पानी में रखने पर मुलायम हो जाता है या कठोर, परंतु भंगुर भी है। भंगुर मतलब समझ रहे हो, वही जो मैंने अभी आपको बताया कि लोहा सर भंगुर कैसे हो गया, क्योंकि कार्बन कंटेंट बढ़, जो तुम लोहा जानते हो ना वो माइल्ड स्टील होता है, ठीक है। <clears throat> यह कठोर भंगुर भी, यह तन्य नहीं है, यानी खींचा नहीं जाता, इसे संघट और झटका सहन कारणों के लिए उपयोग नहीं, झटका दोगे टूटेगा। इस्पात गलन तापमान इतना है, ठंडा होने पर इसमें संकुचन उत्पन्न होता है। इसकी संरचना क्रिस्टलीय व दानेदार, उसका था रवेदार, इसका है दानेदार। इसका रंग सफेद या स्लेटी, कहोगे लोहा सफेद, गंदा कलर का सफेद। जो माइल्ड स्टील होता है एकदम लोहे का रंग होता है, चमकता है, लेकिन ये उतना अच्छा नहीं चमक होती है, धूसर रंग का होता है। इसका अपेक्षित गुरुत्व सात दशमलव पांच, जबकि माइल्ड स्टील का सात दशमलव आठ पांच होता है। इसमें लोहा ज्यादा होता है, कार्बन कम, इसमें कार्बन ज्यादा। इसमें लचीलापन नहीं होता है, इसका कारण इसे गढ़ाई करने वाले कारणों के लिए उपयोग, गढ़ाई मतलब जहां पे काटना छाटना वहां पे प्रयोग इसका नहीं किया जा सकता। ये सब थे ढलवा लोहे के इतने सारे गुण, ठीक है। <clears throat> अब हमारा लास्ट चैप्टर है विभिन्न प्रकार के पदार्थ, यानी हमारा आ गया मिसलेनियस मटेरियल। क्या आ गया? मिसलेनियस मटेरियल। कई अलग अलग पदार्थों के बारे में इसमें हमको जानना है, और मिसलेनियस मटेरियल में <clears throat> एक दो पदार्थ हैं तो बहुत सारे, मैं फिर से बोल रहा हूं, लेकिन उसमें इंपॉर्टेंट एक है प्लास्टिक। प्लास्टिक क्या है, इसके गुण और लाभ की और उपयोग लिखिए, ठीक है। प्लास्टिक देखो, अब इसके बारे में हम क्या ही बोले, तुम भी जानते हो, इसमें पढ़ लो केवल, इसका केवल रीडिंग लगा लेना पूरा। यह एक बहुउद्देशीय कृत्रिम पदार्थ है जो रेजिनों से निर्मित, रेजिन मतलब होते हैं जो पेड़ पौधों से प्राप्त रेजिन होता है, कृत्रिम रेजिन भी होता है। भवन यांत्रिकी, विद्युत, वस्त्र आदि में इसका बहुत, हर आजकल प्लास्टिक का उपयोग नहीं बोलना कि कहाँ नहीं होता है, तुम कोई भी काम सोचो वहां प्लास्टिक भी लगा हुआ है। मेज के टॉप्स के लिए सजावटी परत, हर जगह देश भर का एक बार रीडिंग लगा लेना दोस्त, क्या ही मैं इसको पढ़ूं। प्लास्टिक के बारे में हमसे क्वेश्चन पूछा, प्लास्टिक क्या है बता दिए, प्लास्टिक के गुण और लाभ। तो चलिए पहले यहाँ पर प्लास्टिक के गुण लिखते हैं।
ये हल्के होते हैं, उष्मा प्रसार गुणांक अधिक, माने तापमान पाके फैलता है, उष्मा चालकता कम होती है। इंजीनियरिंग गुण, सभी प्रकार के प्लास्टिक की संपीड़न और तम सामर्थ्य अच्छी होती है। पाइप वाइप सब प्लास्टिक का आजकल बन रहा है। सुकारता के कारण इसका मुख्य गुण है, जिसके कारण इसके उत्पाद किसी भी आकार में डाले, प्लास्टिक किसी भी आकार का बन सकता है। इसकी अपघर्षण क्षमता अधिक होने के कारण इसकी टूट फूट कम होती है। प्लास्टिक उत्पादों को मजबूती से जोड़ा जा सकता है, इसी कारण इसमें विभिन्न उत्पाद बनाना आसान है। इनका संक्षारण मतलब जंग वंग नहीं लगता है। लाभ क्या है? प्लास्टिक से बनाई जाने वाली वस्तुएं सस्ती होने के साथ साथ हल्की, सुंदर, टिकाऊ, संक्षारण अन्य क्षेत्रों में काम वाले वस्तुओं को बनाने में उपयोग की जा सकती है, जैसे रबड़, लकड़ी, कांच आदि। <clears throat> रेजिन प्लास्टिक उपयोग मूल, ये सब पढ़िएगा, इसमें कुछ खास नहीं है। प्लास्टिक का कहानी खत्म। एक चीज आता है, अवरोध पदार्थ क्या होते हैं। अवरोध का मतलब होता है ऐसे पदार्थ जो कहीं ना कहीं इंसुलेटर का काम करें। इंसुलेटर का मतलब होता है <clears throat> कि रोधकता लाए। देखिए कब से बोल रहे हैं, गला हो गया डैमेज। अवरोध पदार्थ का मतलब होता है जो उष्मा को आने से रोकें, ध्वनि को आने से रोकें, वो सब होते हैं अवरोधक पदार्थ। ठीक है, अवरोध पदार्थ कौन कौन से हैं? देखिए, इंसुलेटिंग मटेरियल, वे पदार्थ जो उष्मा, ध्वनि अथवा विद्युत का संचरण रोकते हैं, अर्थात इन्हें आग लगने से रोकते हैं, अवरोधक पदार्थ कहलाते हैं। ठीक है ना। जो पदार्थ उष्मा का मार्ग अवरोध करते हैं, उष्मा आने से रोके, वो उष्मारोधी यानी हीट इंसुलेटर। जो ध्वनि, जैसे कई लोग ऐसा कमरा <clears throat> या ऐसा जगह बनाते हैं, जैसे हम लोग वहीं स्टूडियो बनाए अपना, ठीक है, तो बाहर की आवाज आएगी तो मेरी आवाज केवल सुनाई दे रही है, लेकिन कभी कभी देखे होंगे गाड़ी मोटर की भी आवाज आ जाती है, इतना व्यवस्था करने के बाद भी आवाज आ जाती है। तो हम लोग कई बार चाहते हैं कि साउंड प्रूफ रहे कमरा, तो साउंड प्रूफ होने के लिए आपका साउंड इंसुलेटर प्रयोग किए जाते हैं। तो इनके रूप में किन चीजों का प्रयोग किया जानते हैं? साउंड इंसुलेटर का सबसे अच्छा उपाय है, अब ये मैं पढ़ाया हूं, मेन क्लास एक बार पढ़ लेते तो बड़ा अच्छा रहता, लेकिन साउंड इंसुलेशन में होता यह है, या तो आप साउंड को बाहर आने से आए साउंड और रिफ्लेक्ट होकर चला जाए, तो एक तो साउंड रिफ्लेक्टर होते हैं, आ एक होता है साउंड एब्जॉर्बर, मतलब साउंड उधर से आया तो टकरा के वापस नहीं गया, सोख लिया। जानते हो कार्क एक ऐसा मटेरियल, कार्क फ्लोरिंग का नाम सुनोगे, लकड़ी ऐसी, लकड़ी जैसा कार्क होता है। <clears throat> हम लोग जिस कमरे में रहते हैं ना स्टूडियो, इसमें ना ज्यादातर कार्टून, थर्माकोल ये सब भरे रहते हैं जानबूझ के। क्यों? जब हम लोग बोलते हैं तो खाली कमरे में इको क्रिएट होता है। इको मतलब हम बोले हमारी आवाज हम ही को सुनाई दे रही है, इको क्रिएट होता है, प्रतिध्वनि। लेकिन जब ये सब चीजें भरी रहती हैं, जैसे सिनेमा घर में, थिएटर वगैरह में देखे होंगे, इतना तेज स्पीकर बोलता है लेकिन आवाज उसी में एब्जॉर्ब हो जाती है। फर्श वगैरह पर ऐसे कपड़े बिछे रहते हैं ताकि वो साउंड को क्या करें, एब्जॉर्ब कर लें, इको ना सुनाई दे आपको। तो उसको बोलते हैं ध्वनि को एब्जॉर्ब करने वाले पदार्थ। उसको ध्वनि रोधी भी बोल सकते हैं क्योंकि ध्वनि उनसे टकरा के आगे नहीं जाती। तो यहाँ ये सब चीजें बताई गई हैं आपको अलग अलग तरह के, जैसे उष्मारोधी पदार्थों, कृत्रिम रुई है, सैल है, रुई है, रेशा बोर्ड है, एल्युमिनियम की पन्नी, फेनिल कांच, ये सब सारी चीजें बताई गई हैं।
अब आगे बोला गया ध्वनि रोधन को समझाइए, मुख्य ध्वनि रोधी पदार्थ कौन से हैं। ध्वनि रोधन क्या हमने समझाया, ध्वनि का पारगमन रोकने के लिए ध्वनि रोधन अपनाया जाता है। लचीले व संबंध पदार्थ ध्वनि अवशोषण की अधिक क्षमता रखते हैं। जब ध्वनि की तरंगें इनसे टकराती हैं तो ध्वनि ऊर्जा उष्मा में बदल जाती है। ध्वनि रोधक पदार्थ क्या है? या तो आप ऐसा प्लास्टर करा लीजिए, इसको ध्वनि का प्लास्टर यानी एकॉस्टिक प्लास्टर, टाइल्स भी आती हैं, एकॉस्टिक टाइल्स, एकॉस्टिक बोर्ड से आते हैं, कांच का यानी ग्लास ऊन आता है, कार्क है, रबर है, या फिर ये सब चीजें हैं, बिटुमिन वगैरह के नमदा वगैरह बनते हैं, जिनसे आप ध्वनि का संचरण रोक सकते हैं, ठीक है ना। तो आप एक बार इस वीडियो को यदि पूरा देखे हैं, आपको फिर से मैं कह रहा हूं पसंद आ रहा है तो इट्स योर ड्यूटी कि आप इसको अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, अपने टाइमलाइन पे लगा लीजिए। आज अगर आपके व्हाट्सएप स्टेटस पर ये लगेगा वीडियो का लिंक तो मुझे बड़ा ही अच्छा लगेगा अंदर से, और आप इसको अपने बाकी दोस्तों तक या कॉलेज के दूसरे ग्रुप तक भेज दीजिए, क्योंकि अभी हमसे आपकी मुलाकात बहुत कम है, लेकिन यकीन मानिए आपके साथ हम लोग बने रहेंगे, अच्छा करेंगे, साथ में करेंगे, आपको कुछ नया जरूर सिखाएंगे। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। आपका एग्जाम अच्छा जाए इस वीडियो देखने के बाद, अगर अच्छा जाता है तो एक बार आके इस वीडियो पे कमेंट करिएगा कि मेरा एग्जाम कैसा गया। मिलते हैं, धन्यवाद।